Good morning everyone, hope you all must be doing great. आज हम लोग शुरू कर रहे हैं अपना chart revision for TDS and TCS. पहले हम लोग TDS की बातें करेंगे। These are the sections which are there in TDS. घबराइएगा मत, बहुत ज़्यादा इजी है, आप आराम से कर पाएंगे इन सेक्शंस को। अगर इसमें से आप मुझसे कुछ इंपॉर्टेंट सेक्शंस के बारे में पूछते हैं कि जो मुझसे अक्सर ये क्वेश्चन आता है सर इंपॉर्टेंट क्या है, और मैं हमेशा ही बोलता हूँ कि आप प्रोफेशनल एग्जाम कर रहे हैं तो आपके लिए सभी चीज़ें इंपॉर्टेंट है, सभी चीज़ करनी होती है, बट स्टिल ठीक है, फिर भी मुझसे पूछा जाता है इंपॉर्टेंट क्या है, तो these are the sections जो थोड़े से ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। आप इसका स्क्रीनशॉट अभी ले सकते हैं। बाकी सभी सेक्शंस करने हैं, बट ये कुछ सेक्शंस हैं 193, 194, 194C, 194I, IB, J, 194M, 194N and 194O। ये थोड़े से इंपॉर्टेंट है अपकमिंग एग्जामिनेशन दिसंबर 2021 के लिए। बाकी सभी सेक्शंस करने हैं, इनको थोड़ा सा ज्यादा रिवाइज कर, कर लीजिएगा, ठीक है। मेरे हिसाब से मुझे लगता है थोड़े से इंपॉर्टेंट हो सकते हैं ये। चलिए शुरू करते हैं अपना chart revision for TDS and TCS. इससे पहले मैं थोड़ी थोड़ी बातें करना चाहूंगा। देखिए, ये रेगुलर क्लास नहीं है तो थोड़ा सा मैं यहाँ पर ज़्यादा डिटेल में बातें नहीं करूंगा, बट फिर भी हाँ कुछ कुछ बातें तो हम हर सेक्शन के बारे में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले TDS के बारे में जानते हैं कि TDS एक्चुअली होता क्या है। पूरा नाम सब लोग को समझ में आता है, tax deducted at source. Source एक होता है सोर्स जहां से हमें पैसे मिलते हैं, ठीक है, और जिसको पैसे मिल रहे हैं उसकी इनकम हो रही है, ठीक है, वो असेसी है, इसको पैसे मिल रहे हैं, ठीक है, इनकी इनकम हो रही है। TDS होता है tax deducted at source, जहां से इनकम मिल रही है उसी व्यक्ति को बोल दिया जाता है कि आप TDS डिडक्ट करेंगे, ठीक है, आप TDS डिडक्ट करेंगे। फॉर एग्जाम्पल एक असेसी है, इनकी रेंटल इनकम हो रही है, ठीक है, इनकी रेंटल इनकम हो रही है, इनको रेंट मिलता है। रेंट का सोर्स कौन है, रेंट कौन देता होगा? सर रेंट देता है टेनेंट, तो यहां पर टेनेंट सोर्स हो गया, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल एक असेसी है, इनकी सैलरी इनकम होती है, ठीक है, इनकी सैलरी इनकम हो रही है। कौन देता है ये पैसे, सोर्स कौन है? सर एम्प्लॉयर सोर्स है। तो एम्प्लॉयर को बोल दिया जाता है कि आप जब कभी भी अपने एम्प्लॉयज को सैलरी दे दीजिएगा दीजिएगा तो इनका TDS डिडक्ट करना होगा, ठीक है। ऐसे कुछ प्रोविजंस हैं कि कहां कहां पर TDS के प्रोविजंस लगते हैं, कहां कहां पर TDS सोर्स को बोला जाता है कि आपको TDS डिडक्ट करना होगा। यही बातें हम इस चैप्टर में पढ़ते हैं, ठीक है। बहुत ज्यादा प्रैक्टिकल चैप्टर है, ठीक है, आपके नॉर्मल लाइफ में काफी जगह पर यूज होता है। हम आसपास भी देखते हैं कि TDS कट जाता है। आपने सुना होगा कि जब हमें सैलरी मिलती है, ठीक है, आपके parents if they are working somewhere they are receiving salary, या आपने सुना होगा आपके आस पड़ोस में जब उनको सैलरी मिलती है तो हम पूछते हैं कितना डिडक्ट होके मिलता है आपको, कितना कट कटा कर मिलता है। तो जो कट कट जाता है ये दूस-, दूसरी चीज़ें भी होती हैं, employer contribution to provident fund, employer contribution to pension scheme वगैरह, और उसमें से सबसे एक मेजर कंपोनेंट है TDS का, आपके TDS के पैसे डिडक्ट हो जाते हैं। खैर कमिंग बैक, तो इतनी बात सब लोग समझते हैं कि सोर्स को बोला जाता है कि आप TDS के आपके ऊपर प्रोविजंस लगेंगे, सोर्स आप जब इनको पैसे पे करें तो TDS डिडक्ट कर ले, कर लेना। अब ऐसा नहीं है कि हमेशा हर किसी के ऊपर TDS के प्रोविजंस लगते हैं, तो यही बातें हम लोगों को यहाँ पर देखनी है कि कब कब TDS के प्रोविजंस लगेंगे। इतनी बातें क्लियर हैं सबको? चलिए, अ, अच्छा, दूसरा एक इंपॉर्टेंट बात समझ लीजिए, ठीक है, एक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट बात है। कभी भी ना कोई भी चैप्टर पढ़ने से पहले या कभी भी कोई टॉपिक पढ़ने से पहले हमें ये सोचना जरूरी हो जाता है कि ये टॉपिक है क्यों, एग्जिस्टेंस, एग्जिस्टेंस में क्यों है, इसका मोटिव क्या है, इसका ऑब्जेक्टिव क्या है। तो अगर आप मुझसे पूछते हैं सर TDS हम पढ़ क्यों रहे हैं, TDS का ऑब्जेक्टिव क्या है, ये गवर्नमेंट ने क्यों इंट्रोड्यूस कर रखे हैं TDS के कंसेप्ट्स। TDS के ना दो मेन ऑब्जेक्टिव होते हैं, ये समझ में आ जाते हैं ना आपको तो बहुत ईजी हो जाती है सारी चीजें। TDS के दो मेन ऑब्जेक्टिव होते हैं। फर्स्ट ऑब्जेक्टिव होता है transparency, transparency to the government. Government को ना लोगों की इनकम के बारे में नॉलेज हो जाती है, उनके सुपरविजन में आ जाते हैं कि हाँ किसी की इनकम हो रही है। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल मान लेते हैं कि, अ, मैं सोर्स हूं और मैं आपको पैसे पे कर रहा हूं, लेट से फॉर एग्जाम्पल मैं टेनेंट हूं, ठीक है, आपका कोई बिल्डिंग है जिसमें मैं टेनेंट हूं, मैं किराएदार हूं लेट से, ठीक है, मेरा कोई, अ, बिजनेस है, मैं अपना वहां पे बिजनेस करता हूं, बट वो मैंने प्रमाइसेस, वो प्रमाइसेस आपका है, ठीक है, वो आपका प्रमाइसेस है, और लेट से उसका रेंट है वन लाख रुपीस का, ठीक है, वो वन लाख रुपीस का रेंट है और आप इसके ओनर हैं, तो प्लीज बताइए आपकी इनकम हो रही है, कौन सी इनकम हो रही है आपकी? हाउस प्रॉपर्टी की, क्योंकि आपने एक बिल्डिंग है, ठीक है, उसको let out करा हुआ है, आपकी हाउस प्रॉपर्टी की इनकम होती है, और मैं आपको हर महीने वन लाख रुपीस दे रहा हूँ, ठीक है, I am paying one lakh rupees to you as a rent, क्योंकि मेरा कोई बिजनेस है, वो मैंने ऑफिस की स्पेस है, वो मैंने आपकी स्पेस रेंट पर ली हुई है। अब यहां पर बोला जाता है कि टेनेंट जब भी आप इनको पैसे पे करें तो TDS डिडक्ट कर लेना। अब क्या होगा, ठीक है, मैं आपको जब कभी भी पैसे पे करूंगा तो कुछ पैसे उसमें से डिडक्ट करके गवर्नमेंट को डिपॉजिट करा दूंगा। तो मैं कुछ गवर्नमेंट को, तो सोर्स, ये होता है सोर्स, ये आपके, आपको पूरे वन लाख रुपीस नहीं मिलेंगे, आपको वन लाख रुपीस में कुछ अमाउंट TDS का कितना होता है, तो TDS के कुछ रेट्स हैं जो हमें पढ़ने हैं कुछ सेक्शंस में, वहां पर देख लेंगे कि इतना TDS मैं आपका गवर्नमेंट को डिपॉजिट करा दूंगा। जैसे ही मैं गवर्नमेंट को डिपॉजिट ये पैसे चीजें कराता हूं तो गवर्नमेंट को पता चल जाता है कि आपकी इनकम हो रही है, ठीक है, गवर्नमेंट को पता चल जाता है कि आपकी इनकम हो रही है, ठीक है, चाहे वो रेट कुछ भी हो, मैं तो कहता हूं मिनिमम भी हो, लेट से वन परसेंट भी हो, रेंट के ऊपर रेट है हम लोग पढ़ेंगे, टेन परसेंट है, कुछ जगह टू परसेंट भी है, वो हम पढ़ेंगे, बट लेट से मैं फॉर एग्जाम्पल ले रहा हूं, अभी अभी मैंने स्टार्ट नहीं करा, सिर्फ ओवरव्यू देख रहे हैं, तो लेट से अगर उसका रेट वन परसेंट भी हो या वन परसेंट से भी कम भी हो, जैसे ही मैं गवर्नमेंट को डिपॉजिट करता हूं तो गवर्नमेंट को, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को पता चल जाता है कि आपकी इनकम हो रही है, ठीक है, आपको रेंटल इनकम मिल रही है। तो सबसे पहले एक मेन ऑब्जेक्टिव होता है TDS का, ट्रांसपेरेंसी हो जाती है, गवर्नमेंट को पता चल जाता है, टैक्स इवेजन, ठीक है, के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं। अब आप ये नहीं कह सकते सर मेरी इनकम नहीं हो रही, अरे आपको इनकम मिली और TDS भी डिडक्ट हुआ है आपका, ठीक है। जब मैं TDS वगैरह डिपॉजिट कराता हूँ, रिटर्न वगैरह फाइल करता हूँ, तो आपका पैन नंबर बताता हूँ कि इनका पैन नंबर था, इनका TDS है ये, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं हम डिडक्टर। ये लोग डिडक्टर हैं, TDS डिडक्ट करते हैं, और जिन असेसी का जिन, जिसकी इनकम हो रही है उसको हम डिडक्टी बोल सकते हैं, TDS डिडक्टी, ठीक है। नाम में मत जाइएगा, डिडक्टरी ठीक है अभी, ओके। दूसरा ऑब्जेक्टिव क्या होता है? दूसरा ऑब्जेक्टिव है कि इनको टाइमली, गवर्नमेंट को टाइमली पैसे टैक्स के रिसीव हो जाते हैं, ठीक है, टैक्स के पैसे टाइमली रिसीव हो जाते हैं। देखो हम लोग जानते हैं कि आपकी let's say previous year 2021 में इनकम होती है, ठीक है, प्रीवियस ईयर 2021 में हम अपनी टोटल इनकम जब कंप्यूट करते हैं वो कब करते हैं? असेसमेंट ईयर में, मतलब नेक्स्ट ईयर असेसमेंट ईयर में हमने कंप्यूट करी, और असेसमेंट ईयर में भी हमारी हमारी रिटर्न कब फाइल होती है? So thirty first July of assessment year या thirty first October of assessment year, कुछ लोगों के केस में थर्टी नवंबर भी है, बट अभी thirty first July thirty first October. मतलब एक तो आपने इनकम प्रीवियस ईयर में अर्न करी है और इसका जो टैक्स की कंप्यूटेशन कर रहे हैं आप असेसमेंट ईयर में कर रहे हैं, और असेसमेंट ईयर में भी एकदम आपसे टैक्स नहीं लिया जा रहा है। आपके रिटर्न्स वगैरह के फाइल करते समय हम कहते हैं कि आप टैक्स डिपॉजिट कर दीजिएगा। मतलब नॉर्मली आप पैसा तो अभी अर्न करें, ठीक है, आप पैसा तो अभी अर्न करें और टैक्स जमा कराएं नेक्स्ट ईयर में। तो गवर्नमेंट ये कहती है कि हमारा तो बहुत रेवेन्यू लॉस हो जाएगा, तो गवर्नमेंट ये चाहती है कि जैसे जैसे आप भी पैसा अर्न करें ना, तो हमें भी कुछ ना कुछ टैक्स का पैसा मिलता रहे, ठीक है, मिलता रहे। तो अब क्या होता है TDS से, TDS से फायदा ये होता है कि जब कभी भी फॉर एग्जांपल मैं एज अ टेनेंट, ठीक है, आई एज अ टेनेंट मैं आपको वन लाख रुपीस पे करूंगा, तो उसमें से कुछ पोर्शन, हो सकता है ज्यादा नहीं पर कुछ ना कुछ पोर्शन तो गवर्नमेंट को गया ना, तो गवर्नमेंट को कुछ ना कुछ पोर्शन की टाइमली रिकवरी हो जाती है। ये इसका दूसरा फायदा होता है TDS का, ठीक है। चलिए अब हम वापस सेक्शंस की तरफ आते हैं। फर्स्ट सेक्शन हम लोग शुरू कर रहे हैं। चलिए मैं ना 192 से शुरू नहीं कर रहा हूँ, TDS ऑन सैलरी बहुत आसान सेक्शन है, बट अगर आप आगे के सेक्शन समझेंगे तो उससे मुझे लगता है कि ज़्यादा अच्छा रहेगा TDS ऑफ सैलरी बाद में समझना। तो पहले मैं कुछ सेक्शंस डिस्कस कर लेता हूँ, फिर मैं TDS ऑन सैलरी पर आ जाऊंगा। तो first I am coming to section 193, interest on securities. Interest on securities होता है, इंटरेस्ट ऑन सिक्योरिटीज, सिक्योरिटीज क्या होती हैं सर? शेयर्स, डिबेंचर्स, बॉन्ड्स वगैरह होता है। अच्छा मुझे बताइए क्या आपको इन सिक्योरिटीज के ऊपर इंटरेस्ट मिलता है? हाँ सर, अगर हम किसी कंपनी के डिबेंचर्स खरीद लें तो हमें इंटरेस्ट मिलता है, गवर्नमेंट बॉन्ड्स वगैरह इशू करती है तो हमें इंटरेस्ट मिलता है। तो प्लीज बताइए सोर्स कौन है, ठीक है, इस केस में सोर्स कौन है sir? For example let's say आपने विप्रो लिमिटेड के डिबेंचर्स खरीदे, ठीक है, तो आप कौन है? डिबेंचर होल्डर, ठीक है, हमारी इनकम हो रही है, आपकी कौन सी इनकम हो रही है? इंटरेस्ट की। और ये पैसे कौन दे रहा है? Sir Wipro limited. Wipro limited is paying you interest. तो Wipro limited is the source. ठीक है, सब लोग समझ रहे हो ना, मुझे अलग-अलग तरह की पेमेंट्स बतानी है। तो first payment I am discussing with you interest on securities. तो जब विप्रो लिमिटेड आपको डिबेंचर होल्डर हैं आप, आपको इंटरेस्ट पे करेगा, ठीक है, हो सकता है कि आपको इंटरेस्ट मिल रहा हो दस हजार, पंद्रह हजार, बीस हजार, डिपेंड करता है आपके पास कितने डिबेंचर्स हैं, उसके अकॉर्डिंग ये जब आपको ये इंटरेस्ट पे करेगा, that is called interest on securities. तो विप्रो लिमिटेड को बोला जाता है कि आप जब इनको पे करें तो TDS भी डिडक्ट कर लीजिएगा, TDS भी डिडक्ट कर लीजिएगा। ठीक है, क्लियर है सबको इंटरेस्ट ऑन सिक्योरिटीज। अच्छा, मैंने अभी सिक्योरिटीज की डेफिनेशन में शायद शेयर्स भी बोला था और बिल्कुल सही बोला है शेयर्स, बट क्या शेयर्स के ऊपर भी सेक्शन 193 लग पाएगा? The answer is no, because आप समझ गए होंगे शेयर्स के ऊपर हमें डिविडेंड मिलता है, इंटरेस्ट नहीं मिलता, उसके ऊपर हमें डिविडेंड मिलता है, उसके लिए दूसरा सेक्शन रहेगा। ठीक है, मैं आपको बता दूं सेक्शन 194 है, अगेन इंपॉर्टेंट की लिस्ट में ही है। पहले डिविडेंड एग्जेम्प्ट होता था शेयर होल्डर्स के हाथों में, बट अब तो आप you understand कि अब टैक्सेबल होता है, आज हमारी आईएफओएस की इनकम बनती है, तो जब कभी भी आपको डिविडेंड मिलता है 193 सेक्शन नहीं लगेगा, तो वी हैव अनदर सेक्शन, उसके ऊपर 194 आएगा। ठीक है, डिविडेंड के ऊपर। अब अगेन I am repeating, तो अगर आपको इंटरेस्ट मिलता है इंटरेस्ट ऑन सिक्योरिटीज, तो we have section 193। In case आपको इंटरेस्ट मिलता है interest other than securities, other than securities कैसा इंटरेस्ट हो सकता है? फॉर एग्जाम्पल आपने अपने बैंक में पैसे डिपॉजिट करते हैं, ठीक है, तो you understand saving bank account है तो बैंक इंटरेस्ट मिला, या एफडी भी कराई आपको तो एफडी के ऊपर इंटरेस्ट मिला। क्या आपने कोई सिक्योरिटीज परचेज करी थी? The answer is no. ठीक है, तो there are, there could be two types of interest, एक तो interest on securities and interest other than securities. Interest other than securities के लिए भी we have another section 194A, इसको भी डिस्कस करना है। ठीक है, सब लोग समझ गए हैं? तो ये तीन सेक्शंस इंपॉर्टेंट रहेंगे। इंटरेस्ट के ऊपर सेक्शन होता है इंटरेस्ट ऑन सिक्योरिटीज के ऊपर 193, ठीक है, मैं रिपीट कर रहा हूं बार बार आपको याद कराने के लिए। 194A होता है interest other than securities, like bank से हमें कोऑपरेटिव बैंक से, पोस्ट ऑफिस वगैरह से इंटरेस्ट मिलता है, ठीक है, या फॉर एग्जांपल अगर आप किसी को उधार देते हैं, ठीक है, आपने किसी को पैसे उधार दिए, ठीक है, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल वो आपका दोस्त था, उसको अपने बिजनेस में पैसे उधार चाहिए थे, उसका अच्छा खासा बिजनेस है and you have given lent him some money, उसने कोई सिक्योरिटीज इशू नहीं करी, इंडिविजुअल वगैरह तो सिक्योरिटीज भी इशू नहीं कर सकते, तो क्या उससे भी आप इंटरेस्ट लेंगे? हाँ सर लेंगे, ठीक है, दोस्त है पर कोई बात नहीं, उसने अच्छे हमसे 10 लाख रुपए उधार लिए अपने बिजनेस में लगाए, तो that person is paying you interest. अगर वो भी आपको इंटरेस्ट पे कर रहा है, प्लीज बताइए क्या TDS डिडक्ट होगा? द आंसर इज येस होगा, हम देखेंगे TDS के प्रोविजंस, बट प्लीज मुझे बताइए कौन से सेक्शन में होगा, 193 में या 194A में? The answer is 194A because that is interest on securities या other than securities. Sir other than securities है क्योंकि उसने हमें कोई सिक्योरिटीज इशू नहीं की थी, ठीक है, उसने मुझे कोई डिबेंचर्स, बॉन्ड्स वगैरह इशू नहीं किए थे, ठीक है, I believe सबको सब याद आ गया है। और 194 क्या होता है? डिविडेंड के ऊपर, जब आपको शेयर्स के ऊपर डिविडेंड मिलता है तो वी हैव 194।
दूसरी बात, तो 193 एक बार देख लेते हैं। 193 ये कहता है कि अगर आपको इंटरेस्ट ऑन सिक्योरिटीज मिलेगा तो TDS डिडक्ट होगा। अगर आप एक डिबेंचर होल्डर्स हैं, बॉन्ड होल्डर्स हैं, तो आपको TDS डिडक्ट होगा, ठीक है। बॉन्ड्स जैसे गवर्नमेंट इशू करती है, हाँ इसके कुछ एक्सेप्शंस भी पड़ेंगे, कभी-कभी कुछ जगह पर TDS डिडक्ट नहीं होता। अगर आपको इंटरेस्ट ऑन सिक्योरिटीज भी मिलता है, स्पेसिफिकली गवर्नमेंट सिक्योरिटीज के ऊपर, जब गवर्नमेंट बॉन्ड्स इशू करती है, ठीक है, ओनली बहुत स्पेसिफिक है, कुछ ही जगह पर TDS की डिडक्शन होती है। अदरवाइज जब गवर्नमेंट आपको इंटरेस्ट देती है, इंटरेस्ट ऑन बॉन्ड्स, तो क्योंकि गवर्नमेंट को फंड्स चाहिए, ठीक है, तो गवर्नमेंट आपको कुछ इंसेंटिव्स देती है कुछ लोगों को। मैं एक्सेप्शंस की बातें कर रहा हूं कि कुछ जगह पर TDS डिडक्ट भी नहीं होता है, ठीक है। दूसरी एक और इंपॉर्टेंट बात समझिएगा, आप एक डिबेंचर होल्डर हैं, हो सकता है कि आप एक रेसिडेंट हो, ठीक है, हो सकता है कि आप उस ईयर में नॉन रेसिडेंट हो, ठीक है। तो डिबेंचर होल्डर या जिसको भी इंटरेस्ट मिल रहा है वो एक रेसिडेंट या नॉन रेसिडेंट दोनों हो सकते हैं। सेक्शन 193 ये कहता है कि अगर आप एक रेसिडेंट हैं तो आपको 193 में TDS डिडक्ट होगा, इंपॉर्टेंट फॉर एमसीक्यू, ठीक है। अगर आप एक रेसिडेंट हैं, if you are a resident, ठीक है, डिबेंचर होल्डर, बॉन्ड होल्डर या जो भी आप रेसिडेंट एसएससी हैं, तो अगर आप रेसिडेंट हैं तो 193 में TDS डिडक्ट होगा। अगर आप नॉन रेसिडेंट हैं, ठीक है, अगर आप नॉन रेसिडेंट हैं तो क्या TDS डिडक्ट नहीं होगा? सर 193 नहीं है, फिर नॉन रेसिडेंट्स के लिए कुछ दूसरे सेक्शंस हैं, ठीक है, वो हमें करने नहीं है, बट मैं आपको बता देता हूँ आपकी नॉलेज के लिए 195 होता है, जहां पर हम नॉन रेसिडेंट को अगर इंटरेस्ट मिलता है तो 195 करना, आ, में डिडक्ट होता है, but we don't have to discuss that, ठीक है, वो सिलेबस में नहीं है हमारे। तो 193 वापस मैं आता हूँ, सेक्शन 193 ये कहता है कि रेट ऑफ TDS 10%। सर यहाँ पर तो 7.5 भी लिखा हुआ है, मैं आपको बता दूं कि जनरली जो रेट है 193 का वो 10% ही है, बट सिर्फ कोविड इंपैक्ट के टाइम में गवर्नमेंट ने कुछ रिलैक्सेशन करी थी, काफी सारे TDS के सेक्शंस में उन्होंने रिलैक्सेशन की, की कि हम TDS का जो रेट है उसको 25% रिलैक्स कर रहे हैं, 1/4 रिलैक्स कर रहे हैं और 3/4 ही TDS का रेट लगेगा, ठीक है। टैक्स कम नहीं करा, सिर्फ TDS का रेट कम करा, ठीक है, और मैक्सिमम सेक्शन में ये रिलैक्सेशन दी गई बहुत लिमिटेड पीरियड के लिए। अब वो लिमिटेड पीरियड जो आ रहा है वो हमारे एग्जामिनेशन के लिए रिलेवेंट हो रहा है, ठीक है, जो दिसंबर 2021 में एग्जामिनेशन है, ठीक है। अगर, अ, फोर्टीन्थ मई 2020 से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च 2021, ठीक है, ये डेट याद कर लीजिए, इनफैक्ट फोर्टीन्थ मई याद कर लीजिए, थर्टी फर्स्ट मार्च तो आपको पता ही है, हमारा प्रीवियस ईयर 2021, ठीक है, 2021 प्रीवियस ईयर है, और हमारे प्रीवियस ईयर में ये लिमिटेड वाला पीरियड आ रहा है फोर्टीन्थ मई 2020 से लेकर end of the year, end of the year thirty first March तो आराम से याद हो गया। इस पीरियड में अगर TDS की इंप्लीकेशंस आ रही हैं तो रेट, ठीक है, 3/4 हो जाएगा। सभी सेक्शंस में नहीं है, हाँ मेजरली सेक्शंस में, मैं आपको लिस्ट भी बता दूंगा कि किस किस सेक्शन में ऐसा है, या हर सेक्शन के साथ डिस्कस भी करूंगा। तो आप देख लीजिएगा, 10% का 3/4 निकालेंगे, 3/4 मतलब 75%, ठीक है, तो 10% का 75% हो गया 7.5%। तो अगर आपको उस पीरियड के बीच में आपका TDS डिडक्ट होना था तो वो 10 ना होकर 7.5% होगा। मैक्सिमम सेक्शन में आप देखेंगे कि 1/4 की कंसेशन दी गई है और सिर्फ 3/4 की रेट लग रहा है। ओके, रेट ऑफ TDS 10% या 7.5%, ठीक है, मेजरली तो 7.5 आ रहा है हमारे पीरियड में, क्योंकि सिर्फ अप्रैल में अगर मिला, अप्रैल के मंथ में या थर्टीन्थ मई से पहले पहले, तब तो 10% होगा, but fourteenth May onwards up till thirty first March 2021। Sir thirty first March के बाद 2021 के बाद क्या सिनेरियोज हैं? दिसंबर 21 के एग्जाम्स के लिए रिलेवेंट नहीं है, वो नेक्स्ट ईयर के लिए स्टूडेंट्स के लिए हैं, बट मैं आपको बता दूं उनके लिए वापस 10% हो गया है। ये सिर्फ बहुत लिमिटेड पीरियड के लिए है। Okay, payment made to any resident, ये बात मैंने अभी आपसे की है। जैसे कि फॉर एग्जांपल आपके पास विप्रो के डिबेंचर्स हैं, अगर आप एक रेसिडेंट हैं तो 193 में जाएगा TDS, अगर आप एक नॉन रेसिडेंट हैं तो वी हैव अनदर सेक्शन जो आपको नहीं करना है। TDS कब डिडक्ट होता है? At the time of credit और payment which ever is earlier. ये बात भी बहुत इंपॉर्टेंट है, एक कॉमन बात है, अभी ही मैं इसको क्लियर कर देता हूं क्योंकि ये आगे के सेक्शंस में काफी ये रिपीट होने वाली है कि सोर्स को कब बोला जाएगा, ये सोर्स होगा, इसको कब बोला जाएगा कि आप कब TDS डिडक्ट कीजिएगा, क्योंकि इनकम टैक्स को TDS के पैसे जल्दी से जल्दी चाहिए, ठीक है, वो जल्दी से जल्दी चाहिए, तो उन्होंने कुछ सेक्शंस इस तरह के बनाए हुए हैं कि उनको मेजरली जल्दी पैसे रिकवर हो जाए। तो फॉर एग्जाम्पल मैं यहां पर बातें कर रहा था कि Wipro limited, let's say Wipro limited आपको इंटरेस्ट दे रही है, लेट्स से फॉर एग्जांपल वो, अ, सेमी एनुअली देती है, हर 6 महीने के बाद देती है वो interest. For example previous year 2021 में, मैं बीच में कहीं पर ले लेता हूं, फॉर एग्जांपल थर्टीएथ सितंबर 2020 को वो अपने डिबेंचर होल्डर्स को इंटरेस्ट देना चाहती है, ठीक है। फॉर एग्जांपल आप एक डिबेंचर होल्डर हैं, वो आपको इंटरेस्ट देना चाहती है फॉर एग्जांपल 50,000 रुपए का। तो थर्टीएथ सितंबर को विप्रो लिमिटेड अपनी बुक्स में एंट्री करती है डिबेंचर इंटरेस्ट डेबिट, ठीक है, आपको एंट्री करने के लिए बिल्कुल नहीं आएगा, बट मैं सिर्फ क्लैरिफाई कर रहा हूं। Debenture interest account debit Wipro का खर्चा है, और टू डिबेंचर होल्डर, ठीक है, टू डिबेंचर होल्डर, वो इसने ये एंट्री पास की। मान लेते हैं आप एक डिबेंचर होल्डर हैं और 50,000 रुपीज आपको इंटरेस्ट मिलने वाला है, और एक्चुअली ये पैसे उसने दिए फॉर एग्जाम्पल 15 दिन के बाद उसने आपको पैसे दिए, आपको पैसे दिए हैं debenture holder debit to bank, ठीक है, और लेट्स से ये पैसे दिए गए हैं फिफ्टींथ अक्टूबर 2022 को, सॉरी 2020, ठीक है, 15 दिन के बाद ये पैसे दिए गए। पेमेंट कब हुई आपको, ठीक है, पेमेंट कब हुई, यानी कि विप्रो लिमिटेड आपको पेमेंट कब कर रहा है, इसकी डेट है फिफ्टींथ अक्टूबर। इस बात को समझ लीजिएगा क्योंकि काफी सारे सेक्शंस में काम आने वाली है। तो आपको पेमेंट मिली, ठीक है, विप्रो लिमिटेड ने आपको पेमेंट दी फिफ्टींथ अक्टूबर को, बट उसने आपका अकाउंट क्रेडिट कब कर लिया था सर, थर्टी, जब उसने अपना एक्सपेंस बुक किया, ठीक है, एक्सपेंस बुक किया, एक्सपेंस को डेबिट करा और सामने वाले जिसको पैसे देने थे उसका अकाउंट क्रेडिट करा, तो उसको क्रेडिट करा उसने थर्टीएथ सितंबर को।
इनकम टैक्स ये कहता है, ठीक है, इनकम टैक्स ये कहता है, मेजरली सेक्शन में वो ये कहता है कि सोर्स आपको, आपकी जिम्मेदारी है TDS डिडक्ट करना, और कब आपको करना है, at the time of credit, जब आपने सामने वाले का अकाउंट क्रेडिट करा, और at the time of payment whichever is earlier. इन दोनों में से जो भी अर्लियर की डेट है, कुछ सेक्शंस आएंगे वहां पर लिखा हुआ है सिर्फ at the time of payment, वहां पर उस सिंपल लिखा हुआ है at the time of payment, जिस सैलरी में लिखा होता है, ठीक है, at the time of payment. 194 B आएगा, ठीक है, कैजुअल इनकम वगैरह होती है, 30% का टैक्स डिडक्ट हो जाता है, at the time of payment लिखा हुआ है। बट काफी सारे सेक्शंस आएंगे वहां पर लिखा हुआ है at the time of credit और at the time of payment, source की जिम्मेदारी है, सोर्स की जिम्मेदारी है TDS डिडक्ट करना। तो सेम सेक्शन यहां पर लिखा हुआ है 193 ये कहता है at the time of credit और at the time of payment, किसको, सोर्स के लिए कह रहा है, जब भी सामने वाले का अकाउंट आप क्रेडिट करें और पेमेंट करें which ever is earlier. यहां पर एक और बात आती है, अब सोर्स क्या करेगा, सोर्स मान लेते हैं उसका अकाउंट क्रेडिट ना करके अपना एक्सपेंस तो बुक करेगा और क्रेडिट कर देगा किसी और के नाम से, लेट से सस्पेंस अकाउंट से ही कर देगा। तो गवर्नमेंट ने बोला, इनकम टैक्स प्रोविजन ने बोला यहां पर कि आप सामने वाले के नाम से क्रेडिट करो या किसी भी नाम से करो, by whatever name called, let it be suspense और एनी अदर अकाउंट नेम। तो आपने जैसे ही क्रेडिट करा, जो कि आप, क्योंकि आप अपना खर्चा तो दिखाओगे, खर्चा एक्सपेंस करोगे तो कोई ना कोई अकाउंट तो क्रेडिट भी कर, करोगे ना, जैसे ही क्रेडिट करोगे which ever is earlier आपको TDS डिडक्ट करना चाहिए। सर ऐसी बातें क्यों है, अब ये भी समझ लीजिएगा एक बार, लॉजिक समझ लीजिए एक बार, ऐसी बातें क्यों है at the time of credit और payment which ever is earlier, क्या फर्क पड़ता है सर, TDS डिडक्ट तो हो रहा है ना, फर्क क्या पड़ता है, फर्क पड़ता है एक, देखिए मैं एक बात और आगे मुझे बतानी थी बट अब यहां पर ही रेफरेंस आ गया तो इसलिए यहां पर ही क्लियर कर देता हूं। जनरली हमें TDS के पैसे सोर्स को पहले तो डिडक्ट करने होते हैं, डिडक्ट कीजिए, और जब आप डिडक्ट कर लेते हैं, जिस महीने आप डिडक्ट कर लेते हैं फिर आपको डिपॉजिट भी कराना पड़ता है, ठीक है, फिर आप डिपॉजिट कराइए। देखो दो जिम्मेदारी है तो मेन है, सबसे पहले TDS डिडक्ट कीजिए फिर डिपॉजिट भी कराइए। और भी जिम्मेदारी हैं, मैं chart revision में डिस्कस भी करूंगा, लास्ट पेज है हमारा TDS का, जहां पर मैं बताऊंगा कि सोर्स की क्या-क्या ऑब्लिगेशंस हैं, इसको क्या-क्या एक्शंस ले, लेने पड़ते हैं। जैसे मैंने दो एक्शन बताइए, बताए यहाँ पर, TDS डिडक्ट करना फिर डिपॉजिट करना। अब, अब मेन समझ लीजिएगा, विप्रो को बोला जाता है कि जिस महीने आप TDS डिडक्ट करते हैं उसके नेक्स्ट मंथ की सेवन डेज के अंदर अंदर 7 तारीख तक TDS के पैसे डिपॉजिट करा दीजिए। अब देखिए, अगर मान लेते हैं कि इनकी जिम्मेदारी इन्होंने थर्टीएथ सितंबर को डिडक्ट की है, तो इसके पैसे गवर्नमेंट तक कब पहुंचने चाहिए? वो कहते हैं कि अगले महीने की 7 तारीख तक आप पैसे जमा करा दीजिए, अदरवाइज हम आपके ऊपर इंटरेस्ट वगैरह चार्ज करना शुरू कर देंगे। तो यानी कि थर्टीएथ सितंबर के पैसे गवर्नमेंट को सेवन्थ अक्टूबर तक डिपॉजिट हो जाने चाहिए, ठीक है। लेट से इस सेक्शन में ऐसा होता कि सिर्फ at the time of payment होता, let say at the time of payment होता, at the time of credit नहीं होता, ये क्रेडिट वाली डेट इंपॉर्टेंट नहीं होती, लेट से सिर्फ पेमेंट वाली डेट इंपॉर्टेंट होती। तो फिर जिम्मेदारी कब आती विप्रो की TDS डिडक्ट करने की? पहली जिम्मेदारी TDS डिडक्ट करने की जिम्मेदारी कब आती? फिफ्टींथ अक्टूबर को।
और अक्टूबर के पैसे TDS के डिडक्ट हुए, कब डिपॉजिट होंगे? सेवंथ नवंबर को जाकर, अगले महीने सेवंथ नवंबर को गवर्नमेंट तक पहुँचते। बट गवर्नमेंट ने क्या बोला, इसको क्रेडिट पर ही कर दीजिएगा, मतलब सितंबर में ही कर दीजिएगा, तो इसके पैसे अब सात अक्टूबर को ही गवर्नमेंट तक पहुँच जाएँगे, यानी कि एक महीने पहले ही पहुँच जाएंगे पैसे। इसलिए गवर्नमेंट ने ज्यादातर प्रोविजंस बनाए हैं at the time of credit और पेमेंट which ever is earlier. तो आपका ये क्वेश्चन था सर क्या फर्क पड़ता है, TDS तो डिडक्ट हो ही रहा है ना? नहीं, कब डिडक्ट हो रहा है ये भी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि फिर हो सकता है कि आपने पेमेंट बाद में की है, एक दो महीने बाद करते, फॉर एग्जांपल आप दो महीने बाद करते, तीन महीने बाद पेमेंट करते, तो फिर तो अगर पेमेंट अगर तीन महीने बाद हो रही है तो उसके अगले महीने की सात तारीख। तो गवर्नमेंट ने ज्यादातर ये रूल्स बनाए हुए हैं at the time of credit और payment which ever is earlier. कुछ जगह पर कुछ सेक्शंस ऐसे हैं जहां पर सिर्फ at the time of payment ही है, वो मैं आपको सेक्शंस में बताता हुआ चलूंगा, बट I believe ये बातें आपको क्लियर हो गई है at the time of payment और credit which ever is earlier. ठीक है, हर सेक्शन की ना कोई थ्रेशोल्ड लिमिट भी है। थ्रेशोल्ड लिमिट का मतलब सर अगर हम सौ रुपए का किसी को इंटरेस्ट पे करें, फॉर एग्जांपल आपके पास दो तीन ही या पांच छह डिबेंचर्स हैं फॉर एग्जांपल किसी के पास, सर हमें इंटरेस्ट मिला सर पचास रुपए का इंटरेस्ट मिला, सर सौ रुपए का इंटरेस्ट मिला, तो क्या सौ रुपए के ऊपर भी TDS डिडक्ट होगा, पचास रुपए के ऊपर भी होगा? तो गवर्नमेंट ने कहा नहीं, ठीक है, एक हमारी एक स्टैंडर्ड है, हम एक फिक्स कर रहे हैं, तो यहां पर इसको कहते हैं थ्रेशोल्ड लिमिट। तो वन नाइंटी थ्री में थ्रेशोल्ड लिमिट है फाइव थाउजेंड रुपीज की। अगर फाइव थाउजेंड रुपीज तक का इंटरेस्ट जा रहा है तो TDS डिडक्ट मत कीजिए, फाइव थाउजेंड रुपीज से ज्यादा जा रहा है तो TDS डिडक्ट कर लीजिएगा। ठीक है, इसको पूरा पढ़ लीजिएगा, मैं अभी पूरा नहीं पढ़ रहा हूँ। ठीक है, गवर्नमेंट मेनली गवर्नमेंट सिक्योरिटीज के ऊपर TDS डिडक्ट नहीं होता। ठीक है, एक तरह की गवर्नमेंट सिक्योरिटीज है टैक्सेबल सेविंग बॉन्ड, इसके ऊपर TDS डिडक्ट होता है, बट इसकी थ्रेशोल्ड लिमिट टेन थाउजेंड रहेगी। ठीक है, तो ये चीजें थोड़ी सी आप याद कर लीजिएगा। ठीक है, ये था सेक्शन वन नाइंटी थ्री, और यहाँ पर लिखा हुआ है section one ninety seven and one ninety seven A is allowed. ये सेक्शंस क्या होते हैं, ये रिलैक्सेशन मिलती है, इसकी बातें मैं एक दो सेक्शन के बाद ही करूंगा। ठीक है, यहाँ पर ही कर लूंगा, फिर बहुत सारे कंसेप्ट एक साथ हो जाएंगे, इसलिए मैं इंटेंशनली अभी एक दो सेक्शंस में बता दूं, फिर मैं आपको वन नाइंटी सेवन और वन नाइंटी सेवन ए की बातें भी बता दूंगा, इंपॉर्टेंट है समझना TDS के लिए। दूसरा सेक्शन मैं डिस्कस कर रहा हूं आपके साथ डिविडेंड का। ठीक है, अब देखिए, अब बहुत जल्दी जल्दी मैं क्लियर करता हुआ चलूंगा आपके सेक्शंस, क्योंकि हम थोड़ा बेस हमारा बन गया, सोर्स क्या होता है हमें पता है। ठीक है, TDS डिडक्ट कब करना चाहिए, generally at the time of credit और पेमेंट which ever is earlier. एक थ्रेशोल्ड लिमिट होती है, सभी सेक्शंस में कॉमन रहेगी, एक थ्रेशोल्ड लिमिट होती है, मतलब लिमिट अलग अलग होगी पर थ्रेशोल्ड लिमिट आपको पता है कि एक लिमिट होती है, उसके ऊपर अगर आप पे कर रहे हैं तभी डिडक्ट कीजिएगा। ठीक है, ये लिमिट किसके ऊपर लगाना है, रिसीवर के ऊपर। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल ऐसा नहीं कि फॉर एग्जाम्पल सौ शेयर डिबेंचर होल्डर है लेट से, ठीक है, मैं विप्रो लिमिटेड हूँ लेट से, मुझे TDS डिडक्ट करना है और सौ सर डिबेंचर होल्डर हैं, किसी के, किसी को मैं पचास रुपए का इंटरेस्ट दे रहा हूँ, किसी को सौ रुपए का दे रहा हूँ, किसी को दो सौ रुपए का दे रहा हूँ, किसी को तीन हजार का दे रहा हूँ, तो सर क्या मैं टोटल मिला के सबको 5000 से ज्यादा दे रहा हूं तो क्या TDS डिडक्ट होगा? नहीं, हमें आप किसके पॉइंट ऑफ व्यू से देखना है हमेशा, रिसीवर के पॉइंट ऑफ व्यू से कि रिसीवर कौन है, ठीक है। तो रिसीवर को पैसे जब मिल रहे हैं तो अगर उसको फॉर एग्जांपल 3000 मिल रहे हैं, 4000 मिल रहे हैं, 5000 तक मिल रहे हैं, तो TDS डिडक्ट मत कीजिए। फॉर एग्जाम्पल मेरे 3 डिबेंचर होल्डर हैं, ठीक है, debenture holder number 1, debenture holder number 2, debenture holder number 3, and here is Wipro. ये विप्रो है। विप्रो ने डिबेंचर होल्डर नंबर 1 को पैसे दिए 3000 रुपीज, TDS डिडक्ट मत कीजिएगा। विप्रो ने डिबेंचर होल्डर नंबर 2, इसके पास थोड़े से ज्यादा डिबेंचर थे, इसको इंटरेस्ट मिला 5000 रुपीज का, TDS डिडक्ट मत कीजिएगा। विप्रो लिमिटेड ने डिबेंचर होल्डर नंबर 3 को 6000 रुपीज दे दिए, TDS डिडक्ट करिएगा। कितने अमाउंट के ऊपर, ये भी स्टूडेंट्स का क्वेश्चन आ जाता है, सर 5000 से जितना एक्सेस है 1000 के ऊपर 10% करें या 7.5% करें? नहीं, 5000 से ज्यादा है तो फिर पूरे अमाउंट के ऊपर, 6000 के ऊपर पूरे के ऊपर 10% या 7.5% एज द केस में भी, ठीक है, उतना TDS डिडक्ट करेंगे। क्लियर हो गया? तो किसके पॉइंट ऑफ व्यू से जो थ्रेशोल्ड लिमिट लगानी है, ये रिसीवर के पॉइंट ऑफ व्यू से देखना है कि रिसीवर को कितने पैसे मिल रहे हैं। नेक्स्ट सेक्शन इज 194, TDS का रेट। 194 क्या होता है? अगर आपको, अ, डिविडेंड मिल रहा है, ठीक है, डिविडेंड मिल रहा है और आप एक रेसिडेंट शेयर होल्डर थे। अगर आप एक नॉन रेसिडेंट शेयर होल्डर थे तो देयर इज अनदर सेक्शन जो हमें डिस्कस नहीं करना है। तो रेट ऑफ TDS इज 10% और 7.5% समझ के होंगे, 14 मई 2020 से लेकर 31 मार्च 2021 के बीच में, तो 7.5% रहेगा। Payment made to a resident share holder, TDS to be deducted before making any payment of dividend. जैसे ही आप डिविडेंड का पेमेंट करते हो, ठीक है, अ, डिविडेंड ऐसा बोलते हैं, ठीक है, डिविडेंड हमने पे किया, डिस्ट्रीब्यूट करा, विच एवर इज अर्लियर, तो आपको TDS डिडक्ट करना पड़ता है। यहाँ पर भी लिमिट 5000 रुपीस की रहेगी, 5000 रुपीस से ज़्यादा का डिविडेंड जा रहा है तो TDS डिडक्ट करेंगे, ठीक है। और जनरली सभी लोग कैश में तो अब डिविडेंड होता ही नहीं ना मेनली ज़्यादातर, अ, अब तो अदर देन कैश ही होता है, बैंक में पैसे आ जाते हैं। तो पर फिर भी याद रख, रख लीजिएगा 5000 की लिमिट है। अगर आपका डिविडेंड मिल रहा हो अकाउंट पे चेक वगैरह से, आपके बैंक में डायरेक्ट जब पैसे मिलते हैं तो 5000 से ऊपर TDS डिडक्ट होगा। 5000 से कम अगर आपको डिविडेंड मिल रहा है तो TDS डिडक्ट नहीं होगा। बट हाँ, अगर कैश में डिविडेंड मिल रहा है तो फिर तो कोई लिमिट नहीं है, कैश में कितना भी मिले TDS डिडक्ट होगा, ठीक है। सेक्शन 197 और 197 ए इज अलाउड। चलिए मैं डिस्कस कर लेता हूँ एक बार ये दोनों सेक्शन ही, क्योंकि ये बीच बीच में आते रहेंगे, फिर आपको पहले से पता हो ज़्यादा अच्छा रहेगा। अब प्लीज़ मुझे एक बात बताइएगा, फॉर एग्जाम्पल ये मिस्टर एक्स है, ठीक है, he is, uh, 58 years of age, ठीक है, 50, चलो मैं थोड़ा सा और सीनियर सिटीजन ले लेता हूँ, 58 ही रखते हैं, चलिए। तो mister X is 58 years of age, ठीक है, लगभग इनकी रिटायरमेंट की एज है और ज़्यादातर अब नाउ इन्होंने वीआरएस वगैरह ले लिया, अब ये ज़्यादा काम वगैरह भी नहीं करते हैं। हाँ, बट इनकी इन्वेस्टमेंट थी, इन्होंने किसी कंपनी के, अ, डिबेंचर्स खरीदे हुए हैं या शेयर्स खरीदे हुए हैं। चलो मैं शेयर्स से बता देता हूँ कि इन्होंने किसी कंपनी के शेयर्स खरीदे हुए हैं। फॉर एग्जाम्पल कोई भी कंपनी है, लेट्स से टाटा मोटर्स, इन्होंने टाटा मोटर्स लिमिटेड के शेयर्स खरीदे हुए हैं और लॉन्ग टर्म शेयर्स इन्होंने खरीदे हुए हैं जिसके ऊपर डिविडेंड आता रहता है और अच्छा खासा डिविडेंड आता है, ठीक है, और इनका काम चलता रहता है, इनकी फैमिली के एक्सपेंस, बच्चे बड़े हो गए हैं, शादी हो गई है, ठीक है, ये और इनकी वाइफ है, उनके एक्सपेंस चलते रहते हैं। कितना पैसा आता है डिविडेंड का? टाटा मोटर्स इनको डिविडेंड देती है लेट से टू लाख फोर्टी थाउजेंड रुपीज का पूरे साल में, ठीक है। टू लाख फोर्टी थाउजेंड रुपीज मतलब इनकी लगभग बीस हजार की इनकम होती है जिससे इनका काम चलता रहता है, इनका और इनकी वाइफ का। तो टाटा मोटर्स इनको टू लाख फोर्टी थाउजेंड का डिविडेंड देती है। प्लीज मुझे बताइए, टाटा मोटर्स जब इनको डिविडेंड देगी तो क्या TDS डिडक्ट करेगी वो 194 सेक्शन में? The answer is yes sir, बिल्कुल करेगी। कितना TDS डिडक्ट होगा सर? 10% होगा, या वो हमारे लिमिटेड पीरियड के बीच में आ रहा है तो 7.5% डिडक्ट होगा। कितने अमाउंट के ऊपर? टू लाख फोर्टी थाउजेंड के ऊपर। लेट से 10% का एग्जाम्पल ले लेता हूं मैं। तो टाटा मोटर्स क्या करेगी, इनका 10% मतलब 24,000 का TDS डिडक्ट करेगी और इनको पैसे पे कर देगी बाकी के 2 लाख कितने बचे, 16,000। Two lakh sixteen thousand mister X को पे कर दिया। और मिस्टर एक्स को क्या बोला कि देखिए आप हमारे शेयर होल्डर थे, आपको 5,000 से ज्यादा का डिविडेंड मिलता है पूरे साल में, ठीक है, टू लाख फोर्टी थाउजेंड रुपीज का, इसलिए टाटा मोटर्स ने आपका 10% का TDS डिडक्ट कर लिया। लेट से मिस्टर एक्स की, लेट से मिस्टर एक्स की कोई दूसरी इनकम नहीं है, ठीक है, लेट से मिस्टर एक्स की कोई और इनकम ही नहीं है, the only income which he has is dividend income, let's say. अब प्लीज मुझे बताइए मिस्टर एक्स का कितना टैक्स बनता होगा? सर इनकी तो कोई salary, house property, PGBP, capital gain नहीं है, सिर्फ एक आईएफओएस है, वो भी डिविडेंड की इनकम, वो भी टू लाख फोर्टी थाउजेंड। टू लाख फोर्टी थाउजेंड के ऊपर टैक्स आप लगाएंगे तो टैक्स बनेगा निल, टैक्स निल बनेगा इस पॉइंट के ऊपर। और टाटा मोटर्स ने क्या किया, इनका ट्वेंटी फोर थाउजेंड रुपीज का, लेट से 10% का मैंने लिया तो 24,000 का TDS डिडक्ट कर लिया। मिस्टर एक्स कहते हैं सर फालतू में मेरा टैक्स डिडक्ट हुआ, मेरा फालतू में टैक्स डिडक्ट हुआ, मेरा तो टैक्स ही नहीं बनता है, अब क्या होगा? हम बोलेंगे कोई बात नहीं सर, आप अपने रिटर्न फाइल करिए, रिफंड में, अपना रिटर्न में अपनी इनकम बताइए इतनी होती है, आपका टैक्स लायबिलिटी जीरो आएगी और आपका ऑलरेडी टैक्स डिडक्ट हो चुका है, वो आपको रिफंड मिल जाएगा। इन्होंने कहा देखो बात सही है आपकी भी कि मुझे रिफंड तो मिल जाएगा पैसों का जो 24,000 टाटा मोटर्स ने डिडक्ट किए थे, बट मेरा टैक्स लायबिलिटी जीरो बनी थी, मेरा इनकी टैक्स लायबिलिटी बनी थी निल और इनका TDS डिडक्ट हो गया था 24,000, तो इनका रिफंड मिल जाएगा 24,000 का। अपनी रिटर्न फाइल करें, एक महीने के अंदर आपका रिटर्न मिल, का रिफंड मिल जाएगा। मिस्टर एक्स ने कहा यार मुझे रिफंड मिल जाएगा बट उसके लिए मुझे रिटर्न फाइल करनी पड़ेगी और मेरे को रिटर्न फाइल की ड्यू डेट होगी, फिर एक डेढ़ महीने के बाद जाकर रिफंड मिलेगा, मेरे पैसे 24,000 फालतू में ब्लॉक हो रहे हैं, ठीक है, फालतू में ब्लॉक सब लोग समझ रहे हैं। टाटा मोटर्स आप मेरा TDS डिडक्ट ही मत कीजिए ना। टाटा मोटर्स बोलेंगे हम तो करेंगे क्योंकि हमारे ऊपर तो सेक्शन लग रहा है। मिस्टर एक्स बोलेंगे मेरा तो टैक्स ही नहीं बनता, तो टाटा मोटर्स TDS डिडक्ट करेगी, मिस्टर एक्स का टैक्स नहीं बनता। तो क्या इसमें यहाँ पर कोई रिलैक्सेशन है, कोई यहाँ पर कोई फैसिलिटी है जिससे इनका TDS डिडक्ट ना हो? The answer is yes, facility है।
एक सेक्शन है 197 ए। 197 एक, एक हमें फैसिलिटी देता है कि अगर ये जिस असेसी की इनकम मिल रही है, फॉर एग्जांपल इंटरेस्ट की इनकम, डिविडेंड वगैरह की इनकम अगर इनको मिल रही है, ये फैसिलिटी हर सेक्शन में नहीं है, ठीक है। तो मैं हर सेक्शन में जब डिस्कस कर रहा हूं आपके साथ तो वहां पर लिख रहा हूं कि देखो लिखा था ना यहाँ पे सेक्शन, दो सेक्शन है 197 और 197 ए। जैसे मैंने 194 में करा रहा हूं तो यहाँ पर मैं लिख रहा हूं 197 इज अलाउड या 197 ए इज अलाउड। तो मैं फैसिलिटी की बातें कर रहा हूँ, क्या वो फैसिलिटी हमें इस सेक्शन में मिलती है? तो 194 में वो फैसिलिटी मिलती है। अब देख लीजिए फैसिलिटी है क्या। फैसिलिटी ये है, 197 ए की फैसिलिटी क्या है, रिलैक्सेशन क्या है। यहां पर जिस व्यक्ति के जो असेसी है वो एक डिक्लेरेशन दे दे, वो एक डिक्लेरेशन दे दे जाकर टाटा मोटर्स को, ठीक, कहीं और ना जाए, सीधा सिर्फ टाटा मोटर्स के पास जाए और उनको एक डिक्लेरेशन दे दे कि सर मेरी जो इनकम है, मेरी इनकम बेसिक एग्जम्पशन लिमिट से ज्यादा नहीं है, जो मुझे डिविडेंड मिल रहा है या फिर इंटरेस्ट वाले भी सेक्शन में भी ये फैसिलिटी थी, जो मुझे इंटरेस्ट मिल रहा है, तो वो इनकम बेसिक एग्जम्पशन लिमिट से ज्यादा की नहीं है, मेरी जो टैक्स लायबिलिटी बनती है वो निल बनती है, मेरी टैक्स लायबिलिटी बनती है निल, और आप मेरा TDS डिडक्ट कर रहे हैं, तो मैं आपको एक डिक्लेरेशन देता हूं। ये डिक्लेरेशन जाता है फॉर्म 15G में, फॉर्म 15G है, प्लीज मेरा TDS डिडक्ट ना किया जाए। और अगर इनको ये डिक्लेरेशन मिल जाती है तो फिर ये TDS डिडक्ट नहीं करते हैं। तो यहां पर इसलिए सेक्शन में लिखा हुआ है कि 197A is applicable, ठीक है, 197A is applicable. Senior citizen के लिए मैं आपको बता दूं, सीनियर सिटीजन के लिए है फॉर्म 15H, वहां के लिए सीनियर सिटीजन के लिए फॉर्म 15H है, ठीक है। आ, दूसरी बात, 15G के लिए एक और बात मैं कर लेता हूं। 15G के लिए ना दो कंडीशंस इंपॉर्टेंट है। अगर आपको 15G की, 15G कौन देता है कि अगर आप सीनियर सिटीजन नहीं है तो 15G देंगे, 59 इयर्स तक की एज वाले लोग, और 60 और 60 अबव वाले 15H देंगे। 15G की दो कंडीशन है। अगर ये डिक्लेरेशन हम टाटा मोटर्स कहता है कि मैं डिक्लेरेशन ये ले लूंगा, बट दो कंडीशन है। कंडीशन ये है कि एक तो आपकी टैक्स लायबिलिटी निल आ रही हो, ठीक है, एक तो आपकी टैक्स लायबिलिटी निल आ रही हो, दूसरा जो आपको इनकम मिल रही हो वो बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट से ज्यादा की ना हो। बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट मतलब 2.5 लाख, जो आपको इनकम मिल रही हो यहां से वो बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट से ज्यादा की नहीं होनी चाहिए। If both these conditions are satisfied, if both these conditions are satisfied, तब आप फॉर्म 15G दे सकते हैं, ठीक है। कौन देगा? सीनियर सिटीजन नहीं, ठीक है, जो सीनियर सिटीजन नहीं है, नॉर्मल एज मतलब 59 ईयर्स तक के लोग, but both these conditions must be satisfied. मुझे बताइए क्या ये दोनों कंडीशन यहाँ पे सेटिस्फाइड हो रही थी? आंसर इज यस. यहाँ से 2.4 लाख रुपीस मिल रहे थे और इनकम बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट से कम थी और टैक्स लायबिलिटी उसके ऊपर निल बनती है।
सीनियर सिटीजन के लिए, सीनियर सिटीजन के लिए सिर्फ फर्स्ट कंडीशन सेटिस्फाइड होगी वही काफी है। सेकंड कंडीशन अगर सेटिस्फाइड नहीं भी है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहां पर सिर्फ first condition tax liability nil आ रही हो, 15H की डिक्लेरेशन दी जा सकती है। अगर बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट से ज्यादा की इनकम है तो भी 15H चलता है, बट 15G नहीं चलता। मतलब लेट से for example mister X 58 years के हैं, 58 इयर्स के मिस्टर एक्स हैं, टाटा मोटर्स की तरफ से पैसे मिले 2.6 लाख, 2.6 लाख रुपीस के पैसे मिले। प्लीज मुझे बताइए क्या ये 15G का डिक्लेरेशन दे पाएंगे? The answer is no. क्यों नहीं दे पाएंगे सर? क्योंकि इनको जो पैसे मिले वो बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट से ज्यादा के थे। इनके ऊपर बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट कितनी है? 2.5 लाख। वो जो पैसे मिल रहे हैं टाटा मोटर्स की तरफ से डिविडेंड, वो बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट से ज्यादा का है, तो इसलिए इनको कोई ये डिक्लेरेशन नहीं दे पाएंगे, 15G की डिक्लेरेशन नहीं दे पाएंगे। सर इनकी टैक्स लायबिलिटी तो जीरो आ रही है, कैसे? सर वो 87A की रिबेट मिल जाएगी, तो टैक्स लायबिलिटी जीरो आ रही है, I understand, but ये यहां पर this condition is not getting satisfied, इसलिए 15G की डिक्लेरेशन नहीं दे पाएंगे उस केस में। अगर इनको 2.4 लाख मिलते हैं, 2.5 लाख मिलते हैं तब दे पाते, बट यहां पर 15H की अगर ये सीनियर सिटीजन है तो लेट से मैं एज्यूम कर लेता हूं कि मिस्टर एक्स फॉर एग्जांपल 68 इयर्स होते हैं और टाटा मोटर्स से इनको पैसे मिल रहे हैं डिविडेंड के 4 लाख रुपीस। मुझे बताइए बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट कितनी होती है सीनियर सिटीजन के लिए, 68 इयर्स वालों के लिए? सर इनके लिए 3 लाख वाली होती है। अब यहां से जो इनको टाटा मोटर्स से पैसे मिले वो 4 लाख रुपीस के मिलते हैं, और मान लेता हूं कि इनकी कोई और दूसरी इनकम ही नहीं है, ठीक है, कोई और दूसरी इनकम ही नहीं है, इनकी टैक्स लायबिलिटी कितनी बनेगी? सर 3 लाख के ऊपर टैक्स निकलेगा, बट रिबेट की वजह से इनकी टैक्स लायबिलिटी बनेगी निल। यानी कि 15H क्या कहता था, अगर आपकी टैक्स लायबिलिटी निल बने, हमने कहा हाँ टैक्स लायबिलिटी निल बन रही है, भले ही आपकी इनकम बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट से ज्यादा की है, ठीक है, अगर आपकी इनकम बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट से ज्यादा की भी है तो इट्स ओके, कोई प्रॉब्लम नहीं है सीनियर सिटीजन वालों के लिए। 15H के लिए सिर्फ एक ही कंडीशन है। तो सर जब इनकी एज, अ, 58 इयर्स थी तो, तो क्या ये 15H का फॉर्म दे सकते थे? The answer is no. 15H का फॉर्म सिर्फ और सिर्फ रेसिडेंट ही दे सकते हैं, ठीक है। 15H के लिए रेसिडेंट के लिए हमने सिर्फ एक ही कंडीशन रखी हुई है कि अगर आपकी टैक्स लायबिलिटी निल है तब आप ये डिक्लेरेशन दे सकते हैं। बट 15G के लिए सर टैक्स लायबिलिटी भी निल आ रही हो और जो आपको इनकम मिल रही हो यहाँ से, ठीक है, लेट से, अ, विप्रो है तो वो इंटरेस्ट दे रहा हो या फिर ये टाटा मोटर्स है वो डिविडेंड दे रही हो, वो बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट से ज्यादा की इनकम ना हो। 15G की दो कंडीशन क्लियर हो गया। अब जरा देखिए, अब मैं समझाता हूं 197 सेक्शन क्या होता है। ये जो सेक्शन था ये था 197 ए डिक्लेरेशन देने के लिए, और दोनों ही सेक्शन रिलैक्सेशन के हैं।
Let's say mister X हैं, 52 इयर्स के, ठीक है, 2.5 लाख वाले स्लैब है। इनको टाटा मोटर्स की तरफ से, टाटा मोटर्स की तरफ से लेट से डिविडेंड मिलता है 4 लाख रुपीस का, 4 लाख रुपीस का डिविडेंड मिलता है, और मिस्टर एक्स की कोई और दूसरी इनकम नहीं है, he has no other income. सबसे पहले बताइए इनकी टैक्स लायबिलिटी, इनकी टैक्स लायबिलिटी कितनी है? सर निल बनेगी। क्यों? 4 लाख रुपीस के ऊपर हम टैक्स निकालेंगे, शुरू के 2.5 लाख एग्जेम्प्ट, 1.5 लाख के ऊपर 5% निकालेंगे, 87 ए की रिबेट की वजह से वो पूरा जीरो हो जाएगा। इनकी पर टैक्स लायबिलिटी निल बनती है। क्या ये 15G की डिक्लेरेशन दे पाएंगे? जो 15G की डिक्लेरेशन, 15G क्या है? फॉर्म नंबर है, ठीक है। कौन से सेक्शन में? क्या सेक्शन 197 ए में जो डिक्लेरेशन जाती है 15G की, क्या ये टाटा मोटर्स को दे पाएंगे? क्योंकि टाटा मोटर्स क्या कर रहा होगा, 4 लाख के ऊपर 10% लेट से 7.5 या 10 जो भी केस है, लेट से 10%, 40,000 रुपीज का टैक्स डिडक्ट कर रहा होगा। बट मिस्टर एक्स का कहना है कि सर मेरी तो टैक्स लायबिलिटी जीरो आती है, क्या ये 15G की डिक्लेरेशन को दे पाएंगे? The answer is no, because 15G की डिक्लेरेशन ही कहती है कि दो कंडीशन सेटिस्फाइड होनी चाहिए, एक तो आपकी टैक्स लायबिलिटी निल आ रही हो और दूसरी जो आपको इनकम मिल रही हो वो बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट से ज्यादा की ना हो। बट क्योंकि यहाँ पर ऑलरेडी 4 लाख रुपीस मिल रहे हैं यहाँ पर, जो कि बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट से ज्यादा के हैं, तो 15G की डिक्लेरेशन तो ये नहीं दे पाएंगे। सर 15H की दे दें क्या? ऑब्वियसली नहीं, सीनियर सिटीजन नहीं है, यानी कि 197A इनकी मदद नहीं कर पाया, 197A इनकी मदद नहीं कर पाया, 15G का फॉर्म ने मना कर दिया। Now he has another remedy of 197. 197 क्या होता है? 197 थोड़ा सा और स्पेशल स्ट्रॉन्ग सेक्शन है। टाटा मोटर्स कहता है कि हम कोई डिक्लेरेशन नहीं लेंगे। टाटा मोटर्स कहता है, बट मिस्टर एक्स का कहना है सर मेरी तो इनकम ही नहीं आ रही है ज्यादा, टैक्स बन नहीं रहा है। तो टाटा मोटर्स कहता है एक काम करो, आप ना असेसिंग ऑफिसर के पास जाओ, अगर असेसिंग ऑफिसर आपको एक सर्टिफिकेट दे देता है कि टैक्स डिडक्ट नहीं होना है तो मैं आपकी बात मान लूंगा। तो इस केस में 197 सेक्शन क्या है, यहां पर हम पहले मिस्टर एक्स जाते हैं असेसिंग ऑफिसर के पास, तो ये इनकम टैक्स ऑफिसर के पास जाते हैं, उसको एक एप्लीकेशन देते हैं, एक फॉर्म 13 होता है, ठीक है, वहां से एक एप्लीकेशन देंगे, इनको सर्टिफिकेट मिल जाता है। हाँ, अगर इन ये सेटिस्फाइड हो जाता है एओ तो ये इनको सर्टिफिकेट इशू कर देता है और ये कहता है ये सर्टिफिकेट जाकर आप टाटा मोटर्स को दे दीजिए और टाटा मोटर्स आपका TDS डिडक्ट नहीं करेगा। तो अगर आपको 197 ए में फैसिलिटी नहीं मिल पाई तो उस केस में हम 197 की फैसिलिटी ले सकते हैं। क्लियर हो गई ये बातें? तो सेक्शन 197 एक स्पेशल प्रिविलेज है कि आपको असेसिंग ऑफिसर का सर्टिफिकेट मिल जाता है। थोड़ा स्ट्रॉन्गर सेक्शन है ये 197 ए से। दोनों में डिफरेंस समझ में आ रहा है? 197 A is just a declaration, वहां पर हमें इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में नहीं जाना पड़ता, डायरेक्टली हम सोर्स को बोल देते हैं कि मेरा TDS डिडक्ट मत करिए क्योंकि मेरा टैक्स नहीं बनता है और जितना मुझे आप पैसा दे रहे हैं इंटरेस्ट डिविडेंड वगैरह वो भी बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट से ज्यादा का नहीं है। ठीक है, सीनियर सिटीजन के लिए सिर्फ एक ही कंडीशन सेटिस्फाई करनी है, टैक्स निल बनता हो। बट 197 काफी स्ट्रॉन्ग सेक्शन है कंपेरेटिवली 197 ए से, क्योंकि यहाँ पर आपको एओ की परमिशन मिल रही है। ऑल्दो थोड़ा सा प्रोसीजर ज्यादा है, पहले आपको एओ के पास जाना पड़ेगा, ठीक है, वो आपको फिर जाकर परमिशन देगा, तब वो सर्टिफिकेट ले जाकर आप सोर्स को दे दीजिए, वो आपका TDS डिडक्ट नहीं करेगा या फिर कम रेट से करेगा। ये कम रेट वाली बात भी समझ लीजिएगा, 197 में लिखा हुआ है कि अगर आपका TDS डिडक्ट नहीं होना चाहिए या फिर कम रेट से डिडक्ट होना चाहिए। Let's say I give you an example. For example there is a person mister Suresh, ठीक है, सुरेश हैं और इनकी डिविडेंड इनकम आती है। देयर इज अ कंपनी, कोई भी कंपनी ले लेते हैं, let's say I take an example Infosys limited, ठीक है, इन्फोसिस लिमिटेड इनको डिविडेंड इनकम देती है फॉर एग्जांपल 5,10,000 रुपीस की। तो इन्फोसिस लिमिटेड बोलेगी कि हम आपको 5,10,000 रुपीस दे रहे हैं, हम आपका 10% या 7.5% एज द केस में भी हम आपका TDS डिडक्ट करेंगे। लेट्स से 10% का एग्जाम्पल ले लेता हूं मैं। तो इन्फोसिस का कहना है कि हम आपका 51,000 का टैक्स डिडक्ट करेंगे। अब क्या, प्लीज मुझे बताइए, क्या मिस्टर सुरेश के पास 197 ए का ऑप्शन है? The answer is no. क्यों नहीं है 197 ए का ऑप्शन? सर सबसे पहले 197 ए में, 197 ए की बातें कर रहा हूं, डिक्लेरेशन वाली, दोनों में डिफरेंस समझ लीजिएगा। 197 ए में सबसे पहला प्राइमरी रिक्वायरमेंट है कि आपका टैक्स निल बन रहा हो। मिस्टर सुरेश का टैक्स निल नहीं बनेगा। <coughs> I am so sorry, mister Suresh का टैक्स निल बिल्कुल भी नहीं बनेगा, बिकॉज 5 लाख से ज्यादा की इनकम है, रिबेट भी कोई फायदा नहीं मिल पाएगा, रिबेट का तो मिलेगा ही नहीं यहाँ पर फायदा, और टैक्स इनका बन जाएगा। कितना टैक्स बनेगा ये इनका? इनका बनेगा सर शुरू के 2 पॉइंट, लेट से स्लैब रेट से, लेट से कोई और इनकम नहीं है इनकी, तो 2.5 लाख पर फर्स्ट, 2.5 लाख पर निल, नेक्स्ट 2.5 लाख पर 5%, और कितना बाकी 10,000 के ऊपर 20%। देख लीजिएगा, 12,500, 10,000 के ऊपर 20%, 2,000 रुपीज, 14,500 का तो टैक्स हो गया, प्लस 4% सेस लग जाएगा। ठीक है, तो मैं बातें कर रहा था क्या 197 ए की फैसिलिटी इनको डिक्लेरेशन देने की मिलेगी? The answer is no sir, इनका तो टैक्स बन रहा है यहाँ पर, अच्छा खासा बन रहा है, 14,500 प्लस 4% सेस। क्या ये यहाँ पर 197 में एओ वाली रूट से जा सकते हैं? एओ के पास जाएं और एओ से परमिशन लीजिए कि मेरा TDS डिडक्ट नहीं होना चाहिए, कम होना चाहिए। अब ये कहते हैं कि मेरा TDS कम डिडक्ट होना चाहिए सर, क्योंकि डिविडेंड मेरे ऊपर टैक्स बन रहा है, मैं बात 14,500 प्लस 4% सेस बन रहा है इनके ऊपर टैक्स 14,500, चलो मैं 4% भी ऐड कर लेता हूं इसमें, 14,500 प्लस 4% 15,080 आ रहा है। तो इन्फोसिस लिमिटेड इनका TDS कितना डिडक्ट कर, कर रही थी? 51,000 रुपीस, 10%, ठीक है, या 7.5% भी लेंगे तो पाँच लाख दस, जितना भी ले लीजिएगा, पाँच लाख दस हज़ार का 7.5%, 38,250, अगर मैं 7.5 का भी एग्जाम्पल लूँ आपको आपके साथ। मतलब इन्फोसिस लिमिटेड इनका टैक्स डिडक्ट करना चाह रही है 51,000 10% के हिसाब से या 38,250 7.5 के हिसाब से, बट मिस्टर सुरेश का टैक्स बन तो रहा है बट बहुत कम, 15,000 बन के आसपास, 15,080 बन रहा है इनका। तो मिस्टर सुरेश का ये मानना है कि सर मेरा TDS डिडक्ट होना चाहिए बट कम डिडक्ट होना चाहिए, तो यहां पर इनको 197 हेल्प करता है। एओ से जो परमिशन वाला प्रोविजन है, अगर हमारा टैक्स जीरो बन रहा है तो भी हम एओ से परमिशन लेने जा सकते हैं। अगर हमारा टैक्स बन रहा है बट कम बन रहा है, ठीक है, हम चाहते हैं कि कम रेट से डिडक्ट हो, सर 10% ना लगे हमारे ऊपर, 7.5% ना लगे, वो ज्यादा है, हमारा कम लगे, जितना 15,080 के अकॉर्डिंग लगना चाहिए उतना लगे, तो 197 ये भी परमिशन देता है। तो अगर मैं आपसे पूछता हूं कि दोनों सेक्शन में 197 वर्सेस 197 ए क्या डिफरेंस है? सबसे पहले डिफरेंस है 197 में हम दोनों में सिमिलैरिटी क्या है, दोनों में सिमिलैरिटी है, दोनों रिलैक्सेशन प्रोवाइड करते हैं असेसी को। यहां पर हमारा टैक्स अगर डिडक्ट हो रहा होता है तो डिडक्ट नहीं होता है, कम होता है, तो दोनों में हमें रिलैक्सेशन मिलती है। फर्स्ट 197 होता है एओ से जाके परमिशन लेनी होती है। 197 ए में हमें कोई असेसिंग ऑफिसर के पास नहीं जाना, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट नहीं जाना, यहां पर हम डायरेक्टली सिर्फ डिक्लेरेशन दे देते हैं, तो यहां पर हम सिर्फ डिक्लेरेशन दे देते हैं। दूसरा 197 में अगर आपका टैक्स निल बन रहा है या कम बन रहा है, लेस बन रहा है, तो भी आप यहां पर दोनों में 197 की मदद ले सकते हैं। बट 197 ए में इंपॉर्टेंट है कि आपका टैक्स निल बन रहा हो, ये बात तो इंपॉर्टेंट है, चाहे आप 15 जी फॉर्म दें, सीनियर सिटीजन है 15 एच फॉर्म दें, बट यहाँ पर निल होना चाहिए। ठीक है, सब लोग समझ गए। सो बोथ these section मुझे अभी यहाँ पर डिस्कस करने जरूरी थे, दोनों ही सेक्शन रिलैक्सेशन के हैं। तो हम लोग क्या पढ़ रहे हैं, ये TDS के सेक्शंस नहीं है, मतलब TDS तो जैसे कि हमने पढ़ा 193 में इंटरेस्ट ऑन सिक्योरिटीज, 194 में डिविडेंड, 194 ए में इंटरेस्ट अदर देन सिक्योरिटीज पढ़ेंगे। ये दोनों सेक्शन TDS डिडक्ट नहीं करते, बट ये TDS में इन दोनों सेक्शन का रेफरेंस आता है कि हम रिलैक्सेशन जा ले सकते हैं। तो इस तरीके से मैं कुछ सेक्शन डिस्कस करूंगा और मैं बोलूंगा क्या वो हमारे रिलैक्सेशन वाले सेक्शन मदद कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। तो देख लीजिएगा, 194 में लिखा हुआ है कि डिविडेंड अगर आपको मिल रहा हो पांच हजार रुपये से ज्यादा तो TDS डिडक्ट हो जाता है 10% या 7.5%। बट अगर आपको लगता है कि TDS डिडक्ट नहीं होना चाहिए या कम होना चाहिए तो you have these relaxations also. और सिमिलरली 193 में भी ये बातें लिखी थी, यहाँ पर भी 197 और 197 ए दोनों की रिलैक्सेशन अवेलेबल है, जो भी आपको जिस तरह की रिलैक्सेशन चाहिए आप उस सेक्शन में मदद ले सकते हैं। ठीक है, क्लियर हो रहा है?
ओके, नेक्स्ट सेक्शन 194 ए का है, इंपॉर्टेंट सेक्शन रहता है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, आते रहते हैं इसके ऊपर क्वेश्चन। TDS का रेट 10% ही रहेगा, ठीक है। कोविड इंपैक्ट की वजह से फोर्टीन्थ मई से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च 2021 के बीच में अगर TDS डिडक्ट हुआ है तो 7.5% के रेट से लगाइएगा। अगर इंटरेस्ट मिल रहा हो टू एनी रेसिडेंट, ठीक है, पहले समझ लीजिए 194 ए है क्या, interest other than securities. For example mister, uh, Anshul हैं, इनका बैंक अकाउंट में, इनके बैंक में फॉर एग्जांपल इनका एसबीआई में अकाउंट है और एसबीआई में इन्होंने कुछ अपने डिपॉजिट्स करे हुए हैं, saving deposit, fix deposit etcetera, और एसबीआई इनको इंटरेस्ट देता है, ठीक है, SBI is paying him interest. क्या TDS डिडक्ट करेगा? The answer is yes. SBI जब इनको पे करेगा तो TDS डिडक्ट करेगा, ठीक है। अंशुल हैं, रेसिडेंट है, होने चाहिए, तो 194 ए में this is interest on securities या interest other than securities, other than securities. Clear है, समझ में आ रहा है? तो एसबीआई जब इनको इंटरेस्ट पे करेगा तो TDS डिडक्ट करेगा। थ्रेशोल्ड लिमिट क्या है? थ्रेशोल्ड लिमिट है कि अगर कोई भी बैंक या पोस्ट ऑफिस, ठीक है, बैंक या पोस्ट ऑफिस या कोऑपरेटिव सोसाइटीज, ठीक है, कोऑपरेटिव बैंक्स जो होते हैं, जब कोऑपरेटिव बैंक्स सब लोग समझते हैं ना, ठीक है, अ, कुछ मेंबर्स मिलके कोऑपरेटिव बैंक्स बना लेते हैं, ठीक है, काफ़ी सारे मेंबर्स होते हैं इसमें और, अ, उनका मेन बिजनेस होता है बैंकिंग कर, करने का, तो these are cooperative banks. तो बैंक्स, पोस्ट ऑफिस या कोऑपरेटिव बैंक्स जब हमें इंटरेस्ट देते हैं तो 40,000 रुपीज़ की थ्रेशोल्ड लिमिट है, 40,000 रुपीज़ से ज़्यादा का इंटरेस्ट अगर वो दे रहे हैं पूरे साल में तब TDS डिडक्ट होगा, ठीक है। कितना होगा फिर तो पूरे अमाउंट के ऊपर होगा। फॉर एग्जांपल 50,000 रुपीज़ या 60,000 रुपीज़ दे रहे हैं तो पूरे अमाउंट के ऊपर होगा, ठीक है, ऐसे नहीं कि इन एक्सेस ऑफ 40 पर होगा, ठीक है, 40 से ज़्यादा दे रहे हैं तो फिर तो पूरा अमाउंट के ऊपर होगा। पूरे साल में जो इंटरेस्ट आता है वो 40,000 से ज़्यादा का नहीं आता, सिर्फ 40,000 है, there is no, uh, requirement for TDS, ठीक है। क्लियर हो गया इतनी बातें। दूसरी बात बोली गई है, जब बैंक्स, पोस्ट ऑफिस या कोऑपरेटिव बैंक्स दें तो लिमिट है 40,000, बट अगर ये व्यक्ति जो रिसीवर है अगर वो सीनियर सिटीजन है तो लिमिट हो जाएगी 50,000 रुपीज की, ठीक है, फिर लिमिट 50,000 रुपीज की हो जाएगी। और आप इससे एक सेक्शन भी लिंक कर सकते हैं डिडक्शन का, अगर आपको याद है, सेक्शन 80 टी टी बी, क्योंकि आप, आपको पता है वहाँ पे पाँच पचास हज़ार तक, ठीक है, जो सीनियर सिटीजन होते हैं 50,000 तक उनको डिडक्शन मिल जाती है, तो सीधा सीधा उनकी 50,000 तक की इनकम के ऊपर तो अगर उनको इंटरेस्ट इनकम मिल रही है तो डिडक्शन ही मिल गई, मतलब टैक्स नहीं जाना तो TDS भी डिडक्ट नहीं होता, इसलिए 50,000 से ऊपर रखा गया कि अगर आपको 50,000 से ऊपर मिल रहा है तब TDS डिडक्ट होगा। याद रहेगा ये वाला, अ, थ्रेशोल्ड लिमिट 40,000, ठीक है, अगर बैंक, पोस्ट ऑफिस या कोऑपरेटिव बैंक्स दे रहे हैं, अगर वो सीनियर सिटीजन को दे रहा है तो 50,000 रुपीज। बट अगर आपको जो इंटरेस्ट मिल रहा है वो किसी और से मिल रहा है, other than bank, post office या कोऑपरेटिव बैंक से अगर आपको इंटरेस्ट मिल रहा है, that is interest not on securities. But for example अगर आपने किसी पार्टनरशिप फर्म को लोन दिया हुआ है, ठीक है, पार्टनरशिप फर्म को आपने लोन दिया हुआ है और फर्म आपको इंटरेस्ट पे कर रही है बिकॉज आपने इसको लोन दिया हुआ है, ठीक है, you, you are a lender, uh, this partnership firm is a बोरोवर, ठीक है, वो बोरोवर थी और वो आपको इंटरेस्ट पे कर रही है बीस हजार का, क्या TDS डिडक्ट होगा? द आंसर इज येस होगा, ठीक है। तो जो फर्म है वो भी TDS डिडक्ट करेगी, और क्योंकि उनके लिए लिमिट है five thousand rupees. Other than bank, post office या कोऑपरेटिव बैंक्स के अलावा अगर आपको इंटरेस्ट रिसीव हो रहा है अदर देन सिक्योरिटीज, सिक्योरिटीज के ऊपर नहीं था, सिक्योरिटीज के लिए we have another section 193, ये है 194A, तो यहां पर लिमिट 5000 की रहेगी। तो देख लीजिएगा अपने चार्ट में, interest other than securities 194A, rate of TDS 10% या कोविड की वजह से 7.5%, payment made to any resident, TDS to be deducted at the time of payment of credit whichever is earlier. I believe ये भी समझ में आ गया, जब भी वो आपको अकाउंट क्रेडिट करेंगे बाय व्हाटएवर नेम कॉल्ड, या आपको पेमेंट करेंगे whichever is earlier, TDS deduct होगा। लिमिट रुपीज 40,000 रहेगी in case the interest is paid by a banking company, cooperative banks या पोस्ट ऑफिस। अगर आपको इंटरेस्ट यहां से मिलता है, ठीक है, बैंक से मिलता है, क्यों? क्योंकि आपने वहां पे डिपॉजिट्स करा रखे होंगे या पोस्ट ऑफिस में या फिर कोऑपरेटिव बैंक्स में, तो 40,000 रहेगा। सीनियर सिटीजन के लिए लिमिट 50,000 रहेगी, ठीक है। Interest paid by others, interest paid by others 5,000, अगर आपको कहीं और से इंटरेस्ट मिलता है, ठीक है, not on securities, other interest, और ये बैंक, कोऑपरेटिव बैंक्स और, अ, पोस्ट ऑफिस के अलावा किसी से मिले तो 5,000 की लिमिट रहेगी। 197 और 197 ए अलाउड है, यानी कि यहां पर दोनों की रिलैक्सेशन आप ले सकते हैं। क्लियर हो गया, सबको समझ में आता है? अच्छा, एक और इंपॉर्टेंट बात समझिएगा, इनफैक्ट ये कॉमन प्रोविजन है पूरे चैप्टर के लिए, TDS के चैप्टर के लिए कॉमन प्रोविजन है। सबसे पहले जनरली, अगर मैं जनरली बातें करता हूं तो सोर्स होता है, सोर्स को यह बोला जाता है कि सोर्स जब आप पैसे पे करेंगे, जब आप किसी को पैसे पे करेंगे तो आपके ऊपर हम TDS के प्रोविजंस लगा रहे हैं। जब आप सामने वाले को पैसे पे करें at the time of payment या क्रेडिट व्हिचएवर इज अर्लियर, जो भी केस है, तो सोर्स जब आप पैसे पे करेंगे सामने वाले को तब आप TDS डिडक्ट करिएगा, ठीक है। और सोर्स की हमने जिम्मेदारी बना दी, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने सोर्स को एक तरीके से अपना एजेंट बोल दिया। देखो सोर्स का टैक्स नहीं है वो, बट सोर्स की जिम्मेदारी आ गई कि सामने वाले का टैक्स डिडक्ट करिए, उसका जिसको आप पैसे पे करेंगे उसका टैक्स डिडक्ट करिए और आप डिपॉजिट कराइए। यानी कि हमने इनके कंधों पर कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी दे दी है। तो ये सोर्स को हमने रिस्पॉन्सिबल बना दिया कि आप TDS डिडक्ट करिए और फिर डिपॉजिट करा दीजिए इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में। बट इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ये चाहता है कि ये सोर्स है ना, ये थोड़ा सा एक ऑर्गेनाइज्ड एंटिटी हो, ये एक ऑर्गेनाइज्ड एंटिटी हो कि मतलब जिसका अच्छा खासा टर्नओवर हो, एक ऑर्गेनाइज्ड एंटिटी हो, ऐसा नहीं कि कोई भी किसी को भी हम सोर्स बोलते हैं। अब प्लीज बताइएगा कि हम भी तो बहुत सारी पेमेंट करते हैं अपने पर्सनल, अ, लाइफ में, हम भी तो बहुत सारी पेमेंट करते हैं। फॉर एग्जांपल आज आप सुबह उठे, ठीक है, आप किसी बेकरी शॉप पर गए, आपने कुछ सामान खरीदा, ठीक है, आपने भी उसको पेमेंट करी, आप भी उसके लिए सोर्स हैं, एग्री है ना, because you are making payment.
तो क्या हर व्यक्ति TDS डिडक्ट करेगा? The answer is no. ये जो सोर्स को इनकम टैक्स ने मेनली बोला कि इस सोर्स को this must be a quite organised entity. तो एक जनरल बात तो एक बात समझ लीजिएगा, सबसे पहले TDS जनरली डिडक्ट होता है अगर वो आपका बिजनेस एक्सपेंस हो। ऑल्दो इसकी कुछ एक्सेप्शंस भी हैं, कुछ पर्सनल चीजों के ऊपर भी TDS डिडक्ट होता है, बट जनरली अगर आप मुझसे पूछेंगे अगर ये आपका बिजनेस एक्सपेंस है तो TDS डिडक्ट होगा। अगर ये आपका पर्सनल एक्सपेंस है, ठीक है, नॉन बिजनेस एक्सपेंस है, तो TDS डिडक्ट नहीं होगा। ऑल्दो इसकी कुछ एक्सेप्शंस हैं, कुछ पर्सनल चीजों के ऊपर हो जाता है TDS, बट बहुत रेयर है वो। जनरली 99% आपका ये बिजनेस एक्सपेंस होना चाहिए। दूसरी बात, सोर्स कुछ ऑर्गेनाइज्ड होनी चाहिए, ठीक है, जैसे कि कंपनी हो या पार्टनरशिप फर्म हो, ठीक है, सोसाइटी हो, कोऑपरेटिव सोसाइटीज वगैरह हो। अगर ये सोर्स इंडिविजुअल है या एचयूएफ है तो जनरली हम इनके ऊपर TDS के प्रोविजंस नहीं लगाते। एक इंडिविजुअल और एचयूएफ के ऊपर TDS के प्रोविजंस जनरली नहीं लगते। हम बोलते हैं कि आपको हम ये जिम्मेदा-, जिम्मेदारी नहीं दे रहे हैं क्योंकि आप एक बहुत ज्यादा ऑर्गेनाइज्ड एंटिटी। अब देखो इंडिविजुअल बिजनेस तो बहुत सारे होते होंगे ना, छोटे लेवल पर, बड़े लेवल पर। तो हम ये बोल रहे हैं कि आप एक इंडिविजुअल या एचयूएफ हैं, जब आप सामने वाले को पेमेंट करें तो अब हम आपके ऊपर TDS के प्रोविजंस नहीं लगाएँगे, आप डायरेक्टली पेमेंट कर दीजिएगा, ठीक है, आप डायरेक्टली पेमेंट कर दीजिएगा। हाँ, बट अगर आपका एक बड़ा बिजनेस है, ठीक है, बड़ा का बिजनेस का मतलब है कि अगर आपका टर्नओवर अच्छा खासा है, अगर आपका टर्नओवर एक लिमिट से ज्यादा है, आप एक इंडिविजुअल बिजनेस है, सोल प्रोप्राइटर बिजनेस है या एचयूएफ फैमिली बिजनेस है, बट आपका टर्नओवर एक अच्छा खासा टर्नओवर है, ठीक है, आपको लगता है कि आपके अच्छा अगर आपका बिजनेस है तब आप TDS डिडक्ट करेंगे। तो इसका पैरामीटर क्या है, पहले तो ये समझ लीजिए इंडिविजुअल एचयूएफ सोर्स हो सकते हैं क्या? हाँ जी बिल्कुल हो सकते हैं। जैसे कि for example there is a person mister Manoj, ये एक सोल प्रोप्राइटर है, ठीक है, ये एक सोल प्रोप्राइटर है, इनका बिजनेस है और इन्होंने अपने बिजनेस के लिए रुपीस 10 लाख का लोन लिया। किससे लिया गया ये लोन? फॉर एग्जाम्पल इनके एक फ्रेंड थे, इन्होंने अपने फ्रेंड से मिस्टर आकाश से लोन लिया, ठीक है, he has taken a loan. Akash ने कहा ठीक है मैं आपको लोन तो दे दूँगा बट इसके ऊपर मैं, अ, रेट ऑफ इंटरेस्ट चार्ज करूँगा 12% पर एनम, ठीक है। तो Manoj is paying 1,20,000 rupees, इस 10 लाख के ऊपर 12%, 1,20,000 ये पे कर रहे हैं इंटरेस्ट, इंटरेस्ट ऑन सिक्योरिटीज या इंटरेस्ट अदर देन सिक्योरिटीज, ये पे कर रहे हैं इंटरेस्ट अदर देन सिक्योरिटीज।
और इसके बारे में जानते हैं कि अगर आप पे करें, ठीक है, चालीस हजार या पचास हजार तो बैंक्स वगैरह के लिए है, बाकी लोगों के लिए कितना है, पांच हजार। कि अगर आप पांच हजार से ज्यादा का पे कर रहे हैं तो जो भी सोर्स है, मनोज इज अ सोर्स, ठीक है, Manoj, Manoj is a borrower, he is paying the amount one lakh twenty thousand rupees, तो क्या ये TDS डिडक्ट करेंगे? द आंसर इज सर ये इनका पहली चीज, क्या ये इसका बिजनेस एक्सपेंस है? हाँ सर ये इनका बिजनेस एक्सपेंस है, इन्होंने अपने बिजनेस के लिए लिए। दूसरी चीज है, एक इंडिविजुअल और एचयूएफ को जनरली मना किया जाता है कि आप TDS डिडक्ट ना करें, आपके ऊपर हम TDS के प्रोविजंस नहीं लगा रहे। इसका मतलब एक इंडिविजुअल या एचयूएफ को अगर हमने मना कर दिया कि हम आपके ऊपर TDS के प्रोविजंस नहीं लगा रहे, तो मनोज जब इनको एक लाख बीस हजार का इंटरेस्ट पे करेगा तो पूरा पे कर देगा without any deduction, without any deduction of TDS, ठीक है। बट अगर ऐसे इंडिविजुअल या एचयूएफ का जो पैसा पे कर रहा है, जो सोर्स है, अगर उनका टर्नओवर, ठीक है, अगर उनका टर्नओवर वन करोड़ रुपीस से ज्यादा का था, या फिर अगर ये प्रोफेशन कर रहे हैं तो फिफ्टी लाख रुपीस से ज्यादा का था। दोबारा से रिपीट कर रहा हूं, अगर मनोज का बिजनेस है और इनका टर्नओवर वन करोड़ रुपीस से ज्यादा का था, या फिर अगर इनका प्रोफेशन है, इनका टर्नओवर फिफ्टी लाख रुपीस से ज्यादा का था, या एचयूएफ का ज्यादा का था इससे टर्नओवर, तब ये एलिजिबल हैं TDS डिडक्ट करने के, तब आपके ऊपर हम TDS के प्रोविजंस लगाएंगे। बट अगर आपका टर्नओवर वन करोड़ या अगर आपका प्रोफेशन है तो फिफ्टी लाख से ज्यादा का नहीं था, तब उस केस में आपके ऊपर TDS के प्रोविजंस नहीं लगेंगे, ठीक है। अब ये कौन से ईयर का टर्नओवर देखना है? फॉर एग्जाम्पल मनोज इनको पेमेंट कर रहा है फॉर प्रीवियस ईयर ट्वेंटी ट्वेंटी वन में मिस्टर मनोज वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज का इंटरेस्ट पे कर रहे हैं, ठीक है, इंटरेस्ट पे कर रहे हैं। लेट्स से आई एज्यूम कि कोई डेट है थर्टीएथ अप्रैल ट्वेंटी ट्वेंटी को, इस साल प्रीवियस ईयर ट्वेंटी ट्वेंटी वन में he is paying him interest. Thirtieth April twenty twenty को ये इनको इंटरेस्ट पे करते हैं फॉर एग्जांपल, ठीक है, क्रेडिट या पेमेंट व्हिचएवर इज अर्लियर, मैंने थर्टीएथ अप्रैल की डेट ले ली है, यानी कि इस दिन। तो प्लीज बताइए इस दिन इनको यहां पर यह देखना पड़ेगा कि मेरा टर्नओवर क्या एक करोड़ से या मेरा प्रोफेशन है फिफ्टी लाख से ऊपर है, अगर ऊपर है तो TDS डिडक्ट होगा, अदरवाइज इनके ऊपर TDS के प्रोविजंस नहीं आएंगे, ये पूरा का पूरा वन पॉइंट टू लाख ही पे कर देंगे। तो प्लीज बताइए ये प्रीवियस ईयर, क्योंकि जब हमें पेमेंट करनी होती है तो हम साल में तो कभी भी कर सकते हैं ना, ठीक है, any time during the previous year, या कभी भी at the time of credit या पेमेंट व्हिचएवर इज अर्लियर, मतलब कभी भी कर सकते हैं साल में। तो क्या हमें इस साल का टर्नओवर अभी पता होगा, जो भी करंट ईयर चल रहा है, क्या अभी उसका हमें TDS डिडक्ट हमें करंट ईयर में करना है, बट क्या हमें TDS के लिए टर्नओवर क्या इस साल का पता होगा, या अभी तो ये साल अभी चल रहा है, ये तो ऑनगोइंग है, और TDS तो हमें मुझे ड्यूरिंग द ईयर ही पे करना होता है, डिडक्ट करना होता है। तो इस चीज के लिए हम अपने लास्ट ईयर का टर्नओवर देखते हैं। तो हमेशा अपने लास्ट ईयर का टर्नओवर देखिएगा कि आपका लास्ट ईयर का टर्नओवर कितना था, यानी कि क्या मिस्टर मनोज के ऊपर ड्यूरिंग दिस प्रीवियस ईयर ट्वेंटी ट्वेंटी वन, या यहां पर इंपॉर्टेंट लाइन है, समरी कर रहा हूं मैं, क्या मिस्टर मनोज के ऊपर ड्यूरिंग 2021 TDS के प्रोविजंस लगेंगे, क्योंकि ये इंडिविजुअल है या एचयूएफ है? तो उस केस के लिए हमें इनके लास्ट ईयर का टर्नओवर, मतलब प्रीवियस ईयर 1920 में टर्नओवर देखना पड़ेगा। ठीक है, अगर इनका प्रीवियस ईयर 1920 का टर्नओवर 1 करोड़ से, अगर ये बिजनेस करते हैं या प्रोफेशन करते हैं तो 50 लाख से ज्यादा का था, तो इनके ऊपर TDS के प्रोविजंस लग जाएंगे। इसकी, इनके ऊपर TDS के प्रोविजंस लग जाते हैं, इसका मतलब है while making payment of 1.2 lakh he is liable to deduct TDS, ये TDS डिडक्ट करेंगे। बट अगर इनके ऊपर TDS के प्रोविजंस नहीं लगते, ठीक है, अगर इनका लास्ट ईयर का टर्नओवर उस लिमिट को क्रॉस नहीं कर रहा था 1 करोड़ या 50 लाख एज द केस में भी, तो फिर ये पूरा का पूरा 1.2 लाख इनको पे कर दें विदाउट डिडक्टिंग TDS. ये बात समझ गए? तो दोबारा से रिपीट कर रहा हूं, मैं एक समरी कर लेता हूं। पहले मैंने ये बताया है कि सोर्स को बोला जाता है जब आप पेमेंट करेंगे तो TDS डिडक्ट करेंगे, बट ये एक सोर्स थोड़ी सी ऑर्गेनाइज्ड होनी चाहिए। तो अगर ये कंपनी है, फर्म है, एओपी है, बीओआई है, कोई भी है अदर देन इंडिविजुअल और एचयूएफ, अदर देन इंडिविजुअल और एचयूएफ, तो इनके ऊपर तो TDS के प्रोविजंस लगते हैं, TDS के प्रोविजंस लगते हैं। जैसे कोई कंपनी पेमेंट कर रही है या फिर कोई पार्टनरशिप फर्म पेमेंट कर रही है, फिर उनका टर्नओवर वगैरह मत देखिएगा, उस कंपनी के ऊपर TDS के प्रोविजंस लगेंगे, फर्म के ऊपर TDS के प्रोविजंस लगेंगे। बट अगर कोई इंडिविजुअल या एचयूएफ पेमेंट कर रहा है तो उसके लास्ट ईयर का, ठीक है, जिस साल वो पेमेंट कर रहा है, जो भी ईयर है, उसके लास्ट ईयर का टर्नओवर देखेगा कि लास्ट ईयर का टर्नओवर क्या 1 करोड़ से ऊपर था, तब हमारे ऊपर TDS के प्रोविजंस आते हैं, अदरवाइज नहीं आते हैं। आप अगर आपके पास नहीं आते तो आप सिंपल पेमेंट करिए। मैं यहां पर आपको एक रेफरेंस देना चाहूंगा, ठीक है, मैं थोड़ा लिंक कराना चाहूंगा सेक्शन 40 स्मॉल ए ऑफ पीजीबीपी, ठीक है, आपको याद आता होगा सेक्शन 40 स्मॉल ए ऑफ पीजीबीपी। और यहां पर हम एक पॉइंट ये पढ़ते थे कि अगर आप किसी को पेमेंट कर रहे हैं, ठीक है, फॉर एग्जांपल किसी रेसिडेंट को पेमेंट कर रहे हैं और आपने उसके ऊपर TDS डिडक्ट नहीं किया है, तो हम वो आपका एक्सपेंस 30% डिसअलाउ कर देते थे। अगर आपको याद आ रहा है ये बातें, तो हम 30% डिसअलाउ कर देते थे, ठीक है। 40 स्मॉल ए ये कहता है, बट प्लीज 40 स्मॉल ए ये कहता है कि अगर आपको ये, इस मेरी लाइन पर ध्यान दीजिएगा, 40 स्मॉल ए ये कहता है कि अगर आप किसी को पेमेंट कर रहे हैं, सामने वाले को आप पेमेंट कर रहे हैं और आपके ऊपर, अब प्लीज ध्यान दीजिएगा, और आपके ऊपर TDS के प्रोविजंस हैं और आपने TDS डिडक्ट नहीं किया, अगर आपके ऊपर TDS के प्रोविजंस हैं, तो जैसे कि मैं ये बोल देता हूं कि यहां पर अगर मनोज सामने वाले को पेमेंट कर रहे हैं इंटरेस्ट की 1,20,000 रुपीस और इन्होंने TDS डिडक्ट नहीं किया, क्यों नहीं करा? क्योंकि इनके ऊपर TDS के प्रोविजंस ही नहीं थे। इनके लास्ट ईयर का टर्नओवर 1 करोड़ बिजनेस का या प्रोफेशन का 50 लाख से ऊपर नहीं था, That is the reason इन्होंने TDS डिडक्ट नहीं करा। तो क्या आप इनका 40 स्मॉल ए में 30% डिसअलाउ कर देंगे? The answer is no. 40 small A में 30% डिसअलाउ मत करिएगा, क्योंकि 40 स्मॉल ए ये कहता था अगर आपके ऊपर TDS के प्रोविजंस थे और आपने TDS डिडक्ट नहीं करा तब हम 30% डिसअलाउ करेंगे। तो यहाँ पर प्लीज 1.2 लाख पूरा का पूरा अलाउ करिएगा। मनोज बोलेगा कि मेरे लास्ट ईयर का टर्नओवर तो इतना था ही नहीं, तो मेरा कोई 30% डिसअलाउ नहीं होना चाहिए। ठीक है, करंट ईयर का कितना टर्नओवर है सर? करंट ईयर का अगर 1 करोड़ से ऊपर हो जाए या जितना भी 50 लाख से ऊपर हो जाए, करंट ईयर के टर्नओवर से कोई फर्क नहीं पड़ता, हमेशा लास्ट ईयर का टर्नओवर देखिए TDS डिडक्ट करते समय, याद रखिएगा ये बात। ठीक है, बट अगर फॉर एग्जाम्पल अगर मैं ये बोल देता कि मनोज का टर्नओवर लास्ट ईयर का, लेट्स से मनोज का टर्नओवर लास्ट ईयर का था 4 करोड़, मतलब मनोज के ऊपर TDS के प्रोविजंस थे इसका मतलब, ठीक है, और अगर इन्होंने सामने वाले को पेमेंट कर दी, लेट्स से इंटरेस्ट पे कर दिया 1.2 लाख रुपीस का without deduction of TDS, 40 small A कहेगा कि हम 30% डिसअलाउ कर देंगे। ठीक है, 30% डिसअलाउ कर देंगे, क्योंकि अब आपके, आपको इसके ऊपर TDS डिडक्ट करना चाहिए था और आप अब लिंक भी कर पा रहे होंगे, क्योंकि मनोज अगर इंटरेस्ट पे कर रहा है तो इसके ऊपर 194 ए के प्रोविजंस लगते हैं इंटरेस्ट अदर देन सिक्योरिटीज के, अगर आप इंटरेस्ट पे कर रहे हैं। और इंडिविजुअल सिक्योरिटीज के ऊपर तो होगा नहीं, सिक्योरिटीज इंडिविजुअल वगैरह तो इशू कर नहीं सकते, कंपनीज ही कर सकती हैं। तो 194 ए का अगर आप अगर इंटरेस्ट पे कर रहे हैं आपके ऊपर 194 ए के प्रोविजंस लग जाएंगे, और अगर आपने TDS डिडक्ट नहीं करा तो 30% डिसअलाउ हो जाएगा। I believe आपको 40 स्मॉल ए भी थोड़ा थोड़ा रिवाइज हो गया होगा। सबको समझ में आ रहा है? तो यहाँ पर मैंने नोट लिखा हुआ है कि जनरली अगर आप एक कंपनी है, पार्टनरशिप फर्म है, एओपी बीओआई है, तो आपके ऊपर TDS के प्रोविजंस लगते हैं। ठीक है, ऑब्वियसली आपके बिजनेस एक्सपेंस है, पर्सनल चीजों के ऊपर TDS डिडक्ट नहीं होता, बट कुछ एक्सेप्शंस है मैं बताऊंगा, कुछ सेक्शंस आएंगे, स्पेसिफिकली 3 सेक्शंस आएंगे ऐसे जहां पर आप पर्सनल चीजों के ऊपर भी TDS डिडक्ट करेंगे। Interest paid by individual और HUF if turnover exceeds 1 crore और 50 lakh in the preceding financial year, in the preceding financial year. और TDS बाय कोऑपरेटिव सोसाइटीज, ये नोट इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बट सिंपल सी बात याद रखिएगा कि कोऑपरेटिव सोसाइटीज भी, कोऑपरेटिव बैंक्स की बातें नहीं कर रहा हूं मैं, I am talking about cooperative societies. Cooperative banks तो TDS डिडक्ट करते हैं, बट कुछ कोऑपरेटिव सोसाइटीज भी अगर इंटरेस्ट पे कर रही हैं अपने मेंबर्स को, तो जनरली ये TDS डिडक्ट नहीं करते हैं। बट अगर इनका लास्ट ईयर का टर्नओवर 50 करोड़ को एक्सीड करता है कोऑपरेटिव सोसाइटी का, तभी इनके ऊपर 194 ए के प्रोविजंस आते हैं। Not that much important for examinations. ठीक है, सबको समझ में आ गया? तो I have discussed mainly तीन सेक्शन, 193, 194, 194 ए। सर इतनी देर में तीन सेक्शन डिस्कस करे? नहीं, मैंने और भी सेक्शन डिस्कस करे थे। मैंने बैकग्राउंड आपको बता दिया TDS का। मैंने दो सेक्शंस आगे के भी आएंगे जो मैं डिस्कस कर चुका हूं आपके साथ, 197 और 197 ए। ठीक है, सर्टिफिकेट 197 में तो सर्टिफिकेट एओ का चाहिए होता है, 197 ए में ठीक है क्या होता है, डिक्लेरेशन। ठीक है, 15G 15H form देखिए यहाँ पे लिखा भी है, वापस आ जाइए।
Okay, coming to section 194B, in fact 194B और डबल बी एक साथ करते हैं और ये बहुत इजी सेक्शन है, दो मिनट में खत्म होंगे, उससे भी कम है। 194B होता है कि अगर आपको कोई भी lottery income, game show, casual income जब मिलती है, फॉर एग्जांपल अगर आप केबीसी में जाएं, ठीक है, कौन बनेगा करोड़पति में जाएं या ऐसे गेम शो क्विज वगैरह में जाएं, सबको पता है, बच्चों को भी पता है, थर्टी परसेंट टैक्स कटता है इसमें, ठीक है, थर्टी परसेंट TDS डिडक्ट होता है। तो अगर आपको winning from lottery, crossword puzzle, game show वगैरह में जाते हैं तो थर्टी परसेंट TDS डिडक्ट होता है। थ्रेशोल्ड लिमिट होती है टेन थाउजेंड रुपीज़ की, टेन थाउजेंड तक अगर आपको पैसे मिल रहे हैं तो TDS डिडक्ट नहीं होगा, पर टेन थाउजेंड से ऊपर मिल रहे हैं तो TDS डिडक्ट होगा, ठीक है। मैं ये नहीं कह रहा कि ये इनकम टैक्सेबल नहीं होती, टैक्सेबल होती है। फॉर एग्जाम्पल आपको छह हजार मिले यहाँ से, सात हजार रुपए वहां से मिले, तो क्या वो आपकी कैजुअल इनकम नहीं होती? होती है। थर्टी परसेंट का उसके ऊपर जब आप अपनी रिटर्न फाइल करें तब असेसी खुद इसके ऊपर अपना टैक्स देगा, बट सोर्स इसके ऊपर TDS डिडक्ट नहीं करेगा क्योंकि टेन थाउजेंड से ज्यादा के पैसे वो नहीं दे रहा है, ठीक है। क्लियर हो गया। 194 बी डबल बी भी बिल्कुल सिमिलर सेक्शन है, बट सिर्फ 194 डबल बी में लगता है कि अगर आप आ, किसी हॉर्स रेस वगैरह में पार्टिसिपेट करते हैं, वहाँ के टिकट्स वगैरह खरीदते हैं और वहाँ पर आप पैसे जीतते हैं, तो विनिंग फ्रॉम हॉर्स रेसेस, तो इसके लिए भी रेट ऑफ TDS थर्टी परसेंट रहेगा, लिमिट टेन थाउजेंड रुपीज़ की है, और TDS at the time of payment, क्या क्या यहाँ पे लिखा है, at the time of payment या क्रेडिट which ever is earlier, या at the time of payment, only at the time of payment, ठीक है, सब लोग समझ गए। सर दोनों में सिमिलर प्रोविजन है, बिल्कुल। सर फिर ये अलग अलग सेक्शंस क्यों हैं? जनरली वैसे इनको मर्ज हो जाना चाहिए। एक्चुअली पहले ये अलग अलग इसलिए थे क्योंकि 194 बी की लिमिट तो टेन थाउजेंड हुआ करती थी, बट 194 डबल बी की लिमिट पहले पाँच हज़ार हुआ करती थी, इसलिए अलग सेक्शन बना दिया था शायद लॉ मेकर्स ने। बट जनरली अब तो इनको मर्ज भी कर, मेरे हिसाब से मर्ज कर देना चाहिए क्योंकि दोनों के प्रोविजन सेम हो जाते हैं, ठीक है। एक और बात याद रखिएगा, फॉर एग्जाम्पल आप किसी गेम शो वगैरह में जाते हैं, ठीक है, किसी गेम शो वगैरह में जाते हैं और आपको एक्चुअली कैश प्राइज नहीं मिलता है, आपको जो प्राइज मिला वो इन काइंड था। लेट्स से आपको कार मिल गई, ठीक है, आपको किसी गेम शो में गए और आपको एक कार मिल गई, तो क्या TDS डिडक्ट नहीं होगा? सर उस केस में भी होगा। तो आपको अगर चाहे कैश गिफ्ट मिले, ठीक है, या इन काइंड मिले, TDS डिडक्ट तभी भी होता है। तो हम उस क्या होता है, जो भी ऑर्गेनाइजर है, जिन जिन लोगों ने भी ये शो वगैरह ऑर्गेनाइज कर रहा था, जो आपको कार दे रहे हैं, वो सबसे पहले क्या करेंगे, उस कार की वैल्यू देखेंगे, उस कार की वैल्यू कितनी है। लेट्स से उस कार की वैल्यू टेन लाख रुपीज है, तो भी उस केस में इसका थर्टी परसेंट थ्री लाख रुपीज का TDS डिडक्ट होगा। अब क्वेश्चन ये है कि सर TDS कैसे डिडक्ट होगा, कार तो कैश में है नहीं, तो कार में से कुछ पैसे कैसे डिडक्ट करेंगे? क्या कार के कुछ टायर्स वगैरह रख लें और बाकी के कार ऊपर ऊपर की दे दें, ठीक है, कि हमने इसका TDS डिडक्ट कर लिया in the form of tyres. तो ऐसा नहीं होता है। होता क्या है कि फॉर एग्जाम्पल मान लेते हैं ठीक है, ये ऑर्गेनाइजर हैं, organiser of game show, lottery वगैरह, और mister A, mister A winner है, ठीक है, ही इज अ विनर, और ये कार जीतते हैं, ठीक है, कार, लेट्स से कार की वैल्यू है टेन लाख रुपीस की। तो ऑर्गेनाइजर ये कहते हैं कि मिस्टर ए आप ये कार हमसे जा आकर ले जा सकते हैं, बट प्लीज आप जब ये कार लेने आए तो आप थ्री लाख रुपीस लेकर आइएगा, थर्टी परसेंट। तो मिस्टर ए को थ्री लाख रुपीस लेकर जाना पड़ता है। क्यों? क्योंकि ये थ्री लाख रुपीस ये ऑर्गेनाइजर बोलेंगे कि हम ये पैसा आपसे लेंगे और गवर्नमेंट को डिपॉजिट करेंगे, क्योंकि गवर्नमेंट ने हमसे बोला हुआ है, इनकम टैक्स लॉ ने हमसे ये बोला हुआ है कि जब भी आप कुछ ऐसे पैसे देते हैं लाइक कैजुअल इनकम के, ठीक है, विनिंग, गेम शो वगैरह से जो पैसे देते हैं, थर्टी परसेंट TDS डिडक्ट होगा। अगर वो इन काइंड में भी दिया आपने तो उसका भी हम थर्टी परसेंट ही आपको डिपॉजिट करना पड़ेगा। बट क्योंकि हम आपको कार दे रहे हैं तो हम कैसे रिकवर करेंगे, पहले आप पैसे लेकर आइए और हम ये पैसे गवर्नमेंट को डिपॉजिट करा देंगे, ठीक है। मैं आपको एक और चीज बता दूं, जब कभी भी TDS डिडक्ट होता है ना, जैसे TDS के रेट हमने पढ़े टेन परसेंट है, ठीक है, कोविड की वजह से सेवन पॉइंट फाइव परसेंट पड़ा तीन सेक्शन में। अच्छा, वन नाइंटी फोर बी, बी और डबल बी में TDS का रेट क्या है, थर्टी परसेंट। कोविड की वजह से क्या हम वन फोर्थ इसमें रिलैक्सेशन देंगे? नहीं, थर्टी परसेंट ही है। इसको प्लीज रिड्यूस मत कीजिएगा, बी और डबल बी में रेट थर्टी परसेंट ही रहेंगे। हाँ, तो मैं जैसे कह रहा था आपसे कि वन नाइन्टी हमने थ्री पढ़ा, वन नाइन्टी फोर पढ़ा, वन नाइन्टी फोर ए पढ़ा अभी, ठीक है, इंटरेस्ट का और डिविडेंड का, ये डिविडेंड का था। यहाँ पर रेट है टेन परसेंट, कोविड की वजह से seven point five percent, one ninety four B, double B, ठीक है, आप लोग भी साथ साथ याद करने की कोशिश कीजिए मेरे साथ। इस पे रेट थर्टी परसेंट है, कोविड की वजह से कोई रिलैक्सेशन नहीं है। तो सर जब ये हम TDS के रेट लगाते हैं, जो भी सेक्शन है, जिस जितना भी रेट है उसका, तो क्या सेस भी डिडक्ट करते हैं अलग से? The answer is no. While deducting TDS, जब आप TDS डिडक्ट करेंगे तो अगर रेट मान लेते हैं टेन परसेंट है या थर्टी परसेंट एज द केस में भी, तो प्लीज इतना ही डिडक्ट कीजिएगा, सेस को इग्नोर कर दीजिएगा वाइल डिडक्टिंग TDS. मैं ऐसा बिल्कुल भी नहीं बोल रहा हूं कि गवर्नमेंट सेस नहीं लेती है, गवर्नमेंट सेस लेगी, बट वाइल सोर्स को बोला गया, while you while you are deducting TDS, जब आप सामने वाले का TDS डिडक्ट कर रहे हैं तो प्लीज उस समय सेस को इग्नोर कर दीजिएगा, ठीक है। सिर्फ दो जगह पर TDS में सिर्फ दो जगह पर आता है कि जब हम सेस के साथ TDS डिडक्ट करते हैं, अगर हम किसी नॉन रेसिडेंट का TDS डिडक्ट कर रहे हैं तो उस केस में हम सेस लगाते हैं। और सैलरी के केस में वन नाइंटी टू सेक्शन आएगा सैलरी का, जो मैंने थोड़ी देर के लिए स्किप कराया हुआ है, वन नाइंटी टू सेक्शन है, दोबारा से रिपीट कर रहा हूं, दो जगह पर है। नॉन रेसिडेंट का जब TDS डिडक्ट करते हैं और सेक्शन वन नाइंटी टू में जब आप TDS डिडक्ट करते हैं, जब एम्प्लॉयर TDS डिडक्ट करता है, तब हम सेस भी कंसिडर करते हैं। अदरवाइज बाकी जितने भी सेक्शंस हम लोग कर रहे हैं या अभी थोड़ी देर बाद आगे करेंगे, तो उन सभी सेक्शन में जो TDS के रेट हैं प्लीज वही रखिएगा, सेस मत लगाइएगा। मेरे कहने का मतलब ये है फॉर एग्जाम्पल अगर आप कौन बनेगा करोड़पति में जाते हैं और फॉर एग्जाम्पल आप 10 लाख रुपीस का प्राइज मनी जीत गए, तो सोनी एंटरटेनमेंट टेलीविजन, अमिताभ बच्चन नहीं, सोनी एंटरटेनमेंट टेलीविजन जो ऑर्गेनाइजर है, जब वो आपको 10 लाख रुपीस देगा, ठीक है सर, वो तो केबीसी में तो अमिताभ बच्चन साइन करता है, वो सिर्फ दिखाने के लिए शो में, ठीक है, टीवी पर दिखाने के लिए साइन करता है, एक्चुअली वो अमिताभ बच्चन के अकाउंट से नहीं जा रहे पैसे, यू अंडरस्टैंड दिस। तो सोनी एंटरटेनमेंट टेलीविजन जब 10 लाख रुपीस आपको दे रहा होगा तो इसके ऊपर 30% का TDS डिडक्ट करेगा और आपको वो 7 लाख रुपीस दे देगा। This is called net amount, जो आपको मिलता है नेट अमाउंट। 10 लाख रुपीस क्या होता है? ग्रॉस अमाउंट, ये आपका ग्रॉस अमाउंट होता है before TDS. This is before TDS. Net amount मतलब आफ्टर TDS इतना पैसा मिला। क्या सोनी एंटरटेनमेंट टेलीविजन ने जब आपको पैसा पे करा तो क्या सेस भी लगाया? नहीं, सिर्फ 30% डिडक्ट करा। अब क्या होगा, फॉर एग्जाम्पल ये थे जो पैसा जीते, ये थे मिस्टर ए, मान लेते हैं मिस्टर ए की कोई और इनकम नहीं आती है, ठीक है, आप ही हैं ये, मान लेते हैं अभी आपकी एज 18 ईयर्स है, लेट्स से 18, 19, 20, 21, जो भी आपकी एज है, ठीक है। लेट्स से आप जब अपनी रिटर्न फाइल करेंगे, जब अपनी रिटर्न फाइल करेंगे सबसे पहले तो आप अपनी इनकम बताएंगे मेरी इनकम कौन सी आती है। तो आप यहाँ पर जो इनकम आ रही है मिस्टर ए की, अभी कोई इनकम नहीं आ रही है, ठीक है, स्टूडेंट है मान लेते हैं अभी ये, तो लेट्स से सैलरी, पीजीबीबी, कैपिटल गेन वगैरह कुछ भी नहीं है, आईएफओएस की इनकम बनेगी। अच्छा कितने पैसे मिले सर? सर 10 लाख रुपीस मिलने थे बट 30% TDS डिडक्ट करके 7 लाख रुपीस मिले। एक बात प्लीज ध्यान दीजिएगा, क्या आपकी आईएफओएस की इनकम 7 लाख है? नहीं, 7 लाख आपकी इनकम नहीं है, आपकी इनकम तो 10 ही लाख थी। तो हमेशा जब कभी भी अगर क्वेश्चन आ जाता है, क्वेश्चन में कई काफी बार लिखा होता है कि आपको जो पैसे मिले वो TDS डिडक्ट होने के बाद मिले नेट अमाउंट, तो प्लीज या तो अगर क्वेश्चन में डायरेक्टली गिवन है कि ग्रॉस कितना मिला तो अपनी इनकम ग्रॉस ही बनाइएगा। अगर आपको नेट इनकम दी गई है, फॉर एग्जाम्पल 7 लाख का नेट अमाउंट दिया गया है, अगर आपको अपनी इनकम कंप्यूट करनी होगी उसको हमेशा ग्रॉस लेवल पर लिखिएगा। जब हमेशा अपनी इनकम बनाइएगा ग्रॉस लेवल पर, ठीक है। तो हमारी इनकम कितनी बनेगी? 10 लाख रुपीस की। सबसे पहले अपनी आईएफएस की इनकम लिखिए 10 लाख रुपीस, ठीक है, ठीक है, सब लोग समझ गए? सॉरी, सब लोग समझ गए? हमेशा ग्रॉस लेवल पर अपनी इनकम बताइए, क्योंकि जब हम अपनी टोटल इनकम निकालते हैं it should be before tax, after tax नहीं। ये 7 लाख में तो आपका 30% का TDS जा चुका था तब आपको 7 लाख रुपीस मिले हैं। तो हम जब अपनी टोटल इनकम निकालते हैं that total income is always before tax, तो हमेशा ग्रॉस अमाउंट लीजिएगा। तो आप क्या बोलेंगे, सर मेरी आईएफओएस की इनकम 10 लाख रुपीस है, लेट्स से कोई और इनकम नहीं आती मिस्टर ए की, this is the only income which he has, तो इनकी ग्रॉस टोटल इनकम होगी 10 लाख रुपीस की, डिडक्शन से 80C से 80U 0, और यही इनकी टोटल इनकम हो जाती है, ठीक है। वैसे भी आपको पता है डिडक्शन तो कैजुअल इनकम से तो मिलती नहीं है, तो लेट्स से ये इनकी टोटल इनकम होगी टेन लाख रुपीस। ध्यान से देखिएगा, इसके ऊपर सबसे पहले ये अपनी टैक्स लायबिलिटी निकालते हैं। सबसे पहले ये अपनी टैक्स लायबिलिटी निकालते हैं कि टेन लाख रुपीस, सर वो टैक्स TDS डिडक्ट हो गया, अरे अभी इसको साइड में रखिए, पहले अपनी नॉर्मल अपनी टैक्स लायबिलिटी निकालिएगा। तो हम लोगों को पता है कि टोटल इनकम में हम देखते हैं कौन कौन सी हमारी स्पेशल इनकम है, long term capital gain one one two section में कितना है जिसके ऊपर ट्वेंटी परसेंट टैक्स डिडक्ट होना है, ट्रिपल वन ए कितना है फिफ्टीन परसेंट वाला, वन वन टू ए कितना है टेन परसेंट वाला, कैजुअल इनकम कितनी है, और फिर नॉर्मल इनकम के ऊपर स्लैब रेट लगता है इंडिविजुअल के लिए। तो यहाँ पर हमें कोई अपनी long term capital gain triple one A one one two A वगैरह नहीं मिला, बट ये पूरी की पूरी कैजुअल है, ten lakh is your casual income, lottery game show वगैरह से मिली है ये। टेन लाख के ऊपर थर्टी परसेंट टैक्स लायबिलिटी आपकी आएगी, थर्टी परसेंट टैक्स लगता है, प्लस सेस भी ऐड करेंगे, तो टैक्स लायबिलिटी निकालिए प्लस सेस ऐड कीजिए। तो टेन लाख के ऊपर आपने थर्टी परसेंट निकाला, वो था थ्री लाख, प्लस इसमें फोर परसेंट सेस ऐड किया, तो your tax liability is three lakh twelve thousand, तीन लाख बारह हजार आपकी टैक्स लायबिलिटी आई है, जिसमें से आप ये बोलते हैं कि मेरा TDS डिडक्ट हो गया है, TDS डिडक्ट हो गया है कितना, थ्री लाख रुपीस। क्या थ्री लाख ट्वेल्व थाउजेंड डिडक्ट हुए थे? नहीं सर, जो TDS डिडक्ट होता है वो विदाउट सेस होता है, ठीक है। सेस के साथ कब TDS डिडक्ट होता है? ओनली इन द केस अगर आप किसी को पे कर रहे हो, अगर वो एक नॉन रेसिडेंट हो तब हम सेस के साथ डिडक्ट करते हैं, या फिर जब हम सेक्शन वन नाइंटी टू में देते हैं पैसे तब हम सेस इंक्लूड करने के बाद TDS लगाते हैं। बट बाकी सब केस में जब, जब कभी भी हम रेट पढ़ रहे हैं कहीं पर सेवन पॉइंट फाइव, कहीं पर टेन, कहीं पर थर्टी वगैरह, आगे भी कुछ रेट्स आएंगे, तो प्लीज सेस को इग्नोर कीजिएगा। सेस हमें खुद जमा कराना होता है, मैं ऐसा कह सकता हूँ एक तरीके से। तो प्लीज बताइएगा, यहाँ पर जब हम अपनी रिटर्न फाइल करेंगे तो हम बोलेंगे कि हमारी टोटल इनकम इतनी हुई, tax liability including cess, including cess बना तीन लाख बारह हजार, जिसमें से हमारा ऑलरेडी TDS थ्री लाख रुपीस जा चुका है, ठीक है। प्लीज बताइए मिस्टर ए का तो ऑलरेडी थ्री लाख रुपीस केबीसी में जब सोनी एंटरटेनमेंट टेलीविजन ने हमारा थ्री लाख रुपीस डिडक्ट करा होगा, और इन्होंने हमें एक TDS सर्टिफिकेट भी इशू करा होगा। TDS सर्टिफिकेट की भी मैं बातें करूंगा आगे। तो इन लोगों ने हमारा TDS सर्टिफिकेट भी दिया होगा और थ्री लाख रुपीस का हमारा TDS जा चुका है और बारह हजार आ रहा है आपका tax payable, this is tax payable, यानी कि ये पैसा, ये जो अमाउंट है बारह हजार रुपए, ये हमें खुद डिपॉजिट करा के आने पड़ेंगे, ठीक है। तो मुझे आपको ये बताना था कि जो TDS के मैं रेट्स डिस्कस कर रहा हूं आपके साथ, ये TDS के रेट हैं और जब TDS लगता है तो विदाउट सेस लगता है। एक्सेप्शंस क्या है इसकी? नॉन रेसिडेंट को जब आप पे कर रहे हो, ऑफकोर्स नॉन रेसिडेंट की बात समझ में भी आती है क्योंकि वो सेस डिपॉजिट कराने के लिए इंडिया नहीं आएगा या फिर कुछ ऐसे अरेंजमेंट नहीं करेगा कि वो इंडिया से फिर वो अलग से सेस के बारे में टेंशन ले, तो उस केस में तो हम विदाउट मतलब इंक्लूडिंग कोई प्रॉब्लम नहीं करते। टोटल हम कहते हैं कि जब भी आप पैसे पे करें TDS के डिडक्ट करें तो इंक्लूडिंग सेस करें नॉन रेसिडेंट के केस में, और सैलरी के केस में भी किया जाता है ऐसा। वापस मैं आता हूं, तो 194 बी और डबल बी सब लोग समझ गए, ये हॉर्स रेसेस के लिए था, ये लॉटरी गेम शो के लिए था। और जब अगर आप पैसा पे करें, 194 बी और डबल बी ना कॉमन है। अगर आप रेसिडेंट कोई फॉर एग्जांपल जो पैसे जीते जिसकी लॉटरी लगी वो रेसिडेंट था या नॉन रेसिडेंट था, इन दोनों में कोई फर्क नहीं पड़ता, सेम सेक्शन लगेगा 194 बी और 194 डबल बी। अच्छा, एक और सेक्शन आता है, फॉर एग्जाम्पल लेट्स से ये कंपनी है, आ, कौन सी लेता हूँ, Tata consultancy limited, TCS, Tata consultancy services limited, TCS limited एक कंपनी है। For example this company is paying debenture interest, ये डिबेंचर इंटरेस्ट पे कर रही है। थ्रेशोल्ड लिमिट क्या होती है जल्दी से मुझे बताइए, याद कीजिए खुद। 190 सेक्शन है, 193 interest on dividend, interest on debentures है, इंटरेस्ट ऑन सिक्योरिटीज। ये डिबेंचर इंटरेस्ट पे कर रही है मिस्टर एक्स को, और लेट्स से 2 लाख रुपीस का, आपको पता है थ्रेशोल्ड लिमिट 5000 से ज्यादा है तो TDS डिडक्ट होगा। लेट्स से हमारे वो कोविड के पीरियड में है, तो TCS लिमिटेड डिडक्ट कर रहा है इसके ऊपर 7.5% का TDS. ये 7.5% का TDS जल्दी से बता दीजिएगा, 2 लाख का 7.5% 15,000, तो 15,000 का TDS डिडक्ट कर रहा है TCS. TCS है टाटा कंस, TCS आप टैक्स कलेक्टेड एट सोर्स मत समझ लीजिएगा, टाटा ही लिख देता हूँ इससे अच्छा, टाटा कंसल्टेंसी या टाटा ही लिख देता हूँ बस। तो टाटा 15,000 का टीडी, TDS डिडक्ट कर रहा है, ठीक है। और जब ये TDS डिपॉजिट करके आते हैं, ये डिपॉजिट करते हैं इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को, और बाद में ये TDS रिटर्न भी फाइल करते हैं, ठीक है। टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज ये सोर्स है, इनको एक TDS रिटर्न भी फाइल करनी होती है। उसमें ये बताते हैं कि सर मैंने ना 15,000 डिपॉजिट कराए हैं और एक्चुअली ये मिस्टर एक्स के पैसे हैं, ये मिस्टर एक्स का टैक्स है, उनको हमने 2 लाख रुपए देने थे, पर 2 लाख में से हमने उनके 15,000 डिडक्ट किए और वो हम आपको डिपॉजिट करा रहे हैं। और जब ये अपनी रिटर्न फाइल करते हैं, दिस इज कौन सी रिटर्न है, ये अपनी इनकम की रिटर्न नहीं है, रिटर्न ऑफ इनकम नहीं है, ये होती है TDS रिटर्न, ये होती है TDS रिटर्न। मैं आपको एक चीज बता देता हूं, ऑल्दो ये चार्टबुक में भी मेंशन है बिल्कुल लास्ट पेज पे TDS के। अभी मैं थोड़ी देर पहले आपके साथ डिस्कस कर रहा था कि जो सोर्स है, जो TDS डिडक्टर है, इसकी कुछ जिम्मेदारियां हैं। मैंने बोला था ना इसके हम कंधों पर इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी रखी हुई है, इनकी कुछ जिम्मेदारियां हैं। सबसे पहली जिम्मेदारी है कि आप TDS डिडक्ट करिए। अगर आपका कोई प्रोविजन लग रहा है आपके ऊपर तो आप TDS डिडक्ट कीजिए। सेकंड आपकी जिम्मेदारी है कि TDS आप ये चाहे कहीं पर लिख भी लीजिए या अपनी चार्टबुक में अगर आप आएंगे ना, चार्टबुक में आप यहां पर, यहां पर सेक्शन 200 दो तीन पेज आगे आ जाइएगा, मिल जाएगा आपको। Duty of person of deducting TDS, जो TDS डिडक्ट कर रहा है उसकी क्या क्या जिम्मेदारी हैं, तो मैंने लिख भी दिया यहाँ पे वन टू थ्री फोर, इसकी चार जिम्मेदारियां होती हैं मेनली। तो फर्स्ट जिम्मेदारी होती है TDS डिडक्ट करने की, फिर उसके बाद TDS के पैसे डिपॉजिट कराने की इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में, और फिर होता है TDS return. This is not income tax return, this is TDS return. इस TDS रिटर्न में क्या होती है, डिटेल्स होती हैं कि मैंने इस पूरे TDS रिटर्न मेनली क्वार्टरली जाती है, तो इस पूरे क्वार्टर में मैंने किस किस व्यक्ति का TDS डिडक्ट करा है। तो सोर्स जो होता है, ठीक है, वो बोलता है कि मैंने इस पूरे क्वार्टर में किस किस व्यक्ति का TDS डिडक्ट किया है, ठीक है, और उसका पैन नंबर क्या था, तो सामने वाले का हमें पैन नंबर भी लेना पड़ता है, ठीक है। तो थर्ड जिम्मेदारी होती है TDS रिटर्न फाइल करने की, और फिर फोर्थ जिम्मेदारी होती है जिस किसी व्यक्ति को हमने जिसका TDS डिडक्ट करा है उसको TDS सर्टिफिकेट भी इशू करना होता है, उसको TDS सर्टिफिकेट हम इशू करेंगे। जैसे मैं बातें कर रहा था ना, जैसे फॉर एग्जांपल मैंने भी यहाँ पर बातें की थी कि एक विनर था सोनी एंटरटेनमेंट टेलीविजन ने इनका तीन लाख का TDS डिडक्ट कर लिया, तो फिर वो बाद में सोनी एंटरटेनमेंट टेलीविजन वाले इनको TDS सर्टिफिकेट भी देते हैं, ठीक है। आपने सुना भी होगा एक नाम होता है सैलरी का TDS सर्टिफिकेट होता है फॉर्म सिक्सटीन। फॉर्म सिक्सटीन काफी कॉमन है, हम लोगों ने सुना होगा, ठीक है। अपने घर में अगर आपके पेरेंट्स में से कोई जॉब करता है या फिर कोई भी आस पड़ोस में, तो आपने सुना होगा ये नाम form sixteen. Form sixteen is nothing but a TDS certificate by the employer. Section one ninety two में जब सैलरी के ऊपर TDS डिडक्ट होता है तो फॉर्म सिक्सटीन में TDS डिडक्ट होता है, ठीक है। अदर देन जो अदर TDS हो, डिडक्ट होते हैं, जैसे मैंने अभी बातें कर रहा था वन नाइंटी थ्री सेक्शन में, वन नाइंटी फोर में, वन नाइंटी फोर ए वगैरह में, इनके लिए फॉर्म सिक्सटीन ए होता है, फॉर्म सिक्सटीन ए, ठीक है। कुछ और फॉर्म्स भी हैं स्पेसिफिक सेक्शन के लिए, फॉर्म सिक्सटीन बी, सिक्सटीन सी, सिक्सटीन डी भी, बट मेनली फॉर्म सिक्सटीन और सिक्सटीन ए याद रख लीजिएगा आप। फॉर्म सिक्सटीन होता है TDS सर्टिफिकेट ऑन सैलरी, ठीक है। अदर देन सैलरी के जो बाकी सेक्शंस हैं मेनली उसमें सिक्सटीन ए होता है, बी, सी और डी भी होते हैं, बट बता दूंगा आगे, ठीक है। यहाँ पर अगर आप देखेंगे भी तो जहाँ पर मैं आपको फोर्थ बोल रहा था कि चौथी जिम्मेदारी होती है हमारी TDS सर्टिफिकेट इशू करने की। फॉर्म सिक्सटीन सैलरी के लिए होता है, ठीक है। फॉर्म सिक्सटीन है अदर देन सैलरी के लिए होता है, फॉर्म सिक्सटीन बी, सिक्सटीन सी, सिक्सटीन डी, ठीक है। याद नहीं करना है आपको, सिर्फ नॉलेज के लिए सिक्सटीन बी, सिक्सटीन सी, सिक्सटीन डी, आगे कुछ सेक्शंस आएंगे वहां पर मैं डिस्कस करूंगा। TDS रिटर्न में बातें कर रहा था कि क्वार्टरली आपको TDS रिटर्न फाइल करनी होती है, तो हमारी ये भी जिम्मेदारी होती है, ठीक है। ये बातें समझ गए? आ, हाँ, मुझे आपको एक बताना था कि जो टाटा कंसल्टेंसी ने जब आपको पंद्रह हजार रुपये दिए, तो सॉरी, जब आपको दो लाख रुपए दिए तो पंद्रह हजार का TDS डिडक्ट कर लिया, और अपनी जब ये रिटर्न फाइल करेंगे, TDS रिटर्न, जब ये अपनी TDS रिटर्न जब फाइल करेंगे तो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को बोलेंगे कि ये मिस्टर एक्स के पंद्रह हजार हैं जो हम आपको डिपॉजिट कर रहे हैं, ठीक है।
और इनका पैन नंबर भी मेंशन करेंगे, मिस्टर एक्स का पैन नंबर भी मेंशन करेंगे, क्योंकि मिस्टर एक्स को इसका क्लेम मिलना चाहिए, ठीक है। जब कभी भी वो अपना टैक्स, अपनी रिटर्न फाइल करेंगे मिस्टर एक्स, तो बोलेंगे ना कि टाटा कंसल्टेंसी वालों ने मेरे पंद्रह हजार रुपए डिडक्ट कर लिए थे, तो इनका पैन नंबर भी ये मेंशन करते हैं। जिस जिस व्यक्ति का हम TDS डिडक्ट करेंगे उसका पैन नंबर भी हमारे पास होना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल, अगर मिस्टर एक्स अपना PAN number Tata consultancy service को नहीं देते या गलत दे देते हैं, उस केस में क्या TDS डिडक्ट होगा? The answer is yes. Important बात है, हमारे पास जनरली सामने वाले का पैन नंबर होना चाहिए, ठीक है, हमें पैन नंबर लेना चाहिए और उसकी जिम्मेदारी भी है कि उसको अपना पैन नंबर देना चाहिए। इनकेस हमने मांगा और उसने दिया नहीं या फिर गलत दिया, तो उस केस में भी TDS डिडक्ट होता है जो भी उस पर्टिकुलर सेक्शन का रेट है। इस इनकेस अगर पैन नंबर फर्निश नहीं हुआ, अगर पैन नंबर फर्निश नहीं हुआ तो TDS का रेट हो जाता है जो भी उस सेक्शन का इफेक्टिव रेट है या 20% which ever is higher, या 20% which ever is higher. अब लेट्स से टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज को मिस्टर एक्स का TDS डिडक्ट करना था और मिस्टर एक्स ने अपना पैन नंबर फर्निश नहीं किया, ठीक है, पैन नंबर फर्निश नहीं करा। ये मैं बातें कर रहा हूँ, एक सेक्शन है two zero six double A, you don't need to remember this section number, but हाँ ये two zero six double A में मेंशन है कि अगर सामने वाले ने अपना पैन नंबर फर्निश नहीं किया है तो भी टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज इनका TDS डिडक्ट करती है जो भी सेक्शन का इफेक्टिव रेट है, 10 या 7.5% एज the case में भी, मान लेते हैं 7.5%, जो भी सेक्शन का इस समय इफेक्टिव रेट है या 20% which ever is higher. तो किस रेट से? 7.5 या 20? 20% से। अगर इसने अपना पैन नंबर नहीं दिया तो 20% का इससे TDS डिडक्ट होगा, तो 2 लाख के ऊपर 20% यानी कि sixty thousand, sorry, forty thousand rupees का TDS डिडक्ट हो जाएगा उस केस में, ठीक है। फिर बाद में इनको ये क्लेम वगैरह करना पड़ता है, तो मैं उसकी प्रोसीजर में नहीं जा रहा कि सर फिर इसको क्लेम कैसे मिलेगा, इसके तो चालीस हजार रुपये मिल जाता है, उसके अलग प्रोसीजर होते हैं जो आपके सिलेबस में नहीं है अभी, ठीक है। क्लियर है इतनी बातें? आ, तो two zero six double A क्या कहता है, सामने वाला अगर अपना पैन नंबर नहीं देता तो जो भी इफेक्टिव रेट है twenty percent whichever is higher. जैसे अब अच्छा मुझे बताओ, ये जो सेक्शन है, आ, वापस मैं आता हूँ वन नाइन्टी फोर बी और डबल बी पे, यहाँ पे TDS का जो इफेक्टिव रेट का सेक्शन ही रेट क्या है, 30%, ठीक है, TDS का रेट ही 30% है। तो सामने वाले ने अगर अपना पैन नंबर भी नहीं दिया तो क्या रेट लगाओगे? सर 30% या 20% which ever is higher, उस केस में तो 30 लगाओगे, क्योंकि इसका रेट ही वैसे 20 से ज्यादा है, इसका खुद ही इफेक्टिव रेट 30 है, तो यहाँ पे तो 30 लगेगा। सामने वाला अपना पैन नंबर दे या ना दे, यहाँ तो 30 आने वाला है। हाँ, जो दूसरे सेक्शंस थे जहाँ पे 20 से कम परसेंट थी तो वहां पर तो कम आ जाएगा, ठीक है। 20% वाली बात याद रहेगी। एक सेक्शन आगे करेंगे वन नाइन्टी फोर ओ, ठीक है, वन नाइन्टी फोर ओ में अगर आप पैन नंबर नहीं देते तो वहां पर कितना लगता है, इफेक्टिव रेट या 20 नहीं है वहां पर, उसके लिए 5 है, ठीक है, उसके लिए 5 है, बट बाकी सबके लिए 20 ही रहेगा, ठीक है। एक नया सेक्शन आया वन नाइन्टी फोर क्यू, बट आपके लिए नहीं है, ठीक है, that is for 2022 examinations, ठीक है, जिनके एग्जाम्स नेक्स्ट ईयर है 2022 में, तो उनके लिए एक नया सेक्शन इंसर्ट हुआ है, उसके लिए भी इफेक्टिव रेट या 20% which ever is higher की बात है, पर अभी छोड़ दीजिए उसको।
ओके, सबको समझ में आ गया? अब मैं नेक्स्ट सेक्शन पर आ रहा हूं 194C पर। 194C होता है, सी से याद कर लीजिएगा, कॉन्ट्रैक्टर। अगर आपने कोई भी कॉन्ट्रैक्ट दिया, बिजनेस रिलेटेड आपने कोई भी कॉन्ट्रैक्ट दिया, किस तरह के कॉन्ट्रैक्ट हो सकते हैं ये? फॉर एग्जाम्पल अगर आपको बिजनेस की बिल्डिंग बनवानी है, कॉन्ट्रैक्ट के नाम से तो हमेशा ध्यान में आता है हमारे, ठीक है, ठेकेदार। ठेकेदार का मतलब जिससे हम चीजें बनवाते हैं। तो हाँ, अगर आपने सबसे पहले पर्सनल कॉन्ट्रैक्ट नहीं होना चाहिए, ठीक है। अभी तक मैंने कोई भी पर्सनल वाली चीजों पर TDS के बातें नहीं करी हैं, करूंगा, दो तीन बातें हैं वहां पर करूंगा, बट अदरवाइज ये सारे से बातें जो चल रही हैं, जो भी आप पैसे पे कर रहे हैं, that should be your business expense. तो अगर आपने किसी को कॉन्ट्रैक्ट दिया है, ठीक है, इंपॉर्टेंट सेक्शन है 194C, जो मेरी इंपॉर्टेंट की लिस्ट थी 194C वहां पर था, समझ लीजिएगा। अब थोड़ा सा जल्दी जल्दी चलेंगे क्योंकि आपको मेनली बैकग्राउंड पता चल गया TDS का। तो यहां पर सिर्फ कॉन्ट्रैक्ट ऐसा मतलब नहीं है कि सिर्फ सर कंस्ट्रक्शन कॉन्ट्रैक्ट ही हो सकते हैं, किसी भी तरह का कॉन्ट्रैक्ट है। फॉर एग्जाम्पल अगर आपको मान लेते हैं कि आपका एक बिजनेस है और आपकी एक पार्टनरशिप फर्म है और आपको अपने पूरे शहर में इसका एडवर्टीजमेंट कराना है, तो आप कैसे एडवर्टीजमेंट कराना चाहते हैं? आप जगह जगह पर अपने पूरे सिटी में होर्डिंग्स लगवाना चाहते हैं, होर्डिंग्स, बड़े बड़े होर्डिंग्स लगवाना चाहते हैं, तो आपने किसी एडवर्टीजमेंट एजेंसी को कॉन्ट्रैक्ट दे दिया, ठीक है। कोई भी काम कराने के लिए जो कॉन्ट्रैक्ट दिया जाता है वहां पर आप TDS डिडक्ट करेंगे, ठीक है। TDS का रेट क्या रहता है यहाँ पर? TDS का रेट रहेगा 1% या 2%। पहले समझ लीजिएगा। 194C, 194C ये कहता है जब आप किसी को कॉन्ट्रैक्ट अगर आपने दिया है, ठीक है, it could be any work done, ठीक है, कोई जॉब कराने के लिए अगर आपने किसी को काम दिया, जैसे एडवर्टीजमेंट कराने के लिए कोई कंस्ट्रक्शन कॉन्ट्रैक्ट होना हो जाना चाहिए, ठीक है, किसी को आपने ट्रांसपोर्टेशन कराने के लिए कॉन्ट्रैक्ट दे दिया है, तो बिजनेस या आपके बिजनेस में कोई पार्टी है उसके लिए केटरिंग कॉन्ट्रैक्ट दे दिया है आपने, तो it could be different types of contract. जब कभी भी आपने कॉन्ट्रैक्ट दिया है तो TDS का रेट होगा 1%, बट कुछ केसेस में ये 2% भी होगा, ठीक है, जनरल रेट 1% या 2% है। सर कब 1 लगाना है कब 2 लगाना है डिपेंड करता है कॉन्ट्रैक्टर के ऊपर, जिसको आपने कॉन्ट्रैक्ट दिया है वो कौन है। अगर वो व्यक्ति एक इंडिविजुअल, आप कौन है, आप एक कंपनी है, फर्म है, इंडिविजुअल है, एचयूएफ है, उससे फर्क नहीं पड़ेगा। हम देखते हैं कॉन्ट्रैक्टर कौन है जिसको आप कॉन्ट्रैक्ट दिया है। फॉर एग्जाम्पल अगर फॉर एग्जाम्पल एक कंपनी है आप एक, और आपको एडवर्टीजमेंट कराना है, तो एडवर्टीजमेंट आप किससे करा रहे हैं, वो कॉन्ट्रैक्टर कौन है। अगर वो कॉन्ट्रैक्टर एक इंडिविजुअल या एचयूएफ है तो TDS का रेट लगेगा 1%। और दूसरा, अगर वो other than individual HUF, for example सामने वाला जो कॉन्ट्रैक्टर वो एक कंपनी है, फर्म है, कोई भी है, ठीक है, सोर्स कौन है, सोर्स से मतलब नहीं है, ठीक है, दोबारा से रिपीट कर रहा हूं, वो कॉन्ट्रैक्टर कौन है जिससे आप ये काम करा रहे हैं वो कौन है। If that person is an individual या एचयूएफ, TDS का रेट लगेगा 1%। अगर सामने वाला इंडिविजुअल एचयूएफ नहीं है तो TDS का रेट लगाएंगे 2%। कोविड इंपैक्ट की वजह से प्लीज इसका, इसमें से 1/4 का रिलैक्सेशन देंगे और इसका 1% का 3/4, 1% का 3/4 आ जाएगा 0.75% कोविड इंपैक्ट की वजह से। 2% रिड्यूस होके हो जाएगा 1.5%। फोर्टीन्थ मई से 31 मार्च 2021 के बीच में रेट रिड्यूस हो जाएंगे। इतनी बात समझ में आती है? दूसरी बात समझिएगा, इसकी थ्रेशोल्ड लिमिट क्या रहेगी? थ्रेशोल्ड लिमिट रहेगी अगर आपने जो कॉन्ट्रैक्ट दिया है वो थर्टी थाउजेंड रुपीज से ज्यादा का कॉन्ट्रैक्ट है, थर्टी थाउजेंड से या उससे कम है तब TDS डिडक्ट नहीं होगा, तब TDS डिडक्ट नहीं होगा। बट अगर वो कॉन्ट्रैक्ट थर्टी थाउजेंड रुपीज से ज्यादा का है, थ्रेशोल्ड लिमिट थर्टी थाउजेंड है, तब आप TDS डिडक्ट कीजिएगा वन या two which as the case में भी। और हाँ, कोविड इंपैक्ट की वजह से थ्री फोर्थ रखिएगा। क्लियर हो गई इतनी बातें भी? तो थर्टी थाउजेंड से ज्यादा के कॉन्ट्रैक्ट नहीं है तो TDS डिडक्ट नहीं होगा। सर एक्चुअली क्या है, हमारे पास ना छह कॉन्ट्रैक्ट्स दिए हमने किसी को। फॉर एग्जाम्पल हमने, पहले मुझे एक बात बताइएगा, पहले समझ लीजिएगा, ये एक्स लिमिटेड है, ठीक है, कंपनी है, इन्होंने कॉन्ट्रैक्ट दिया है मिस्टर सुमित को, सुमित कॉन्ट्रैक्टर है, सुमित कॉन्ट्रैक्टर है। इस केस में मान लेते हैं TDS थ्रेशोल्ड लिमिट से ज्यादा है, मान लेते हैं थर्टी थाउजेंड रुपीज ज्यादा है, कितना TDS का रेट लगेगा? सर इस केस में लगेगा वन परसेंट। क्यों? डिपेंड करता है कॉन्ट्रैक्टर कौन है, कॉन्ट्रैक्टर कौन है, तो इंडिविजुअल कॉन्ट्रैक्टर था सुमित, TDS का रेट लगेगा वन परसेंट, कोविड इंपैक्ट की वजह से वो हो जाएगा जीरो पॉइंट सेवन फाइव परसेंट, ठीक है। लेट से सुमित को हमने कॉन्ट्रैक्ट दिया during previous year twenty twenty one, let से बीस हजार का, कोई TDS नहीं डिडक्ट होगा। इसका काम हमें बहुत पसंद आया, ठीक है। हमने नेक्स्ट मंथ इनको हमने बीस हजार का कॉन्ट्रैक्ट एक और दे दिया, TDS डिडक्ट नहीं होगा क्योंकि थर्टी थाउजेंड की लिमिट है, ठीक है। और आपके हर कॉन्ट्रैक्ट कितने हो रहे हैं सर? थर्टी थाउजेंड से ज्यादा के जा नहीं रहे हैं। हमने इसको थर्ड कॉन्ट्रैक्ट दिया, इसका भी फॉर एग्जांपल ये हमने अप्रैल ट्वेंटी में इसको कॉन्ट्रैक्ट दिया था, अप्रैल ट्वेंटी में, बहुत अच्छा लगा काम, हमने नेक्स्ट मंथ भी एक कॉन्ट्रैक्ट दे दिया बीस हजार का। फिर हमने जून में भी एक इनको कॉन्ट्रैक्ट दे दिया पच्चीस हजार का, TDS डिडक्ट अभी भी नहीं होगा। फिर एग्जाम्पल फॉर एग्जाम्पल हमने जून में या जुलाई में कभी भी एक और दे दिया पच्चीस हजार का, TDS डिडक्ट अभी भी नहीं होगा, ठीक है, तीस हजार से ऊपर नहीं जा रहा है। लेट से आपने इनको सितंबर में एक कॉन्ट्रैक्ट दे दिया है लेट से ट्वेंटी एट थाउजेंड का, अब TDS डिडक्ट होगा। सर थर्टी थाउजेंड से ऊपर नहीं है, तो यहां पर वन नाइनटी फोर सी ए कहता है अगर आप सामने कॉन्ट्रैक्ट, सामने वाले को कॉन्ट्रैक्ट दिया है, अगर वो सिंगल कॉन्ट्रैक्ट है तो थर्टी थाउजेंड की लिमिट रखिएगा, बट अगर वो मल्टीपल कॉन्ट्रैक्ट्स हैं, अगर आप पूरे साल में दो तीन चार पांच बार कॉन्ट्रैक्ट दे देते हैं किसी को और उसका एग्रीगेट अमाउंट वन लाख से ऊपर चला जाता है, वन लाख से ऊपर चला जाता है, तो भी TDS डिडक्ट होगा, तो, तो भी TDS डिडक्ट होगा, क्योंकि अब यहाँ पे ट्वेंटी, यहाँ पे तो ट्वेंटी का कॉन्ट्रैक्ट था, सिंगल कॉन्ट्रैक्ट तीस हजार से ऊपर नहीं था। सेकंड तीस हजार से कम है, बट यहाँ पर भी एग्रीगेट वन लाख से ऊपर नहीं गया, यहाँ पर भी नहीं गया, यहाँ पर भी नहीं गया, बट यहाँ पर ऑलरेडी हमारा क्यूमुलेटिव देख लीजिए ट्वेंटी फोर्टी और 50 90,000 हो चुका था। अब यहाँ पर जब आपने कॉन्ट्रैक्ट दिया 28,000 का, अब 1 लाख की लिमिट एक्सीड कर गई है, तो भी TDS के प्रोविजंस लग जाते हैं। यानी कि सिंगल कॉन्ट्रैक्ट 30,000 याद रखिएगा, मल्टीपल कॉन्ट्रैक्ट्स हैं तो एग्रीगेट करिएगा, 1 लाख से ऊपर है तो TDS डिडक्ट होगा। और मैं आपको बता दूं कितना TDS डिडक्ट होगा जब आप ये पेमेंट कर रहे होंगे, पेमेंट या क्रेडिट विच एवर इज अर्लियर है यहाँ पर, तो जब सितंबर वाला अमाउंट का पेमेंट या क्रेडिट विच एवर इज अर्लियर करेंगे तो TDS डिडक्ट करेंगे। कितना सर? 1%। ठीक है, सितंबर वैसे 2020 है तो 0.75% लगा दीजिएगा, कोविड इंपैक्ट के वजह से ध्यान रखिएगा डेट्स भी। और किस अमाउंट के ऊपर सर वो 0.75% लगना किसके ऊपर? 28,000 के ऊपर नहीं, पूरे अमाउंट के ऊपर, जितना भी पुराना अमाउंट था। क्योंकि देखो इंटेंशन क्या है इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की, याद कर लीजिए मैंने शुरू में क्या बताया था, हम TDS क्यों पढ़ रहे हैं, क्योंकि इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ये चाहता है कि हमारे पास ट्रांसपेरेंसी रहे, हमें पता चले कि सामने वाले की इनकम कितनी हो रही है। अगर कम इनकम हो रही है, थ्रेशोल्ड लिमिट से ज्यादा की नहीं हो रही है फॉर एग्जांपल, तब तो कोई टेंशन नहीं है, बट आपका एग्रीगेट 1 लाख रुपीस से ऊपर चला गया है तो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को ये पता होना चाहिए कि आपको पुराने भी आपको कॉन्ट्रैक्ट्स मिले थे, सुमित आपको पुराने भी कॉन्ट्रैक्ट्स मिले थे, तो इन सबको ऐड कर लीजिएगा, क्योंकि इसके ऊपर भी TDS डिडक्ट नहीं हुआ था। अब आप इसकी नेक्स्ट वाली पेमेंट के ऊपर 28,000 के ऊपर TDS डिडक्ट करेंगे तो यहाँ पर सिर्फ 28 ही नहीं, इन सबको ऐड करने के बाद 1% या 0.75% एज द केस में भी यहाँ पे 0.75% होगा, तो पूरा अमाउंट के ऊपर TDS डिडक्ट करिएगा। ठीक है सर, बाद में हमने अक्टूबर में अगर इनको 40,000 का एक और कॉन्ट्रैक्ट दिया तब भी TDS डिडक्ट होगा। कितने अमाउंट के ऊपर सर पूरा करना पड़ेगा? नहीं, अब मत पूरा करिए, क्योंकि पुराने वाले अमाउंट पे तो ऑलरेडी TDS जा चुका है ना, तो सिर्फ 40,000 पर करिएगा, सिर्फ 40,000 के ऊपर। ठीक है, अगर आपका एक और क्वेश्चन आ जाए, सर हमने इनको नवंबर में कॉन्ट्रैक्ट दिया 10,000 का, ठीक है, पहले भी कॉन्ट्रैक्ट चल रहे थे तो नवंबर में 10,000 का था, क्या TDS डिडक्ट होगा? ऑब्वियसली होगा, क्योंकि ऑलरेडी इस साल TDS आपका डिडक्ट सितंबर के महीने में होना शुरू हो गया था। अब जो आप नेक्स्ट पेमेंट इसको सुमित को जितनी भी करेंगे TDS डिडक्ट होगा। ठीक है, क्लियर हो गया। ये बातें थी 194 सी में, तो 1%, 0.75% ये बातें पढ़ लीजिएगा। At the time of payment और credit whichever is earlier, 30,000 की लिमिट सिंगल कॉन्ट्रैक्ट की, 1 लाख की लिमिट एग्रीगेट की। यहाँ पर सेक्शन 197 यानी कि एओ से वाला रिलैक्सेशन है, बट 197 ए की रिलैक्सेशन नहीं है। 197 ए की यहाँ पर रिलैक्सेशन नहीं है। आप डिक्लेरेशन नहीं दे सकते, 15G 15H फॉर्म नहीं दे सकते। यहाँ पर अगर आपको कम रेट से TDS डिडक्ट करवाना है या TDS डिडक्ट नहीं करवाना है तो आपको एओ की परमिशन चाहिए। ठीक है, इंडिविजुअल एचयूएफ भी क्या पेमेंट जब करेंगे TDS डिडक्ट करेंगे? अगर सोर्स, अगर सोर्स एक इंडिविजुअल है, जो पैसा पे कर रहा है वो एक इंडिविजुअल या एचयूएफ है, तो TDS डिडक्ट तभी करेगा अगर उसका लास्ट ईयर का टर्नओवर 1 करोड़ या अगर उसका प्रोफेशन है तो 50 लाख रुपए से ऊपर था तो TDS डिडक्ट होगा। ठीक है, अच्छा एक और बात लिखी है, definition of work includes if the material is supplied by the customer और हिज रिलेटेड पर्सन। इसका मतलब क्या होता है जरा मैं समझा देता हूं। लेट्स से There is a person mister Abhishek, इनका कोई बिजनेस है, this is previous year 2021, ठीक है, और इनका जो लास्ट ईयर था उसका टर्नओवर भी प्रीवियस ईयर 1920 का टर्नओवर लेट से 5 करोड़ है। क्या बोलेंगे सर, एक ये ऐसे इंडिविजुअल हैं जिनका लास्ट ईयर का टर्नओवर 1 करोड़ बिजनेस है, प्रोफेशन 50 लाख है, एज द केस में भी उससे ज्यादा है, इनके ऊपर TDS के प्रोविजंस लगेंगे। अगर ये फॉर एग्जांपल किसी को पेमेंट करते हैं इंटरेस्ट वगैरह की, कॉन्ट्रैक्ट वगैरह देते हैं, तो TDS के प्रोविजंस इनके ऊपर लगने वाले हैं। पक्का सबको समझ में आ गया? लेट्स से जैसे कि मैं एग्जांपल अगर आपको देता हूँ, मिस्टर अभिषेक का ये बिजनेस है और ये अपने शहर में एडवर्टीजमेंट कराना चाहते हैं और ये किसी को कॉन्ट्रैक्ट दे देते हैं एडवर्टीजमेंट कराने के लिए, और ये एडवर्टीजमेंट एजेंसी जो है ये इनसे कहती है कि हम आपका एडवर्टीजमेंट कर देंगे और आपसे 2 लाख का चार्ज करेंगे। तो प्लीज मुझे बताइएगा अभिषेक जब इनको 2 लाख रुपीस पे करेंगे, ठीक है, पेमेंट या credit whichever is earlier, TDS के प्रोविजंस आएंगे because he has given them advertisement contract. 194C में TDS डिडक्ट होगा। किस रेट से होगा सर? इंडिविजुअल है 1%। इंडिविजुअल इनके ऊपर डिपेंड नहीं करता, किसके ऊपर डिपेंड करता है? कॉन्ट्रैक्टर कौन है, तो ये एडवर्टीजमेंट एजेंसी कौन है। तो लेट्स से अगर मैं ये बोल देता हूं कि एडवर्टीजमेंट एजेंसी है ये A B C private limited, मतलब एक कंपनी है, तो प्लीज बताइए TDS का रेट क्या आएगा? सर 2% आएगा अब तो, तो 2% के रेट से TDS डिडक्ट होगा। कोविड इंपैक्ट की वजह से आप 3/4 ले लीजिएगा, 1.5%। ठीक है, क्लियर हो गया इतनी बातें? अब समझिएगा, यानी कि मेरा कहने का ये मतलब है 194C का TDS डिडक्ट होता है अगर आप कोई भी you are getting your work done, ठीक है, आपको इस तरह का कॉन्ट्रैक्ट दे रहे हो। अब ये वर्क डन की डेफिनेशन में ना एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट बोली गई है। Let's say I give you an example, होते हैं ना कुछ बिजनेसेस अपना, अ, अपने एम्प्लॉइज को या अपने कस्टमर्स वगैरह को कुछ गिफ्ट्स देते रहते हैं, स्पेशली न्यू ईयर वगैरह पर, ठीक है, कैलेंडर्स दे दिए, डायरीज दे दिए, ऐसी चीजें होती हैं। तो लेट्स से मिस्टर, अ, अभिषेक का बिजनेस है और ये डायरीज डिस्ट्रीब्यूट करना चाहते हैं, इस साल नया साल आ रहा है फॉर एग्जांपल, और उसमें ये इन्हों-, इनको डायरीज डिस्ट्रीब्यूट करनी है। तो इन्होंने क्या किया, मिस्टर अभिषेक ने, इन्होंने किसी से कॉन्ट्रैक्ट किया कि आप मुझे डायरी सब सप्लाई कीजिए जिसपे हमारी कंपनी का लोगो वगैरह भी रहेगा। तो इन्होंने किसी को भी फॉर एग्जांपल मिस्टर जेड को से बोला कि हमें 2000 डायरीज परचेज करनी है, और इन्होंने कुछ रेट्स बताया कि इस रेट पर मैं डायरी सप्लाई करूंगा। तो प्लीज मुझे बताइए क्या 194C में मिस्टर अभिषेक अब इनको पे कर रहे हैं, 30,000 से ज्यादा ही अमाउंट है मान लेते हैं, तो क्या मिस्टर अभिषेक जब इनको पे कर रहे हैं तो क्या 194C का TDS डिडक्ट करेंगे? द आंसर इज नो, कोई TDS डिडक्ट नहीं होगा, बिकॉज यहां पर अभिषेक क्या कर रहे हैं, जेड क्या कर रहे हैं, this is purchase and sale transaction, ये तो परचेज और सेल ट्रांजैक्शन है। अभिषेक परचेज कर रहे हैं, मिस्टर जेड सेल कर रहे हैं, इसके ऊपर this is not under the definition of work. ये तो परचेज और सेल ट्रांजैक्शन है, इसके ऊपर प्लीज 194C मत लगाइएगा। इसके ऊपर क्वेश्चन आता है इसलिए मैं डिस्कस कर रहा हूँ ये बातें, तो इसके ऊपर आप 194C मत लगाइएगा। इतनी बात याद रहेगी आपको, परचेज और सेल के ट्रांजैक्शन के ऊपर 194C में TDS डिडक्ट नहीं होता। If you are getting your work done, उसके केस में TDS डिडक्ट होता है। तो अगर आप जेड से पूरी की पूरी डायरीज खरीद रहे हैं, उसके ऊपर I understand it's a customised diaries, आपकी कंपनी वगैरह का आपका उसका लोगो है उसके ऊपर, बट आपने पूरी की पूरी डायरी उससे परचेज करी है, this is pure purchase and sale transaction, इसके ऊपर TDS डिडक्ट नहीं होगा। हाँ, अगर मैं आपको कुछ ऐसा बता देता हूँ, फॉर एग्जाम्पल मैं थोड़ा सा सिनेरियो चेंज करता हूँ। मिस्टर अभिषेक क्या करते हैं, मिस्टर अभिषेक फॉर एग्जाम्पल काफी सारी डायरीज खरीदते हैं, कहीं से भी खरीदते हैं, लेट्स से डायरी फॉर एग्जाम्पल 100 रुपए की पर डायरी, इन्होंने 100 रुपए की पर डायरी खरीदी है और इसको जेड को बोला, जेड हम आपको डायरी सप्लाई करेंगे, हम आपको डायरी सप्लाई कर रहे हैं, ठीक है, आप इस पर सिर्फ प्रिंट करके दे दीजिएगा, हमारा लोगो प्रिंट करके दे दीजिएगा। जेड ने कहा ठीक है, मैं इसके for example thirty rupees charge करूंगा पर डायरी, मैं इसके ऊपर थर्टी रुपीज चार्ज करूंगा, आपका लोगो वगैरह डिजाइनिंग प्रिंटिंग वगैरह मैं करके दूंगा। अब प्लीज बताइए, इज it a purchase और सेल ट्रांजैक्शन? नहीं। Now we are getting a work done, we are getting the work done. Mister Abhishek ने यहां पर मटेरियल सप्लाई किया, अभिषेक ने मटेरियल सप्लाई किया, जेड ने इस मटेरियल के ऊपर कुछ अपनी प्रोसेसिंग करी, प्रिंटिंग वगैरह करी है और इनको दे दिया है, और थर्टी थाउजेंड से एज्यूम ज्यादा है और इसके ऊपर TDS डिडक्ट होगा, इसके ऊपर वन नाइनटी फोर सी आ जाएगा। ठीक है, दोनों में डिफरेंस समझ गए हैं। अगर ये सिंपल परचेज और सेल ट्रांजैक्शन होती है, अगर हम पूरा पूरा मटेरियल और डायरी वगैरह सब कुछ प्रिंट वगैरह प्रिंटेड डायरी जेड से पूरा का पूरा खरीदते, उसके केस में TDS नहीं आता। बट क्योंकि अभी हम यहाँ पर सिर्फ डायरी सप्लाई कर रहे हैं, ठीक है, डायरी सप्लाई कर रहे हैं और इससे सिर्फ प्रिंटिंग सर्विसेज ले रहे हैं, इसके ऊपर TDS आ जाएगा। जो प्रिंटिंग सर्विसेज है थर्टी रुपीज के हिसाब से उसके ऊपर TDS आ जाएगा। क्लियर हो गया इतनी बातें? अब देखो लोग ना इसको जानबूझ के इस ट्रांजेक्शन को कॉम्प्लेक्स करने की कोशिश करते हैं। अब मैं थोड़ा सा कंफ्यूज करूंगा, देखो आपको ट्रांजेक्शन यही वाली है, हमें सिर्फ प्रिंटिंग ही करानी थी। अब देखो लोगों ने ना इस ट्रांजेक्शन को कॉम्प्लेक्स करने की कोशिश करी। अभिषेक ने क्या किया, अभिषेक ने कहीं से भी सौ रुपए की डायरी खरीदी होगी, इसने क्या कहा, इसको यह पता है कि परचेज और सेल के ट्रांजैक्शन के ऊपर TDS नहीं लगता, तो इन्होंने ये, इन्होंने इस ट्रांजैक्शन को ना इस तरीके से दिखाया कि जैसे मैंने परचेज और सेल के ट्रांजैक्शन एंटर करी और TDS ना लगे इसके ऊपर। अब लोग क्या करते हैं, अभिषेक ने क्या किया, अभिषेक ने कहा, को पता था कि मुझे सिर्फ अपनी डायरी को प्रिंट कराना है, इन्होंने क्या करा, जेड को बोला जेड आप हमसे डायरी खरीदो, ठीक है, जेड आप हमसे डायरी खरीदो। जेड ने कहा अच्छा, और जेड से कहा कि हम आपसे डायरी वापस रीपर्चेस कर लेंगे प्रिंटेड वाली। इससे क्या होगा, जेड जब डायरी खरीदेगा तो इसके यहां से सौ रुपए जाएंगे। फॉर एग्जाम्पल इसने कहा कि सौ रुपए में आप, मैं आप हमसे डायरी खरीद लो।
और फिर उसको प्रिंट करके हमें वापस बेच देना वन थर्टी रुपीज में, और हम आपको वन थर्टी रुपीज देंगे, ठीक है। जेड के पास अब वन थर्टी आ जाएंगे, मतलब कुल मिला के ना इसको प्रिंटिंग के ही पैसे मिलेंगे थर्टी रुपीज, ठीक है। और जेड को बोला गया आप हमसे डायरी खरीद ली, खरीद लीजिए, मतलब जेड अपने ही कस्टमर से, अपने ही कस्टमर से मटेरियल ले रहा है, उसी के ऊपर प्रोसेस करके वापस उसी को बेच रहा है। तो इनकम टैक्स ने कहा नहीं, ऐसी ट्रांजैक्शन ये परचेज और सेल की ट्रांजैक्शन नहीं है। अभिषेक का कहना है नहीं सर मैंने तो परचेज करा है। हम इनकम टैक्स डिपार्टमेंट पूछेगा ये उसने मटेरियल खरीदा कहां से था जेड ने, वो तो सर मुझसे ही खरीदा था। हम बोलेंगे नहीं, this is not a purchase and sale transaction, actually ये ट्रांजैक्शन वर्क डन की है, इसके ऊपर TDS आएगा, वन नाइंटी फोर सी TDS इसके ऊपर आएगा। सब लोग समझ गए हैं? यानी कि मेरे कहने का मतलब है अगर ये जो जॉब वर्कर है, अगर ये अपना ही मटेरियल खरीदता है कहीं से, थर्ड पर्सन से ही, उसके ऊपर प्रोसेस करता है, फिर आपको बेचता है, तब तो मैं इसको परचेज सेल ट्रांजैक्शन बोल सकता हूं। बट अगर आप इसको मटेरियल सप्लाई करते हैं, ये सिर्फ आपके ऊपर वर्क डन करके देता है, तो TDS आएगा, दिस इज वर्क डन. या फिर आप अगर इसको ऐसा भी दिखा रहे हैं कि आपसे ही खरीदा फिर वापस आप ही को बेचा, नहीं सर ये भी वर्क डन की डेफिनेशन में आएगा, ये खरीदने बेचने की ट्रांजैक्शन नहीं है, ये वर्क डन वाली ट्रांजैक्शन ही है, ठीक है। और यहां पे ये भी इंक्लूड कर दिया गया। अब अभिषेक को पता चल गया कि अगर मैं इसको मटेरियल बेचूंगा ना तो TDS तो आने वाला है, ठीक है, क्योंकि मैं ही इससे खरीदूंगा। इसने अभिषेक ने क्या करा, एक और एंटिटी बना दी, कोई भी अपना रिलेटेड पर्सन को बोला कि एक काम करो आप इसको बेचो, जिससे कि ये ऐसा लगे कि ये परचेज और सेल ट्रांजैक्शन है। तो इनकम टैक्स ने यहां पर ये प्रोविजन डाल दिए कि वर्क इंक्लूड्स का मतलब ये होता है कि अगर आप मटेरियल कस्टमर से लेते हो या कस्टमर के रिलेटेड पर्सन से लेते हो, इसके ऊपर भी हम ये मानेंगे this is also under the definition of work, ये भी वर्क डन ही आएगा। अगर जेड कहीं और से, स्ट्रेंजर से, थर्ड पार्टी से सामान वगैरह खरीदता है और सारी चीजें इसको बेचता है, तब तो हम इसको सेल परचेज मानेंगे। बट अगर आप अपने कस्टमर से मटेरियल खरीदते हो या अपने कस्टमर के किसी रिलेटेड पर्सन से खरीदते हो, दोनों ही ट्रांजैक्शन पर TDS आएगा, ठीक है। तो अभी इतनी ही डिस्कस कर पाऊंगा मैं। Definition of work includes if material is supplied by the customer or his related person. I understand ये chart revision है, बट मैं अगर बहुत ज्यादा जल्दी चलूंगा तो उसका बहुत फायदा नहीं होता। देखिए अगर मैं आपको एक्सट्रीम समरी रिवीजन कराने लगूं, जहां पे मैं सिर्फ आपको सेक्शन सेक्शन बताऊं जो मुझे मुश्किल से सिर्फ आधा घंटा लगेगा, मैं पूरे सेक्शन TDS के बता पाऊंगा, बट उसमें I tell you कि मेरा आधा घंटा भी वेस्ट होगा और आपका भी टाइम पूरा वेस्ट होगा, क्योंकि उसका कोई फायदा नहीं होगा अगर मैं बिल्कुल एक्सट्रीम रिविजन करा दूं। तो अगर हम रिविजन भी कर रहे हैं, हाँ लास्ट, लास्ट राउंड रिवीजन में लूंगा जहां पर मैं आपको प्रैक्टिकल क्वेश्चंस के साथ डिस्कस करूंगा, वहां पे मैं ज्यादा नहीं समझाऊंगा। बट इस केस में chart revision में एक्चुअली आप लोगों को थोड़ा थोड़ा तो आइडिया आना चाहिए। बट I believe अगर आपको पहले से सेक्शंस आते हैं तो आपको अच्छे रिवाइज भी हो रहे होंगे, ठीक है।
ओके, चलिए दूसरे सेक्शंस पे आते हैं। अब थोड़ा सा जल्दी कर लेंगे क्योंकि अब तो सेक्शंस हमारे छोटे छोटे सेक्शंस बचे हैं और अब आप मेन चीजें समझ भी गए हैं। नेक्स्ट सेक्शन है 194D। इनफैक्ट 194D, 194G और 194H काफी सिमिलर सेक्शंस हैं। 194D होता है इंश्योरेंस कमीशन का। फॉर एग्जाम्पल जो इंश्योरेंस एजेंट्स होते हैं, जैसे एलआईसी है, ठीक है, एलआईसी के इंश-, अपने इंश्योरेंस एजेंट्स को पैसे पे करती है, तो इंश्योरेंस एजेंट्स की इनकम हो रही है, ठीक है, because they are getting commission. कौन सी कमीशन? Insurance commission. तो जब इंश्योरेंस कंपनी उनको, अ, कमीशन के पैसे पे करती है और वो पूरे साल में 15,000 से ज्यादा है तो TDS डिडक्ट होता है 5% के हिसाब से। TDS रेट रहेगा 5%, कोविड इंपैक्ट की वजह से 3.75%। स्पेसिफिकली किस में आएगा ये? जब भी इंश्योरेंस कंपनी से हमें इंश्योरेंस मिल रही है। हम कौन है? For example insurance agents. Payment to resident, ठीक है, इंश्योरेंस एजेंट को पेमेंट हो रही है 15,000 से ज्यादा की अगर हमें अमाउंट है तो TDS डिडक्ट हो-, होगा at the time of payment और credit whichever is earlier. Section 197 allowed है। मतलब अगर एजेंट को लगता है कि अरे फॉर एग्जांपल एजेंट को 1 लाख रुपए मिल रहे हैं, तो इंश्योरेंस कंपनी क्या बोलेगी, हम आपको 5% या 3.75% उस 1 लाख के ऊपर TDS डिडक्ट कर रहे हैं। बट एजेंट का कहना है सर मेरी तो कोई इनकम ही नहीं है, मेरे ऊपर TDS डिडक्ट नहीं होना चाहिए, तो हम उसको बोलेंगे एक काम करिए आप एओ से जाके परमिशन ले आइए, तो इंश्योरेंस कंपनी उस केस में TDS डिडक्ट नहीं करेगी। ये बात आप जानते हैं। 194 डी होता है इंश्योरेंस कमीशन का, बिल्कुल सेम आप पढ़ सकते हैं। जो लॉटरी एजेंट्स होते हैं, जो लॉटरी कंपनीज इनको कमीशन देती है, उसके ऊपर भी सेम प्रोविजंस लगेंगे। सेक्शन है 194G, ठीक है, सेम सिमिलर प्रोविजन है, 15,000 लिमिट रहेगी, 5% ये कोविड इंपैक्ट की वजह से 3.75% सेम रहेगा, 197 अलाउड है, ठीक है, सिमिलर सेक्शन। बट ये, ये है इंश्योरेंस कमीशन का, ये है लॉटरी कमीशन का। ज्यादा इंपॉर्टेंट इसमें होता है 194H। 194H important होता है, ये होता है अदर कमीशन का। फॉर एग्जाम्पल ना तो ये मेरी लॉटरी कमीशन है, ना ये मेरी फॉर एग्जाम्पल इंश्योरेंस कमीशन है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं किसी का सेलिंग एजेंट हूं, ठीक है, मैं उसकी सेल्स वगैरह कराता हूं और मुझे कमीशन देता है या ब्रोकरेज देता है, तो 194H में TDS डिडक्ट होता है। यहां पर भी 5%, 3.75% कोविड की वजह से 15,000 रहेगा। तो तीनों में सेम प्रोविजंस है, ठीक है। 194DA होता है लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी। अगर हमें लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी के पैसे मिलते हैं, ठीक है, जनरली तो आप लोग जानते हैं, अब इसके बारे में ना थोड़ा-थोड़ा आपको अगर डिडक्शंस का चैप्टर आता है तो अच्छे समझ में आ जाएगा। आपको पता है जब लाइफ इंश्योरेंस हमें के पैसे मिलते हैं, लाइफ इंश्योरेंस हमारी, अ, मैच्योर होती है और उसके पैसे मिलते हैं, तो दैट इज जनरली एग्जेम्प्ट, वो एग्जेम्प्ट होते हैं, लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी के पैसे एग्जेम्प्ट होते हैं। अगर आपके वो लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी के पैसे एग्जेम्प्ट हैं तो उसके ऊपर कितना TDS लाइफ इंश्योरेंस कंपनी देगी? The answer is no. Sir जो चीज एग्जेम्प्ट है उसके ऊपर TDS क्यों डिडक्ट होगा? देख लीजिएगा जल्दी, जरा जल्दी से। फॉर एग्जाम्पल मेरी एक पॉलिसी है लाइफ इंश्योरेंस, एलआईसी कोई पॉलिसी है, तो इंश्योरेंस कंपनी ने मुझे मैच्योरिटी पर पैसे दिए, लेट से वो मेरी पॉलिसी मैच्योर हुई और मुझे सेवन लाख रुपीस मिले, और मैं आपको बता दूं जो मैच्योरिटी पर पैसे मिलते हैं एलआईसी में दैट इज एग्जेम्प्ट, वो एग्जेम्प्ट होते हैं। एग्जेम्प्ट मतलब एग्जेम्प्ट फ्रॉम टैक्स, उसके ऊपर टैक्स जाना ही नहीं है। तो इंश्योरेंस कंपनी कितना TDS डिडक्ट करेगी? द आंसर इज नो। ये बहुत बात अच्छे से समझ लीजिए, जो इनकम आपके एग्जेम्प्ट है उसके ऊपर TDS डिडक्ट तो हो ही नहीं सकता ना, TDS उसके ऊपर डिडक्ट होता है जो आपकी इनकम टैक्सेबल है। ऐसी इनकम के ऊपर मुझे सेवन लाख, एट लाख, नाइन लाख रुपीस कुछ भी अमाउंट मिला है और वो एग्जेम्प्ट है, उसके ऊपर TDS डिडक्ट नहीं होगा, ठीक है। तो एलआईसी मैच्योरिटी जब होती है तो TDS डिडक्ट नहीं होना चाहिए क्योंकि ये इनकम एग्जेम्प्ट होती है। बट वी ऑल्सो नो, ठीक है, अगर आपको थोड़ा डिडक्शन वाला चैप्टर आता है तो आपको पता है कि एक पॉलिसी होती है सर जिसका इंश्योरेंस प्रीमियम, जो एनुअल प्रीमियम है उसके सम एश्योर्ड से ट्वेंटी परसेंट से ज्यादा है। अगर ये पॉलिसी वन फोर टू थाउजेंड ट्वेल्व या उससे पहले की है या उसके बाद की है तो हम लेते हैं टेन परसेंट। थोड़ा थोड़ा याद आता है आपको, उसकी डिटेल अभी मैं यहाँ पर नहीं करा पाऊंगा, ठीक है, वरना बहुत ज्यादा चीजें मुझे पता नहीं पड़ेंगी। फॉर, फॉर एग्जाम्पल मैंने, मेरे, मैं टेन परसेंट वाला केस लेता हूँ, आई बिलीव ये ट्वेंटी और टेन परसेंट वाला तो आपको याद आ गया होगा। लेट से सम एश्योर्ड था, मेरे पास कोई पॉलिसी थी, ऐसा समझ, मैं आपको ऐसा समझा देता हूं, मेरे पास एक पॉलिसी थी, उसका जो सम एश्योर्ड था फॉर एग्जाम्पल वो था टेन लाख रुपीस का, वो टेन लाख रुपीस का सम एश्योर्ड था। और इसकी जो एनुअल प्रीमियम जाती है, जो एनुअल प्रीमियम जाती है इसकी, लेट से वो जाती है वन पॉइंट थ्री लाख रुपीस की। इसकी एनुअल प्रीमियम जो थी वो वन पॉइंट थ्री लाख की थी। और ये मेरी पॉलिसी कितनी पुरानी थी, ज्यादा पुरानी नहीं थी। लेट से ये पॉलिसी मैंने ली थी वन सेवन टू थाउजेंड सिक्सटीन में मैंने पॉलिसी ली थी। अब आपको थोड़ा थोड़ा याद आता होगा कि जो वन फोर टू थाउजेंड ट्वेल्व और उसके बाद की पॉलिसीज होती हैं वो टेन परसेंट से ज्यादा उसका एनुअल प्रीमियम नहीं होना चाहिए, पूरे साल का जो प्रीमियम है वो टेन परसेंट ज्यादा नहीं होना चाहिए, क्योंकि हमें पता था हम एटीसी में भी पढ़ते थे, फिर वो हम उतना अलाउ नहीं करते थे। मैं आपको बता देता हूं कि अगर आपको ऐसी पॉलिसी का पैसा जब मैच्योर होता है, अगर ये वन फोर टू थाउजेंड ट्वेल्व से पुरानी थी तो ट्वेंटी परसेंट लेते हैं, ठीक है, उसके बाद की तो टेन परसेंट लेते हैं, जो फिजिकली हैंडीकैप्ड होते थे उसके लिए फिफ्टीन परसेंट लेते थे। अगर आपका प्रीमियम, मान लेते हैं वो टेन परसेंट वाला केस ले लेता हूं, अगर आपका प्रीमियम सम एश्योर्ड से टेन परसेंट से ज्यादा है, अगर ये ऐसी पॉलिसी है, अगर आपको ऐसी पॉलिसी का पैसा मिलता है तो ये टैक्सेबल होता है, तो ये टैक्सेबल होता है। बट फॉर एग्जाम्पल, मैं इससे पहले मैंने एग्जाम्पल लिया था कि मुझे मैच्योरिटी पर सेवन लाख रुपीस मिले किसी भी पॉलिसी से, और लेट से उसके जो एनुअल प्रीमियम थी, जो पूरे साल की प्रीमियम जाती थी, लेट से वो सिर्फ 40,000 रुपीज थी। अब प्लीज बताइए 40,000 का मतलब कितना हुआ, 7 लाख का 10% 70,000 होता है, उससे भी कम थी। तो अगर हमारी पॉलिसी वैसी थी जो 20, 15 या 10, मतलब जो भी हमारा प्रिस्क्राइब्ड परसेंटेज का रेट होता है, डिपेंड करता है वो डेट्स के ऊपर, तो अगर वो उस रेट से ज्यादा का मैं प्रीमियम ज्यादा देता नहीं था, 10% लेट से रेट था, तो ज्यादा उससे ज्यादा प्रीमियम नहीं था, तो ऐसी पॉलिसी एग्जेम्प्ट होती है। बट ऐसी पॉलिसीज जिसका प्रीमियम हाई होता है, 10, 20, 15 एज द केस में भी, मान लेते हैं 10% वाला ले रहा हूं मैं, अगर इसका प्रीमियम ज्यादा था, देखो 10 लाख का 10% कितना होता है, 1 लाख, आपका प्रीमियम पूरे साल का कितना बना था, 1 लाख से ज्यादा, तो ऐसी पॉलिसी जब मैच्योरिटी में मिलती है तो ये टैक्सेबल होती है, ठीक है, ये टैक्सेबल होती है। और अगर ये टैक्सेबल है तो इसके ऊपर भी TDS डिडक्ट होता है, इसके ऊपर भी TDS डिडक्ट होगा। क्लियर हो गया? तो मुझे यहां पर 194 डी ए बताना है कि लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी भी जब आपको प्रीमियम, जो आपका पॉलिसी का पैसा मैच्योर होता है तो उस केस में भी TDS डिडक्ट करते हैं। पर प्लीज ध्यान रखिएगा ये उसी पॉलिसी पर TDS डिडक्ट करेगी जो आपके लिए टैक्सेबल है। अगर वो आपके लिए एग्जेम्प्ट है तो TDS डिडक्ट नहीं होता है, ठीक है। एक बात ये समझ में आ गई। दूसरी बात, TDS का रेट क्या रहेगा? TDS का रेट रहेगा 5% या 3.75% of the income portion, of the income portion. ये बात बिल्कुल समझिएगा, इनकम पोर्शन का मतलब क्या होता है? इनकम पोर्शन का मतलब होता है जितना भी आपको मैच्योरिटी पर पैसा मिला माइनस जितनी आपने इस पॉलिसी की प्रीमियम पे करी थी, premium paid of this policy, ठीक है, ये जो आपकी इनकम होती है उसके ऊपर हम 5% कोविड इंपैक्ट की वजह से 3.75% डिडक्ट करेंगे, ठीक है। इनकम पोर्शन सब लोग समझ गए। फॉर एग्जांपल आपको मैच्योरिटी पर पैसा मिला 10 लाख और आपने इसके ऊपर जितने पूरी लाइफ में प्रीमियम पे करी है फॉर एग्जांपल 6 लाख रुपीस की, तो इनकम पोर्शन कितना हुआ 4 लाख। तो 4 लाख का 5 या 3.75 मई 14 मई से लेकर 31 मार्च के बीच में मिल रहा है, तो इसके ऊपर 3.75%। दूसरी बात याद रखिएगा, लिमिट है 1 लाख रुपीस की। अगर आपको 1 लाख रुपीस से ज्यादा पैसे मिल रहे हैं तभी TDS डिडक्ट होगा, अगर आपको 1 लाख रुपीस से ज्यादा अमाउंट नहीं मिल रहा है तो TDS डिडक्ट नहीं होगा। ये 1 लाख रुपीस का लेना है जो मैच्योरिटी पर पैसा, ये 1 लाख रुपीस इनकम नहीं है, ये 1 लाख रुपीस है जो मैच्योरिटी पर पैसा मिला। अगर वो 1 लाख रुपीस से ज्यादा का था तभी TDS आएगा, 1 लाख रुपीस से ज्यादा का नहीं था TDS डिडक्ट नहीं होगा, ठीक है। नेक्स्ट सेक्शन है 194E। 194E specifically non resident sports person के लिए बना है। फॉर एग्जांपल क्रिस गेल आता है, वेस्ट इंडीज वाला बंदा, ठीक है, क्रिस गेल आता है, या फिर कोई भी अपनी, जैसे इंडिया में बीसीसीआई है, ठीक है, ऐसी आ, क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया है ऑस्ट्रेलिया में, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड है पाकिस्तान में। तो फॉर एग्जांपल अगर कोई भी स्पोर्ट्स पर्सन, ठीक है, क्रिकेटर है, फुटबॉल फुटबॉलर है, ठीक है, हॉकी प्लेयर है, कोई भी, ठीक है, कोई भी व्यक्ति अगर बाहर से इंडिया आता है और वो इंडिया में जो पैसे अर्न करता है, ठीक है, स्पोर्ट्स पर्सन है या फिर जैसे मैंने बताया क्रिकेट एसोसिएशन है कोई, जैसे कि क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया है या पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड है, वो लोग अपने प्लेयर्स को अपनी टीम को लेकर आते हैं और उनको हम पैसे देते हैं, तो उसके ऊपर भी TDS डिडक्ट होगा 20%, उसके ऊपर 20% TDS डिडक्ट होगा और इंक्लूडिंग सेस होगा, क्योंकि आप नॉन रेसिडेंट को आप पे कर रहे हैं, इंक्लूडिंग सेस होगा। और यहाँ पर 194 ई में स्पोर्ट्स पर्सन भी आते हैं, स्पोर्ट्स एसोसिएशन भी आते हैं और साथ-साथ में नॉन रेसिडेंट एंटरटेनर्स भी आते हैं। एंटरटेनर मतलब फॉर एग्जांपल रिकी मार्टिन आता है या फिर ब्रिटनी स्पेयर्स आती है या फिर, अ, जस्टिन बीबर आता है, उस केस में भी TDS डिडक्ट होगा, ठीक है, 20% प्लस सेस, इसलिए 20.8 लिखा है मैंने। कोविड की वजह से कोई रिलैक्सेशन नहीं है, 20.8 ही रहेगा यहाँ पर। ये था 194 ई, ठीक है, not so important but still हो सकता है आ जाए एग्जाम में, मैं, मुझे लगता है कि इतना इंपॉर्टेंट नहीं है ये एग्जाम के लिए अभी। 194 डबल ई, ठीक है, 194 double E again not again very important section, but बिल्कुल इंटरेस्ट जैसा है। अगर आपको नेशनल सेविंग स्कीम में आप पैसे डिपॉजिट करते हैं, specifically for NSS, national saving scheme में पैसे डिपॉजिट है और आपको वहां से इंटरेस्ट मिलता है, तो आपका TDS डिडक्ट होगा 10%, कोविड इंपैक्ट की वजह से 7.5%, थ्रेशोल्ड लिमिट 2500 की रहेगी। तो ये this is easy. 194 I important section है, 194 आई इंपॉर्टेंट है, मार्क कर लीजिएगा, दिस इज इंपॉर्टेंट। अब 194 आई में क्या होता है कि अगर फॉर एग्जांपल आप एक रेंट पे कर रहे हैं, it's, it's your business rent, let's say there is a company X limited, X limited ने एक प्रीमाइसेस रेंट पर लिया है, ये प्रीमाइसेस था फॉर एग्जांपल मिस्टर ए का, ठीक है, mister A is the owner, और X limited pays rent of, let's say मैं एज्यूम कर लेता हूँ थर्टी थाउजेंड रुपीज पर मंथ का ये रेंट पे कर रहे हैं, थर्टी थाउजेंड टू ट्वेल्व पूरे साल में थ्री लाख सिक्सटी थाउजेंड रुपीज ये पे कर रहे हैं। तो this company when they will pay rent to the person who is the owner of that building, land, कुछ भी हो सकता है ये, तो उस केस में 194 आई कहता है कि TDS डिडक्ट होगा, TDS डिडक्ट होगा। थ्रेशोल्ड लिमिट यहां पर है 2,40,000 की, आपको थ्रेशोल्ड लिमिट याद करनी होगी 2,40,000 रुपीज, जैसे कि मैंने यहां पर 30,000 पर मंथ था, टोटल पूरे साल में हो जाता है 3,60,000, TDS डिडक्ट होगा। TDS का रेट क्या रहेगा, 10%, कोविड इंपैक्ट की वजह से 7.5% हो जाएगा, ठीक है। पर ध्यान दीजिएगा 194 आई होता है, 194 आई इन केस आप रेंट पे कर रहे हो। अब रेंट से समझ में आता है कि आपने कोई लैंड या बिल्डिंग रेंट पर ली है, उसका भी TDS हो सकता है। अगर आपने कोई फर्नीचर वगैरह रेंट पर लिया है, उसका भी TDS 194 आई में TDS डिडक्ट होगा। अगर आपने प्लांट एंड मशीनरी का रेंट पे कर रहे हो, अगेन 194 आई में ही TDS आएगा। बट 194 आई का TDS का रेट 10% होगा, कोविड इंपैक्ट की वजह से 7.5% हो जाएगा। बट प्लांट एंड मशीनरी के केस में the TDS rate would be 2%। Covid impact की वजह से 1.5 हो जाएगा। प्लीज प्लांट मशीनरी याद रखिएगा, 2% है, बाकी के लिए 10% है। ये इसके जनरल रेट है, कोविड की वजह से 3/4 हो गए हैं रेट। थ्रेशोल्ड लिमिट रहेगी 2,40,000 रुपीज की। तो लिखा हुआ है 194 I TDS, rate of TDS 10% या 7.5%, बट अगर प्लांट मशीनरी का है तो 2%, फर्नीचर के लिए 10 रहेगा, 10 और 7.5% की कैटेगरी में। यहाँ पर सिर्फ प्लांट मशीनरी लिखा है हुआ है। अगर आप रेंट पे कर रहे हैं किसी भी रेसिडेंट को, अगर नॉन रेसिडेंट को पे कर रहे हैं प्लीज ये सेक्शन मत लगाइएगा, we have another section. At the time of payment of credit whichever is earlier, 2,40,000 की लिमिट है, 197 और 197 है, आप लोग जानते हैं दोनों ही यहाँ पर रिलैक्सेशन अलाउड होती है। क्या इंडिविजुअल और एचयूएफ भी रेंट पे कर सकते हैं? हाँ, अगर उनका बिजनेस रिलेटेड रेंट है तो, अ, TDS डिडक्ट कर सकते हैं। अगर उनका लास्ट ईयर का टर्नओवर बिजनेस है तो 1 करोड़, और अगर प्रोफेशन है तो 50 लाख रुपीस से ज़्यादा का है तो TDS डिडक्ट कर सकते हैं। प्लीज़ याद रखिएगा टर्नओवर हमें लास्ट ईयर का देखना है, ठीक है, जिस प्रीवियस ईयर में TDS डिडक्ट कर रहे हो उससे पिछला साल, ठीक है। अब एक और सेक्शन है, अब मैं 194 ए पर आने से पहले 194 बी करा देता हूं पहले, ये भी रेंट का ही होता है। 194 मैंने कहा था ना कि कुछ चीजें ऐसी हैं जब पर्सनल चीजों के ऊपर भी TDS डिडक्ट हो सकता है। तो यहां पर आता है कि अगर आप एक इंडिविजुअल हैं या एचयूएफ हैं, ठीक है, लेट्स से फॉर एग्जांपल आप अपने बिजनेस का ही रेंट पे कर रहे हैं, बिजनेस का रेंट पे कर रहे हैं, बट सर कि अगर बिजनेस का रेंट पे कर रहे हैं, मान लेते हैं 2,40,000 रुपीज से ज्यादा का ही पे कर रहे हैं फॉर एग्जाम्पल, तो क्या 194 आई में TDS डिडक्ट करेंगे? हाँ सर, फिर तो 194 आई लग जाएगा। डिपेंड करता है कि आपका लास्ट ईयर का टर्नओवर कितना था, क्योंकि इंडिविजुअल एचयूएफ के लिए तो डिपेंड करता है ना लास्ट ईयर का टर्नओवर। लेट्स से इनका लास्ट ईयर का टर्नओवर, फॉर एग्जांपल इनका बिजनेस है, प्रोफेशन था, इनका लास्ट ईयर का टर्नओवर सिर्फ 20 लाख है, 25 लाख है, 30 लाख है, मतलब 50 लाख या 1 करोड़ की वैल्यू से ऊपर नहीं है, तो इसका मतलब he is not covered under 194 I. 194 I में तो ये TDS डिडक्ट नहीं कर सकते। या फिर मैं एज्यूम कर लेता हूँ कि ये हमारा पर्सनल रेंट है, या मान लेते हैं कि हम अपना पर्सनल कोई जगह हमने रेंट पर लिए उसका रेंट पे कर रहे हैं, तो भी तो फिर तो TDS बिल्कुल भी नहीं आएगा, क्योंकि पर्सनल चीजों के ऊपर TDS नहीं आता जनरली, जनरली। तो we have another section 194 I B, ठीक है, मैं 194 आई बी पहले डिस्कस कर लेता हूँ। ये भी रेंट का सेक्शन है, बट ये सिर्फ इंडिविजुअल और एचयूएफ के लिए लगेगा। अगर आप, पहली चीज, अगर आप 194 आई में नहीं आते, अगर आप 194 आई में नहीं आते तो आप आई बी में आ सकते हैं, आप TDS डिडक्ट कर सकते हैं। बट अगर आप जो रेंट पे कर रहे हैं वो रेंट 50,000 रुपीज पर मंथ से ज्यादा का है, ठीक है, 50,000 पर मंथ, ठीक है, पार्ट ऑफ द मंथ का रेंट पे कर रहे हैं, पूरे महीने का कर रहे हैं, और अगर वो 50,000 रुपीज से ज्यादा का है, क्योंकि यहाँ पर इनकम टैक्स डिपार्टमेंट चाहता है कि जिसको रेंट मिल रहा है, देखो उसको अच्छा खासा रेंट मिल रहा है, 50,000 रुपये पर मंथ, ठीक है, या उससे ज्यादा का उसको रेंट मिल रहा है, तो हम चाहते हैं कि उसकी भी ट्रांजेक्शन रिपोर्ट हो। तो यहाँ पर 194 आई बी ने बोल दिया कि आप TDS डिडक्ट करिएगा, TDS डिडक्ट करिएगा। थ्रेशोल्ड लिमिट क्या रहेगी? अगर आपका जो पर मंथ का रेंट है वो 50,000 रुपीज से ज़्यादा का है, फिफ्टी थाउजेंड रुपीज से ज़्यादा का है, लिखा हुआ है। TDS का रेट फाइव परसेंट रहेगा, कोविड इंपैक्ट की वजह से थ्री पॉइंट सेवन फाइव परसेंट हो जाता है। थ्री पॉइंट सेवन फाइव तो अपने आप ही हो जाएगा ना, मेनली आप फाइव, फाइव जो जनरल रेट है वही याद कीजिएगा, कोविड इंपैक्ट की वजह से उसको, अ, थ्री फोर्थ कर दीजिएगा। Rent paid to resident, payment by individual H U F whose turnover is less than one crore या फिफ्टी लाख, जिनका टर्नओवर जो मतलब एक तरीके से मैं कह सकता हूँ जो लोग वन नाइनटी फोर आई में नहीं आते। इनफैक्ट वन नाइनटी फोर आई बी में पर्सनल रेंट भी आता है, अगर आप पर्सनल रेंट पे कर रहे हैं तो भी TDS यहाँ पर आ जाएगा। लिमिट है रेंट की पचास हजार से ज्यादा का, अगर आप TDS, अ, अमाउंट पे कर रहे हैं रेंट का तो अब TDS डिडक्ट करिएगा। पचास हजार से कम कर रहे हैं तो TDS डिडक्ट मत करिएगा। और TDS डिडक्ट कब करना है, जैसे ये प्रीवियस ईयर चल रहा है आपको हर महीने TDS डिडक्ट नहीं करना है, जो भी इस पर्टिकुलर ईयर का जो लास्ट मंथ होगा तब TDS डिडक्ट करिएगा। दोबारा से रिपीट कर रहा हूं, फॉर एग्जाम्पल आपका ये प्रीवियस ईयर था ट्वेंटी ट्वेंटी वन, आपने पूरे महीने रेंट पर, अ, रेंट दिया, फॉर एग्जाम्पल पूरे साल रेंट दिया, तो मार्च में, मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी वन में TDS डिडक्ट करिएगा। कितना TDS डिडक्ट करिएगा, जितना भी वो रेंट है उसका फाइव परसेंट, ठीक है, या three point seven five percent as the case में भी, यहाँ पे थ्री पॉइंट सेवन फाइव परसेंट आएगा, ठीक है। उस जितना भी आपने पूरे साल में, सिर्फ लास्ट मंथ के रेंट का या पूरे साल के रेंट का, पूरे साल के रेंट का आप थ्री पॉइंट सेवन फाइव या फाइव परसेंट एज द केस में, में भी डिडक्ट कीजिएगा, बट मंथ ऑफ मार्च में, ठीक है। बट अगर आपका फॉर एग्जाम्पल फाइव परसेंट या थ्री पॉइंट सेवन फाइव परसेंट जो भी करके फॉर एग्जाम्पल मार्च के रेंट से भी ज्यादा आ, आ गया अमाउंट, कि आपको जो TDS डिडक्ट करना है वो मार्च के मंथ के रेंट से भी ज्यादा TDS डिडक्ट करना है, तो फिर ये लिमिटेड रहेगा मार्च के मंथ का रेंट, ठीक है। दोबारा रिपीट कर रहा हूँ, TDS कितना डिडक्ट करेंगे, TDS डिडक्ट करेंगे फाइव और थ्री पॉइंट सेवन फाइव परसेंट तो आप समझ गए होंगे। और जो भी आपके लास्ट मंथ का रेंट है, जो भी आपके लास्ट मंथ का रेंट है इस साल का, जो भी लास्ट मंथ है उसका रेंट कितना है और फाइव परसेंट कितना है, विच एवर इज, एक तरीके से मैं कह सकता हूँ विच एवर इज लोअर, इतना TDS डिडक्ट करना है आपको सिर्फ आखिरी महीने में। फॉर एग्जाम्पल आपने पहले ही वो, अ, प्रॉपर्टी छोड़ दी, मान लेते हैं आपने सिर्फ रेंट पे किया नवंबर ट्वेंटी का, नवंबर ट्वेंटी, दिसंबर ट्वेंटी और जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी वन का, तीन महीने का ही आपने रेंट पे करा। हर महीने का जो रेंट था वो पचास हजार से ज्यादा का था, तो कौन से मंथ में TDS डिडक्ट करिएगा, लास्ट मंथ में, मतलब जनवरी में, ठीक है, जनवरी के मंथ में कितना टोटल का फाइव परसेंट, इस केस में जैसे थ्री पॉइंट सेवन फाइव आएगा क्योंकि कोविड इंपैक्ट की वजह से आ रहा है ये, तो टोटल रेंट का जितना भी तीनों महीने में रेंट पे करा है उसका थ्री पॉइंट सेवन फाइव परसेंट, या फिर जितना जनवरी के महीने का रेंट था विच एवर इज लोअर, ठीक है। तो यहाँ पर लिखा हुआ है TDS to be deducted in the last month of the year और last month of the tenancy, जो भी आपका लास्ट मंथ है टेनेंसी का, ठीक है, TDS at the time of payment और क्रेडिट विच एवर इज अर्लियर, ठीक है।
अब ये दो सेक्शंस और कर लेते हैं, 194 आई ए और 194 आई सी। 194 आई ए होता है कि अगर आप कोई भी प्रॉपर्टी परचेज करते हैं, यहाँ पर मैं आपसे कुछ सेक्शंस कह रहा था, कुछ सेक्शंस पर्सनल नेचर के भी हैं। 194 आई बी पर्सनल नेचर का है, 194 आई ए पर्सनल नेचर का है, और एक आएगा सेक्शन 194 एम, नेक्स्ट पेज पर होगा, ये भी पर्सनल नेचर का हो सकता है। ठीक है, तो ये तीन सेक्शंस ऐसे हैं जो पर्सनल नेचर के भी हो सकते हैं और TDS डिडक्ट होना है यहाँ पर भी। 194 आई ए, अगर आप कोई भी प्रॉपर्टी परचेज कर रहे हैं, ठीक है, अगर आप प्रॉपर्टी परचेज कर रहे हैं एक्सक्लूडिंग एग्रीकल्चर लैंड, अगर आप कोई प्रॉपर्टी परचेज कर रहे हैं और उसका जो परचेज प्राइस है 50 लाख रुपीस और मोर है, तो आप TDS डिडक्ट करिएगा 1%। ये कहता है सेक्शन 194 आई। अगर आप कोई आई ए सॉरी अगर आप कोई प्रॉपर्टी परचेज कर रहे हैं 50 लाख से कम की परचेज कर रहे हैं, कोई TDS की डिडक्शन नहीं होगी। Let's say I give you an example, मान लेते हैं मिस्टर ए हैं, इनकी सैलरी इनकम आती है, इनकी कोई और इनकम आती नहीं, he is not into business, कोई बिजनेस नहीं कर रहे हैं, बट इनकी सैलरी इनकम आ रही है। फॉर एग्जाम्पल अब ये अपने लिए घर खरीद रहे हैं, ठीक है, ये अपने लिए कोई घर खरीद खरीद रहे हैं। Mister X is a seller, Mister X is a seller, और फॉर एग्जाम्पल ये घर खरीद रहे हैं 80 लाख रुपीस का, तो Mister A is paying 80 lakh rupees, ठीक है, ये 80 लाख रुपीस पे कर रहे हैं एक्स को। तो जब ये 80 लाख रुपीस पे करेंगे तो इसके ऊपर 1% का TDS डिडक्ट करेंगे। तो मिस्टर ए इसका 1% का TDS मतलब 80,000 रुपीस TDS के डिडक्ट करेंगे और seven lakh twenty sorry seventy nine lakh twenty thousand rupees X को पे कर देंगे और एक्स को बोलेंगे कि हम आपका 1% 80,000 रुपीस का TDS डिडक्ट कर रहे हैं, ठीक है, क्योंकि प्रॉपर्टी का जितना खरीद रहे हैं वो 50 लाख या उससे ज्यादा की थी, इस केस में 80 लाख थी मेरे केस में। तो 194 I transfer of immovable property, rate of TDS रहेगा 1%, कोविड इंपैक्ट की वजह से 0.75% हो जाता है। Amount paid to resident transfer, जो भी ट्रांसफर कर रहा है अपना घर, ठीक है, property. TDS at the time of payment और credit whichever is earlier, limit है 50 लाख रुपीज और मोर, ठीक है, 50 लाख और मोर, 50 लाख का घर खरीद, घर सिर्फ घर ही नहीं है, लैंड प्रॉपर्टी कुछ भी हो सकता है, इमूवेबल प्रॉपर्टी, ठीक है, यहाँ पे लैंड भी हो सकता है, बिल्डिंग भी हो सकती है, ठीक है। तो 194 आई ए लगेगा इसके ऊपर। 194 आई सी आता है, आपको याद होगा कैपिटल गेन में आप एक कंसेप्ट पढ़ते हैं जॉइंट डेवलपमेंट एग्रीमेंट का, ठीक है, जो बिल्डर होता है, ठीक है, वो बिल्डर लैंड ओनर को जो भी प्रॉपर्टी वगैरह उससे खरीदता है उसको पैसे भी पे करता है, प्लस इन काइंड में कुछ उसको फ्लैट्स वगैरह दे देता है। तो उस केस में जितना जो पैसे पे कर रहा है, जब बिल्डर पैसे पे करता है लैंड ओनर को, तब TDS डिडक्ट करेगा। TDS का रेट रहेगा 10%, कोविड इंपैक्ट की वजह से 7.5%, और मेनली 194 आई सी है जॉइंट डेवलपमेंट एग्रीमेंट का। तो प्लीज आप ऐसे याद कीजिएगा, आई की फैमिली में 194 आई जो काफी इंपॉर्टेंट है, TDS ऑन रेंट, और रेंट एक और है इंडिविजुअल और एचयूएफ के लिए, जो लोग यहाँ पर कवर्ड नहीं होते वो लोग यहाँ पर कवर्ड हो सकते हैं, प्रोवाइडेड ये जो रेंट पे कर रहे हो इसका जो मंथली रेंट है 50,000 रुपीज से ज्यादा का हो।
तो उस केस में 194 आई ए, अगर आप 50 लाख या उससे ज़्यादा की प्रॉपर्टी खरीदते हैं तब आप 1%, कोविड की वजह से 0.75%, और ये होता है जब बिल्डर पैसे पे करता है जॉइंट डेवलपमेंट एग्रीमेंट में, ठीक है। 194 जे अगेन इंपॉर्टेंट होगा, ठीक है, this is important section 194 J. यहां पर ये आता है 194 जे, अगर आप लेट्स से एक कंपनी है एक्स लिमिटेड, ठीक है, there is a company X limited, for example X limited ने अपना ऑडिट कराया, ठीक है, इन्होंने अपना ऑडिट कराया, ठीक है, लेट्स से स्टैट्यूटरी ऑडिट था चार्टर्ड अकाउंटेंट से या कॉस्ट अकाउंटेंट से, इन्होंने अपना ऑडिट कराया, इसका मतलब ये इनको प्रोफेशनल फीस पे करेंगे। तो 194 जे ये कहता है कि अगर आप किसी को प्रोफेशनल फीस से सर्विसेज लेते हैं और आप उनको पैसे पे करते हैं पूरे साल में थर्टी थाउजेंड रुपीज से ज़्यादा, थर्टी थाउजेंड रुपीज से ज़्यादा आप पे करते हैं तो TDS का रेट रहेगा टेन परसेंट। वन नाइन्टी फोर जे कहता है कि TDS का रेट टेन परसेंट रहेगा, कोविड इंपैक्ट की वजह से सेवन पॉइंट फाइव परसेंट हो जाएगा, ठीक है, थ्री फोर्थ हो जाएगा। वन नाइन्टी फोर जे सिर्फ प्रोफेशनल सर्विसेज पर नहीं आता, वन नाइन्टी फोर जे आता है फॉर एग्जाम्पल अगर आप किसी को रॉयल्टी भी पे कर रहे हैं, ठीक है, अगर आप रॉयल्टी पे कर रहे हैं, वन नाइन्टी फोर जे आता है इनकेस अगर आप किसी को नॉन कॉम्पिटिंग फीस पे कर रहे हैं, नॉन कॉम्पिटिंग फीस पे कर रहे हैं तो भी वन नाइन्टी फोर जे आएगा। वन नाइन्टी फोर जे आता है अगर आप किसी कोई अपना डायरेक्टर है तो वन नाइन्टी फोर जे में काफी सारी चीजें आती हैं, सिर्फ प्रोफेशनल सर्विसेज नहीं आती, प्रोफेशनल सर्विसेज भी हैं, रॉयल्टी भी हैं, नॉन कॉम्पिटिंग फीस अगर आप पे कर रहे हैं या अपने किसी डायरेक्टर को पैसे पे कर रहे हैं, जो अगर वो आपका एम्प्लॉय है तो उसको सैलरी पे कर रहे होंगे तो फिर तो वन नाइन्टी टू लगेगा। ध्यान रखिएगा, अगर वो डायरेक्टर, ठीक है, थोड़ा सा स्पीड में पकड़ रहा हूं यहाँ पर, अगर वो डायरेक्टर सैलरी, अगर वो सैलरी सैलरी मिलती है उसको, अगर वो हमारा एम्प्लॉय है तो वन नाइन्टी टू सेक्शन लगेगा। वन नाइन्टी टू में आपको बताऊंगा TDS ऑन सैलरी होता है, बट अगर वो अगर फॉर एग्जांपल वो आपका नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर है, ठीक है, पार्ट टाइम डायरेक्टर है, तो उसको आप जो भी पैसे पे करते हो, डायरेक्टर को रेम्यूनरेशन वगैरह पे करते हो, तो वन नाइन्टी फोर जे में TDS डिडक्ट होगा at a rate of ten percent, Covid impact की वजह से सेवन पॉइंट फाइव परसेंट, ठीक है। इन केस, अब यहां पर एक छोटा सा चेंज है, इन केस अगर आप टेक्निकल सर्विसेज के पैसे पे करते हो, अगर आपने किसी से टेक्निकल सर्विसेज ली हैं, नॉट प्रोफेशनल सर्विसेज, अगर आपने टेक्निकल सर्विसेज ली हैं तो TDS का रेट यहां पर भी वन नाइन्टी फोर जे में ही आती है टेक्निकल सर्विसेज भी, TDS का रेट रहेगा टू परसेंट, कोविड इंपैक्ट की वजह से वो थ्री फोर्थ हो जाएगा वन पॉइंट फाइव परसेंट। टेक्निकल सर्विसेज के लिए याद रखिएगा टू परसेंट रेट है, बाकी सबके लिए टेन परसेंट रेट है। यहां पर भी एक चेंज है, रॉयल्टी, ठीक है, अगर वो सिनेमेटोग्राफिक फिल्म्स की रॉयल्टी है तो उस केस में TDS का रेट टू परसेंट रहेगा, उस केस में भी टू परसेंट। तो टेक्निकल सर्विसेज के लिए two percent, royalty for cinematographic films उसके लिए टू परसेंट है, अदर रॉयल्टी के लिए टेन परसेंट ही रहेगा, ठीक है। इसको प्लीज कोविड इंपैक्ट की वजह से थ्री फोर्थ कर लीजिएगा।
दूसरा, अगर आप किसी कॉल सेंटर को पैसे पे करते हैं, फॉर होता है ना जैसे कोई कंपनीज है वो अपना कोई काम आउटसोर्स कर देती है, अपनी कॉल सेंटर वाला आउटसोर्स कर दिया, किसी कॉल सेंटर को पे करते हैं तो भी TDS का रेट 2% ही रहेगा। ठीक है, तो एक चीज याद रखिएगा, 194 जे में काफी सारी चीजें आती हैं, professional services, royalty, non competing fees, director fees, technical services. Technical services के ऊपर TDS के रेट 2% रहेंगे, कोविड की वजह से 1.5, बाकी सबके ऊपर 10 रहेगा, but royalty in case of cinematographic films है तो भी 2% रहेगा। ठीक है, दूसरी बात, कितनी थ्रेशोल्ड लिमिट है? 30,000 रुपीज की। अब 30,000 की इंडिविजुअल लिमिट्स है, यानी कि अगर आप किसी को फॉर एग्जाम्पल ये एक्स लिमिटेड है, एक्स लिमिटेड पैसे पे कर रही है मिस्टर ए को, मिस्टर ए को पे करती है वो 25,000 रुपीज फॉर प्रोफेशनल सर्विसेज, और लेट से 20,000 रुपीज वो पे कर रही है for technical services let से, तो TDS कितना डिडक्ट होगा सर? हम मिस्टर ए को, रेसिपिएंट को पैसे मिल रहे हैं 25,000 प्लस 20,000, 45,000। प्लीज टोटल मत करिएगा 194 जे में। 194 जे में याद रखिएगा आपको अलग-अलग लिमिट्स लेनी है for each kind of professional services के लिए अलग 30,000 देखिएगा, रॉयल्टी के लिए अलग 30,000 देखिएगा, नॉन कॉम्पिटिंग के लिए अलग 30,000 देखिएगा, टेक्निकल सर्विसेज के लिए अलग 30,000 देखिएगा। डायरेक्टर फीस के लिए कोई लिमिट नहीं है, there is no threshold limit. आप जितना भी पैसा पे कर रहे हैं डायरेक्टर को, ठीक है, वो अगर आपके एम्प्लॉयज नहीं है, एम्प्लॉयज हैं तो 192, एम्प्लॉयज नहीं है तो 194 J and there is no threshold limit. Call centre के लिए 2% देख लीजिएगा। 194 जे फीस फॉर प्रोफेशनल और technical services, fees for technical services not being of professional in nature, technical services है, प्रोफेशनल के लिए तो 10% होगा, टेक्निकल के लिए 2% होगा, कोविड इंपैक्ट की वजह से 1.5% और थ्रेशोल्ड लिमिट 30,000 रहेगी। बाकी सब मैंने लिख दिया। Royalty in the nature of consideration for sale, distribution और एग्जीबिशन ऑफ सिनेमेटोग्राफिक फिल्म्स याद रखिएगा बस, उसके लिए 2% होता है, बाकी अदर रॉयल्टी के लिए 10% होगा। ठीक है, इंपॉर्टेंट सेक्शन है 194 जे। 194 L A not so important, ठीक है, नॉट सो इंपॉर्टेंट बट बहुत ईजी होता है section. Immovable property, sir immovable property के लिए अभी हमने बातें करी 194 आई ए में 50 लाख या उससे ज्यादा की प्रॉपर्टी नहीं, यहां पर है कि अगर गवर्नमेंट कंपलसरी एक्वायर करती है किसी की प्रॉपर्टी, अगर गवर्नमेंट किसी प्रॉपर्टी को कंपलसरी एक्वायर करती है तो उस केस में गवर्नमेंट TDS डिडक्ट करेगी 10%, कोविड इंपैक्ट की वजह से 7.5%, और वो कंसिडरेशन पे कर रही है गवर्नमेंट 2.5 लाख। यानी कि अगर गवर्नमेंट, अब देखिए 194 एल ए, अब 194 एल ए को समझ लीजिएगा और थोड़ी देर पहले हमने 194 आई ए किया था उसको समझ लीजिए। इनकेस गवर्नमेंट अगर कंपलसरी एक्वायर कर रही है, चाहे वो 50 लाख से ज्यादा हो, 60 लाख से ज्यादा हो, यहाँ पे तो इनफैक्ट 2.5 लाख की लिमिट है।
तो हमेशा अगर गवर्नमेंट एक्वायर कर रही है कंपलसरी एक्विजिशन पर तो एलए लगाइएगा, ठीक है। अगर आप नॉर्मल कोई प्रॉपर्टी खरीद रहे हैं और वो 50 लाख या उससे ज्यादा की है तो 194 आई ए लगेगा, ठीक है। वॉलंटरी परचेज वगैरह कर रहे हैं, आई ए लगेगा। गवर्नमेंट कंपलसरी एक्वायर कर रही है तो जिस व्यक्ति की प्रॉपर्टी कंपलसरी एक्वायर हो रही है उसका TDS डिडक्ट करती है गवर्नमेंट, कितना? 10%। कोविड इंपैक्ट की वजह से 7.5%। 194 के, 194 के बिल्कुल सेम है 194 जैसा, डिविडेंड जैसा, ठीक है। डिविडेंड के ऊपर TDS डिडक्ट होता है, शेयर्स के ऊपर डिविडेंड मिलता है, शेयर्स के ऊपर डिविडेंड मिलता है। 10% का TDS का रेट है, कोविड की वजह से 7.5% हो जाता है। थ्रेशोल्ड लिमिट होती है 5000 रुपए, डिविडेंड की यही थी। सिमिलरली म्यूचुअल फंड यूनिट्स के ऊपर, म्यूचुअल फंड यूनिट्स के ऊपर जो आपको इनकम मिलती है वो भी in the nature of dividend होती है, बिल्कुल सेम सेक्शन रहेगा। 10% TDS रेट, 7.5%, अ, कोविड की वजह से 5000 की थ्रेशोल्ड लिमिट रहेगी, ठीक है। 194 के है ये। 194M very important section, ये तीनों ही सेक्शन इनफैक्ट 194M और 194N काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इनफैक्ट 194N की तो मुझे, अ, और बाकी सेक्शंस की भी, अ, मैं क्वेश्चन आंसर्स भी डिस्कस करना चाहता हूँ, बट वो, मैं वो लास्ट राउंड रिवीजन में करूंगा, ठीक है। तो लास्ट ये थोड़ी सी, थोड़ी सी ज्यादा डिटेल क्लास है ये chart revision वाली, ठीक है, not so detailed as regular lecture but still, but मैं लास्ट राउंड रिवीजन में मैं आपके साथ क्वेश्चन एंड आंसर डिस्कस करना चाहूंगा। उसकी वीडियो प्रोबेबली आपको आज या कल तक मिल जाएगी, ठीक है। तो मैं कोशिश करूंगा कि उसको आज या कल मैं आपको अपलोड कर, कर सकूं। Uh, that would be last round revision, जहां पर मैं मेनली प्रैक्टिकल क्वेश्चन जल्दी से डिस्कस करना चाहूंगा उसके। ये तीनों ही सेक्शंस इंपॉर्टेंट है, 194M, एन और ओ, बट ज्यादा इंपॉर्टेंट एम और एन है, ठीक है। ये दोनों ज्यादा इंपॉर्टेंट सेक्शंस हैं। ओ भी इंपॉर्टेंट है वैसे तो, ठीक है, ऐसा नहीं है कि ओ, पर अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मुझे एन ज्यादा इंपॉर्टेंट लगता है ओ से। 194M क्या होता है, अगर कोई भी इंडिविजुअल, इंडिविजुअल या एचयूएफ है, इंडिविजुअल और एचयूएफ है, अगर वो किसी को कॉन्ट्रैक्ट देता है, सर कॉन्ट्रैक्ट की बात है तो हमने 194C में करी थी, अगर आप 194C में आते हैं तो आप एम में नहीं आ सकते, ठीक है। अगर आपके ऊपर TDS के प्रोविजंस लगते हैं 194C के तो फिर 194M में मत आइएगा। मेनली यहां पर यह बोला गया कि अगर कोई इंडिविजुअल और एचयूएफ है, मेनली या तो वो अपना पर्सनल कॉन्ट्रैक्ट दिया उसने, या फिर अगर बिजनेस का भी दिया बट उसका टर्नओवर 50 लाख रुपीस से या 1 करोड़ रुपीस से ज्यादा का नहीं था, मतलब 194C में नहीं आते। तो अगर कोई इंडिविजुअल और एचयूएफ 194C में नहीं आते किसी को कॉन्ट्रैक्ट पर, वो किसी को कॉन्ट्रैक्ट देते हैं, ठीक है, मान लेते हैं कि मुझे अपना कोई पर्सनल, मैं किसी से घर बनवा रहा हूं तो मैंने किसी कॉन्ट्रैक्टर को कॉन्ट्रैक्ट दिया, और मैं क्योंकि मैं अपना पर्सनल घर बनवा रहा हूं तो 194C में तो नहीं जा सकता क्योंकि वहां तो बिजनेस रिलेटेड था, मैं 194M में आ सकता हूँ, ठीक है। या फिर अगर मैं किसी से प्रोफेशनल सर्विसेज ले रहा हूँ, ठीक है, as an individual in a personal capacity में मैं किसी से प्रोफेशनल सर्विसेज ले रहा हूँ, ठीक है, या फिर मैं किसी को कमीशन या ब्रोकरेज पे कर रहा हूँ, तो यहाँ पर देख, देख लीजिए कॉन्ट्रैक्ट के लिए नॉर्मली सेक्शन 194C होता है, but that is for business contract, वो भी प्रोवाइडेड इंडिविजुअल एचयूएफ के ऊपर वो तभी लगता है जब आपके लास्ट ईयर का टर्नओवर एक करोड़ या फिफ्टी लाख एज द केस में भी उससे ज्यादा होता है। प्रोफेशनल सर्विसेज के लिए भी अंडरस्टैंड 194 जे होता है, बट फॉर एग्जाम्पल आप 194 जे में नहीं आते क्योंकि आपका फॉर एग्जाम्पल आपने किसी से प्रोफेशनल सर्विस ली, वो बिजनेस की नहीं थी, 194 जे में नहीं आ पाएंगे। या फिर अगर आप बिजनेस की भी थी बट आपका टर्नओवर, आपका टर्नओवर, उस इंडिविजुअल का टर्नओवर जो पैसे पे कर रहा है उसका टर्नओवर लास्ट ईयर का ज्यादा नहीं था, तो 194 जे में नहीं आ पाएगा। या आप कमीशन या ब्रोकरेज पे कर रहे हैं, कमीशन या ब्रोकरेज वैसे तो 194 एच में था, this is not insurance commission, this is not lottery commission, ये अदर कमीशन और ब्रोकरेज है जो 194 एच में आते थे। बट आप इंडिविजुअल एच यू एफ है, आप किसी को कमीशन पे कर रहे हैं, या तो हो सकता है पर्सनल नेचर की कमीशन होगी है या फिर बिजनेस नेचर की भी होगी, बट आपका लास्ट ईयर का टर्नओवर ज्यादा नहीं था, मतलब 194 एच में भी नहीं आ पाते हैं आप। तो उस केस में अगर ये आपके फॉर एग्जाम्पल पर्सनल नेचर की आपने कॉन्ट्रैक्ट दिया किसी को, कमीशन पे की किसी को, प्रोफेशनल सर्विसेज पे की, या फिर बिजनेस की भी थी बट आपका लास्ट ईयर का टर्नओवर में इतना नहीं था कि आप उनके रिस्पेक्टिव सेक्शंस में जा पाते, आप इस सेक्शन में आ सकते हैं अगर आप किसी को पैसे पे करते हैं 50 लाख रुपीस से ज्यादा, ठीक है, 50 लाख रुपीस से ज्यादा। तो जनरली आप देख रहे हैं हाई हाई वैल्यू ट्रांजेक्शन हैं ये। गवर्नमेंट चाहती है कि अगर ये पर्सनल नेचर की भी ट्रांजेक्शन है, अगर फॉर एग्जांपल मैं किसी से घर कंस्ट्रक्ट करवा रहा हूं और मैं उसको 50 लाख रुपए से 60 लाख, 70 लाख, 80 लाख रुपए दे रहा हूं, तो गवर्नमेंट चाहती है कि ऐसी ट्रांजेक्शन भी हमारी नजर में आए, इसलिए उन्होंने 194 एम सेक्शन डाला हुआ है। तो 194 एम सेक्शन लगता है कि अगर कोई भी अमाउंट पे करते हैं किसी कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए, fees for professional services, commission या ब्रोकरेज, और at the time of payment और credit whichever is earlier, 50 lakh rupees से ज्यादा का थ्रेशोल्ड लिमिट है तो आप TDS डिडक्ट करेंगे 5%, कोविड इंपैक्ट की वजह से 3.75%, ठीक है। और अगर 194 एम यहाँ पे लग रहा है तो फिर वो सेक्शंस में नहीं आ सकते। ऑब्वियसली वो सेक्शंस में क्यों नहीं आए, क्योंकि अगर हमारे अकाउंट लास्ट ईयर का हमारा टर्नओवर ही ज़्यादा था या हमारा बिजनेस का, तो फिर हम उस सेक्शन में जाते हैं। अगर हम उस सेक्शंस में नहीं आए तो फिर हम यहाँ पर आ जाएंगे, ठीक है। बट यहाँ पर थ्रेशोल्ड लिमिट बहुत ज़्यादा है, 50 लाख रुपीस। नेक्स्ट सेक्शन है 194N। 194N ये कहता है, ये सेक्शन आया था मेनली अगर हम विड्रॉ करते हैं, लास्ट ईयर ये सेक्शन आया था मेनली, अगर हम हमारे पास बैंक अकाउंट है और हम वहां से हम पैसा विड्रॉ करते हैं 1 करोड़ से ज्यादा, ठीक है, अगर आप 1 करोड़ से ज्यादा का अमाउंट विड्रॉ करते हैं तो TDS लग जाता था आपके ऊपर, तो TDS लग जाता था आपके ऊपर। इसमें फर्स्ट जुलाई 2020 से कुछ चेंज भी आए हैं, इसमें फर्स्ट जुलाई 2020 से चेंज भी आया है। ये कहता है, अब ध्यान से देखिएगा, नॉर्मली जो सेक्शन था, ठीक है, ये प्रीवियस ईयर 2021 है हमारे एग्जाम्स के लिए, नॉर्मली जो सेक्शन था वो ये कहता था 194N कहता है कि अगर आपका बैंक से अगर आप विड्रॉ करते हैं, अगर आप विड्रॉ करते हैं कैश और वो 1 करोड़ से ज्यादा का था, तब हम बैंक आपके ऊपर TDS डिडक्ट करेगा। ठीक है, TDS डिडक्ट करेगा। कितना TDS डिडक्ट करेगा? टू परसेंट, टू परसेंट का TDS डिडक्ट होगा। अब 194N में चेंजेस आ गए हैं फर्स्ट जुलाई 2020 से, यानी कि हमारा जो प्रीवियस ईयर उसके बीच में ही चेंजेस आ गए। फर्स्ट जुलाई 2020 ये कहता है कि अब ये देखा जाएगा जो पैसे विड्रॉ कर रहा है, जो कैश विड्रॉ कर रहा है, क्या उसने लास्ट थ्री इयर्स की, लास्ट थ्री इयर्स की अपनी return of income due date तक फाइल की है या नहीं की है। ठीक है, दोबारा से रिपीट कर रहा हूं, फर्स्ट जुलाई में थोड़े से चेंजेस आए हैं, ध्यान से देखिएगा। हम ये पूछते हैं जो आपके लास्ट थ्री इयर्स है, कौन से लास्ट थ्री इयर्स जिसकी ड्यू डेट ऑलरेडी एक्सपायर हो चुकी हो, जिसकी ड्यू डेट एक्सपायर हो चुकी हो, हमें वो लास्ट थ्री इयर्स देखने हैं। यानी कि फॉर एग्जाम्पल प्रीवियस ईयर 2021, ठीक है, प्रीवियस ईयर 2021, मान लेते हैं कि मिस्टर एक्स हैं कोई, ये कैश विड्रॉ कर रहे हैं, ये कैश विड्रॉ कर रहे हैं लेट्स से फिफ्टींथ जुलाई 2020 को, ठीक है, फिफ्टीन जुलाई 2020, फर्स्ट जुलाई के बात कर रहे हैं, नए प्रोविजंस लगे, लग रहे हैं इसके, इनके ऊपर। फिफ्टीन जुलाई 2020 को ये कैश विड्रॉ कर रहे हैं, लेट्स से अच्छा खासा ये कैश विड्रॉ कर रहे हैं, तो हम इनके लास्ट थ्री इयर्स कौन से देखने हैं जिनकी ड्यू डेट एक्सपायर हो गई हो। अब प्लीज बताइए लास्ट थ्री इयर्स, पहले बताइए लास्ट थ्री ईयर कौन से है प्रीवियस ईयर 2021 के। सर लास्ट थ्री इयर्स नॉर्मली देखते हैं तो लास्ट थ्री इयर्स होंगे प्रीवियस ईयर 1920, प्रीवियस ईयर 1819, प्रीवियस ईयर 1718, ठीक है, ये लास्ट थ्री इयर्स होते हैं नॉर्मली। अब जरा जल्दी से मुझे इनकी आरओआई की ड्यू डेट बता दीजिए। मान लेते हैं जुलाई वाली ड्यू डेट है थर्टी फर्स्ट जुलाई, तो जरा ड्यू डेट बता दीजिए। सर 1920 की जो ड्यू डेट होगी रिटर्न ऑफ इनकम की, रिटर्न फाइल करने की, वो होगी थर्टी फर्स्ट जुलाई 2020। इसकी डेट होगी थर्टी फर्स्ट जुलाई 19, इसकी डेट होगी थर्टी फर्स्ट जुलाई 18। हम अब देख रहे हैं ये पैसा विड्रॉ कब कर रहे हैं, 15 जुलाई को। तो बोला गया कि ये देखना पड़ेगा कि आप अपने लास्ट थ्री इयर्स देखिए जिसकी due date of ROI expire हो चुकी हो। तो देखा क्या हमारे प्रीवियस ईयर 2021 से लास्ट थ्री इयर्स तो ये बने हैं, बट देखा कि क्या हमारे 17-18 प्रीवियस ईयर की ड्यू डेट एक्सपायर हो चुकी है। हाँ, क्योंकि अभी हमें 15 जुलाई 2020 को, ठीक है, बैंक तो देख, को देखना है कि वो TDS डिडक्ट करे या ना करे। तो बैंक को इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने क्या बोला, लास्ट थ्री इयर्स देख लीजिए क्या रिटर्न टाइम से फाइल हुई थी या नहीं फाइल हुई थी। तो लास्ट थ्री इयर्स देखा गया, तो मैंने सबसे पहले ये ईयर देखा ना 17-18, इसकी ड्यू डेट का कब एक्सपायर हो चुकी थी, थर्टी फर्स्ट जुलाई 2018 को, दो साल पहले एक्सपायर हो चुकी है, यानी कि ये हमारा ईयर सही है, इसको हम कंसिडर करेंगे।
प्रीवियस ईयर 18-19, इसकी ड्यू डेट क्या थी? 31 जुलाई 19 को। हम बैंक इस दिन देख रहा है कि वो TDS डिडक्ट करे या ना करे, उसको पता चलेगा कि इसकी ड्यू डेट, इस ईयर की ड्यू डेट थी 31 जुलाई 19, ये भी एक्सपायर हो चुकी है, ये भी अलाउ, अलाउड है देखना। प्रीवियस ईयर 19-20 हमारे लिए नो डाउट 2021 के लिए लास्ट 3 इयर्स में से एक ईयर आ रहा था ये, इसकी ड्यू डेट क्या है? 31 जुलाई 2020। 15 जुलाई को बैंक देख रहा है क्या मैं TDS डिडक्ट करूं, तो क्या वो इस ईयर को कंसिडर कर पाएगा? द आंसर इज नो, क्योंकि हमें लास्ट 3 इयर्स वो ईयर्स देखने हैं जिसकी ड्यू डेट एक्सपायर हो चुकी हो। तो अभी इसकी ड्यू डेट तो एक्सपायर नहीं हुई है ना, क्योंकि हमें 15 जुलाई को हम देख रहे हैं TDS डिडक्ट करें या ना करें। कौन देख रहा है? बैंक। कैश विड्रॉल के ऊपर TDS डिडक्ट करना है, तो बैंक आपके वो 3 साल देखता है जिसकी ड्यू डेट एक्सपायर हो चुकी हो, तो ये तो नहीं देख सकता वो, क्योंकि अभी इसकी ड्यू डेट में टाइम है। तो इसका मतलब हमारे 3 साल में से 2 तो ये आ गए, इससे पहले जाना पड़ेगा, प्रीवियस ईयर 16-17 में जाना पड़ेगा। इसका ड्यू डेट क्या होगी? 31 जुलाई 2017। यानी कि हमारे लिए जो लास्ट 3 इयर्स बने वो ये तीनों बने, ठीक है। तो प्रीवियस ईयर, मैं ऐसे नहीं कह रहा कि प्रीवियस ईयर 2021 के लिए हमेशा ये तीनों बनेंगे। बैंक ये देखेगा जिस दिन वो कैश विड्रॉ कर रहा है वो पिछले 3 साल देखेगा, वो 3 साल देखेगा जिनकी ड्यू डेट एक्सपायर हो चुकी हो। तो हमारे इस केस में ये तीनों साल आए। अब, अब देखिए 1 जुलाई 2020 से चेंजेस क्या है। बैंक आपके कैश विड्रॉल के ऊपर TDS डिडक्ट करना शुरू करेगा। पहले क्या होता था कि 1 करोड़ के बाद TDS डिडक्ट होता था, अब TDS 20 लाख के बाद ही डिडक्ट होना शुरू हो गया। तो फर्स्ट जुलाई, फर्स्ट जुलाई से पहले पहले up, up till thirtieth June, thirtieth June 2020 तक हम देखते थे 1 करोड़ से ऊपर जब जाता है तब TDS डिडक्ट होगा। बट यहां पर बोला गया कि अब से वो लिमिट हम 20 लाख भी कर रहे हैं, 20 लाख कर रहे हैं। सबसे पहले ये बताइए, जो आपके लास्ट 3 इयर्स हैं जिनकी ड्यू डेट एक्सपायर हो गई थी, क्या उन तीनों सालों की रिटर्न ड्यू डेट तक फाइल हुई थी? ठीक है, यानी कि आपने कंप्लायंसेस को फॉलो किया था, ड्यू डेट तक आप अपनी रिटर्न फाइल किया करते थे। कौन से लास्ट 3 इयर्स देखने जिनकी ड्यू डेट एक्सपायर हो गई हो? अगर आंसर आ जाए यस यस यस, कि यानी कि तीनों की ड्यू डेट तक उनकी रिटर्न फाइल हुई थी, तो हम इनको बोलेंगे कि आप बच गए। अब आपका TDS डिडक्ट बैंक तभी करेगा अगर आपका कैश विड्रॉल 1 करोड़ से ऊपर है, 1 करोड़ से ऊपर है तब आपका TDS डिडक्ट होगा। बट अगर आंसर आ जाता है कि ये वाला यस, ये वाला यस, बट ये नो आ जाता है कि इसकी रिटर्न टाइम से फाइल नहीं हुई थी, यानी कि तीनों में से किसी भी ईयर की अगर रिटर्न ड्यू डेट तक फाइल नहीं हुई थी, तब हम आपके 20 लाख के बाद ही TDS डिडक्ट करना शुरू कर देते हैं।
ये बात समझ में आती है? चलिए टू सम अप वापस आते हैं। तो फर्स्ट जुलाई 2020 से पहले का अगर कैश विड्रॉल है तो फिर आपको एक करोड़ ही देखना है और ये रिटर्न्स वाला कोई सिनेरियो नहीं होगा। बट फर्स्ट जुलाई के बाद अगर टीडीए अगर विड्रॉ हो रहा है अमाउंट, तीनों साल की रिटर्न जिनकी ड्यू डेट एक्सपायर हो गई थी, where ROI of the last three previous year of which due dates were expired were filed on time. अगर टाइम से फाइल हुआ था तो हम एक करोड़ के बाद ही टू परसेंट TDS लेंगे। बट अगर आंसर आ जाए नो, किसी भी तीन साल में से किसी भी एक साल का अगर रिटर्न टाइम से फाइल नहीं थी तो हम TDS टू परसेंट डिडक्ट करेंगे ट्वेंटी लाख के बाद ही। ट्वेंटी लाख के बाद जैसे ही विड्रॉल आपका आएगा, एक्सेस ऑफ ट्वेंटी लाख, उसके ऊपर टू परसेंट का TDS डिडक्ट होगा और वन करोड़ के बाद फाइव परसेंट का। फाइव परसेंट है, देखिए जनरली पहले सिर्फ टू परसेंट था, नाउ अगर आपकी रिटर्न टाइम से फाइल नहीं थी पिछले तीन साल में से एनी थ्री इयर्स, कौन से तीन साल लेने समझ गए होंगे जिनकी ड्यू डेट एक्सपायर थी, ट्वेंटी लाख के बाद हम ट्वेंटी लाख के बाद विड्रॉल पर टू परसेंट का TDS डिडक्ट करेगा बैंक, और हंड्रेड लाख के विड्रॉल के बाद यानी कि एक करोड़ के बाद फाइव परसेंट कर देगा वो। ठीक है, लास्ट राउंड रिवीजन जरूर देख लीजिएगा, बहुत बहुत क्विकली मैं कुछ प्रैक्टिकल क्वेश्चन डिस्कस करूंगा, वहां पर मैं इसके एक दो क्वेश्चन डिस्कस करना चाहूंगा। ठीक है, okay, one ninety four O again an important section है। वन नाइंटी फोर ओ होता है मेनली जो ई कॉमर्स ऑपरेटर्स होते हैं लाइक अमेजॉन, फ्लिपकार्ट। तो फॉर एग्जांपल आपको पता है कि अगर आप Amazon is an e commerce operator, ये ई कॉमर्स ऑपरेटर है, और फॉर एग्जांपल कोई बायर है, लेट से मुझे शूज परचेज करना है या मुझे मोबाइल फोन परचेज करना है या कोई भी चीज परचेज करनी है, मैं ई कॉमर्स ऑपरेटर अमेजॉन की साइट से जाता हूँ और वो परचेज कर लेता हूँ। बट एक्चुअली सेलर कौन होता है? एक्चुअली रियल सेलर कोई और होता है। ठीक है, इसको हम बोलते हैं e commerce participant. This is e commerce participant. तो buyer as we as a buyer हम डायरेक्टली अमेजॉन को पे कर देते हैं, कैश ऑन डिलीवरी करते हैं या फिर डायरेक्टली अमेजॉन पे से या फिर कैसे भी बैंक ट्रांजैक्शंस करके हम अमेजॉन को पे कर देते हैं। बाद में अमेजॉन इनको पे करता है सेलर को, क्योंकि एक्चुअली हमारे पास जो प्रोडक्ट्स वगैरह आते हैं वो सेलर के थ्रू आते हैं। ठीक है, सेलर भेजता भेजता है हमें। तो अमेजॉन के पास पैसे गए और अमेजॉन अपना कमीशन रखकर इनको पेमेंट कर देता है, सेलर को पेमेंट कर देता है। तो लेट से अमेजॉन इनको पेमेंट कर रहा है फॉर एग्जांपल सिक्स लाख रुपीस की सेलर को, इसका कमीशन, अमेजॉन का कमीशन लेट से फोर्टी थाउजेंड रुपीज है उसमें से, तो फाइव पॉइंट फोर लाख की पेमेंट कर रहा है, नेट पेमेंट five point four lakh rupees की कर रहा है। तो यहां पर वन नाइंटी फोर ओ ये कहता है जब कभी भी ई कॉमर्स ऑपरेटर पैसे पे करेगा ई कॉमर्स पार्टिसिपेंट को, मतलब एक्चुअल सेलर को, तो TDS डिडक्ट करेगा। ठीक है, TDS डिडक्ट होगा यहाँ पर वन परसेंट का, कोविड इंपैक्ट की वजह से पॉइंट सेवन फाइव परसेंट हो जाएगा।
ठीक है, इस केस में TDS डिडक्ट होगा। दूसरे केस में अगर ये ई कॉमर्स पार्टिसिपेंट एक इंडिविजुअल है, एचयूएफ है, उन्होंने अपना पैन नंबर भी फर्निश करा है और इनको जो लास्ट ईयर का जो ग्रॉस रिसिप्ट्स थी, लास्ट ईयर की जो ग्रॉस रिसिप्ट्स थी इनकी, वो फाइव लाख रुपीस से ज्यादा की नहीं थी, तो TDS डिडक्ट नहीं होगा। बट अगर इनकी लास्ट ईयर की ग्रॉस रिसिप्ट्स फाइव लाख रुपीस से ज्यादा, ज्यादा की थी, ग्रॉस रिसिप्ट्स में क्या देखना है, बिफोर कमीशन, बिफोर कमीशन इनके कितने की रिसिप्ट्स थी लास्ट ईयर की, अगर वो फाइव लाख रुपीस से ज्यादा की थी तो TDS के प्रोविजंस आएंगे। तो ये बहुत मैंने क्विकली करा दिया है इस समय, क्योंकि ऑलरेडी TDS की क्लास क्या chart revision ही काफी लंबा हो जाएगा। सेक्शन 194 ओ, ठीक है, अभी आपको ऊपर ऊपर से आना चाहिए। 194 O, certain payments by e commerce operator to e commerce participant. E commerce participant समझ के जो एक्चुअल रियल सेलर होते हैं। रेट ऑफ TDS 1% रहेगा, कोविड इंपैक्ट की वजह से 0.75%। E commerce operator is liable to deduct TDS. E commerce operator कौन? फ्लिपकार्ट, अमेजॉन जैसे लोग। On the gross amount of sales या सर्विसेज और बोथ ऑफ ई कॉमर्स पार्टिसिपेंट, जो भी इनको ये पैसे पे कर रहे हैं, जैसे 6 लाख रुपीस पैसे पे तो कर रहे हैं, net amount 5.4 lakh after commission, but ये लोग 1% TDS किसके ऊपर लगाएंगे? इस 6 लाख के ऊपर, जो ग्रॉस अमाउंट है उसके ऊपर 1% या 0.75% as the case may be. TDS at the time of payment और क्रेडिट whichever is earlier. ठीक है, this section will not apply in case of e commerce participant who is an individual और एचयूएफ। अगर वो अपना पैन नंबर और या आधार नंबर फर्निश करता है, साथ साथ में उसका लास्ट ईयर की जो ग्रॉस रिसिप्ट्स थी वो 5 लाख रुपए से ज्यादा की नहीं थी, तब हम TDS डिडक्ट नहीं करते, अदरवाइज तो करेंगे। ठीक है, तो these were the sections which were for TDS. हमने 197, 197 ए डिस्कस कर लिया था। 197 बी बहुत शॉर्ट पीरियड के लिए आया है, 31 मार्च 2021 तक के लिए आया है, और इसने काफी सारे सेक्शंस के रेट कर दिए हैं रिड्यूस उस लिमिटेड पीरियड के लिए थ्री बाय फोर से कर दिए हैं। ठीक है, 1/4 का इन्होंने डिडक्शन दे दी, रिलैक्सेशन दे दी और 3/4 अप्लाई कर रहे हैं, करा, और कहाँ कहाँ पर अप्लाई करा, ये सारे प्रोविजंस थे यहाँ पर। ठीक है, सेक्शन 200 हम लोग पढ़ चुके हैं। सेक्शन का नंबर 200 याद ना रहे तो it's okay. Duty of person deducting TDS, पहले TDS डिडक्ट होता है, फिर डिपॉजिट होता है विद इन 7 डेज। जब डिडक्ट करा उसके नेक्स्ट मंथ के 7th डे तक डिपॉजिट हो जाना चाहिए। ठीक है, अदरवाइज इंटरेस्ट चार्ज होता है 1.5% फॉर एवरी मंथ। डिडक्ट लेट करा आपने तो 1% का इंटरेस्ट होता है, 1% फॉर एवरी मंथ और पार्ट ऑफ द मंथ। ठीक है, 1%। और अगर डिपॉजिट लेट करा तो 1.5% का इंटरेस्ट होता है। उसके बाद TDS रिटर्न फाइल करनी पड़ती है डिडक्टर को, और फिर TDS सर्टिफिकेट इशू करना पड़ता है, जैसे मैंने बात की थी। अच्छा, एक छोटा सा सेक्शन था सैलरी का भी, उसको मैंने कहा था कि, अ, मैं थोड़ा लास्ट में ले लूंगा, चलो मैं इसके बारे में बताना चाहता हूँ। सेक्शन 192 सैलरी। अब सैलरी में खास बात क्या है, सेक्शन 192 एम्प्लॉयर है।
लेट्स से मारुति, मारुति अपने एम्प्लॉय को सैलरी पे करती है तो TDS डिडक्ट होगा सेक्शन 192 में, TDS डिडक्ट 192 में होगा। दूसरा इंपॉर्टेंट बात है रेट क्या होगा, क्योंकि हमने जितने भी सेक्शंस देखे थे वहां पर कुछ ना कुछ रेट था, कहीं पर 5% था, कहीं पर 10% था, कहीं पर 30% भी था। तो सेक्शन 192 में TDS का रेट क्या होता है? There is no such rate, ठीक है। सैलरी में कोई रेट नहीं होता, डिपेंड करता है कि एम्प्लॉय की इनकम कितनी है, तो उसी के अकॉर्डिंग उसका average rate of tax deduct हो जाता है। जैसे कि मान लेते हैं ये मारुति कंपनी सैलरी इनको देती है, ठीक है, फॉर एग्जांपल इनको सैलरी देती है, लेट्स से प्रीवियस मैं थोड़ा सा 2-3 मिनट बातें करना चाहूंगा 192 के बारे में भी, ठीक है। लेट्स से 2021 ईयर शुरू हुआ और इसमें अप्रैल 2020 फर्स्ट मंथ चल रहा है, फर्स्ट मंथ में इन्होंने सैलरी दी एम्प्लॉय को 1 लाख रुपीस की। तो जब इनको हम सैलरी देते हैं तो इनका कुछ TDS डिडक्ट करेंगे। कितना TDS डिडक्ट करेंगे? अब क्वेश्चन ये है कि कितना TDS डिडक्ट करेंगे। तो कंपनी क्या करती है, लेट्स से मारुति ये देखती है कि अप्रैल के मंथ की सैलरी 1 लाख रुपीस है और ये एज्यूम करते हैं, ये लोग एज्यूम करते हैं कि ये एम्प्लॉय हमारे यहाँ पर पूरे साल काम करेगा और इसकी सैलरी 1 लाख रुपीस ही रहेगी। तो ये लोग क्या करते हैं, ये अप्रैल में ही एक छोटी सी कंप्यूटेशन करते हैं। ये कहते हैं कि हम एज्यूम कर रहे हैं कि आपकी सैलरी 1 लाख रुपीस ही रहने वाली है, इंटू 12 पूरे 12 महीने की 12 लाख रुपीस आपको मिलेंगे। 12 लाख के ऊपर जितना हम टैक्स बनेगा उतना TDS डिडक्ट करेंगे। एक्चुअली 12 लाख पर पूरे पर इनकम नहीं निकालते ये, क्योंकि ये लोग मारुति TDS डिडक्ट कर रही है, मारुति के यहाँ पर भी अकाउंटेंट्स वगैरह होंगे, उनको पता है कि कितनी इनकी सैलरी इनकम होगी। तो 12 लाख रुपीस हुआ ग्रॉस सैलरी लेट से, ठीक है, 1 लाख रुपीस पर मंथ की सैलरी, 12 लाख हुआ ग्रॉस सैलरी, उसमें से सेक्शन 16 वगैरह की डिडक्शंस दे देंगे। लेट से स्टैंडर्ड डिडक्शन 50,000 की मिल जाएगी, तो 50,000 की यहाँ पर डिडक्शंस मिली तो इनकी सैलरी इनकम हो गई 11.5 लाख। और अप्रैल के मंथ में, मैं बहुत प्रैक्टिकली बात कर लेता हूँ कि कैसे होता होगा। अप्रैल के मंथ में ही ये एम्प्लॉय से पूछ लेते हैं कि कहीं आप, अ, 80C में, 80C, 80D वगैरह में डिडक्शंस लेते हैं क्या, चैप्टर 6A की डिडक्शंस 80C से 80U वाली, जैसे कि 80C अक्सर लोग लेते हैं कि अगर आप कोई LIC प्रीमियम पे करते हैं या बच्चों की ट्यूशन फीस वगैरह पे करते हैं तो वो, वो सब बता दीजिए। तो लेट्स से एम्प्लॉय बोलते हैं हाँ सर मेरी ट्यूशन फीस वगैरह स्टू-, अ, बच्चों की पे होती है, LIC वगैरह पे होती है, PPF में पैसा डिपॉजिट होता है। तो 80C की लेट से डिडक्शन वो 1.5 लाख की कहते हैं कि मैं इतनी डिडक्शन पूरे साल ले लेता हूँ, इस साल भी लूंगा, अभी मैंने इन्वेस्ट नहीं किए हैं पैसे, अभी ट्यूशन फीस पे नहीं करी, बट इस साल मैं इतना करूंगा। तो हम उसकी बात एक्सेप्ट कर लेते हैं, वो एक डिक्लेरेशन देता है, हम वो एक्सेप्ट कर लेते हैं। कौन? कंपनी। कितनी इनकम हो गई अब इनकी? 10 लाख, ठीक है, लेट से इनकी टोटल इनकम हो गई 10 लाख।
अब क्या करती है मारुति, इस 10 लाख के ऊपर टैक्स कंप्यूट करती है। 10 लाख के ऊपर टैक्स आया, स्लैब रेट लगा देती है शुरू के 2.5 लाख पर, नेल नेक्स्ट 2.5 लाख पर as it is, plus cess भी लगाएगी। 192 में याद कर लीजिए, मैंने कहा था सेस भी आता है यहाँ पर। तो 10 लाख के ऊपर टैक्स आया, लेट्स से 1,12,500 प्लस 4% सेस भी ऐड कर लिया। तो ये इन्होंने फर्स्ट मंथ में ही, अप्रैल में ही एस्टिमेट कर लिया कि इत-, इस व्यक्ति का इन-, इतना टैक्स बनेगा। तो लेट्स से वो हुआ 1,12,500 प्लस 4% सेस मिलाकर 1,17,000 हुआ, 1,17,000। तो दिस कंपनी, ये कंपनी क्या करती है, ठीक है, इतना एग्जाम्स में नहीं आएगा बट प्लीज समझ लीजिएगा। ये कंपनी क्या करती है, इनको 1,17,000 का TDS डिडक्ट करना है सेक्शन 192 में, और क्योंकि ये 12 महीने में करती है तो डिवाइड बाय 12 कर देगी। तो डिवाइड बाय 12 करके जो भी अमाउंट आएगा हमारा डिवाइड बाय 12 करके 9,750 का TDS डिडक्ट करती रहती है हर महीने। दिस इज सेक्शन 192। अब इसमें थोड़ी बहुत बातें और कर लेता हूँ। लेट्स से साल के बीच में इनकी सैलरी बढ़ जाती है, मारुति इसकी सैलरी बढ़ा देती है। फॉर एग्जाम्पल नवंबर 2020 में सैलरी बढ़ा दी, तो ये लोग रिकम्प्यूट करते हैं कि रिकम्प्यूट करके सैलरी इतनी बढ़ गई है, टोटल इनकम अब इतनी बढ़ जाएगी, टैक्स कितना आएगा, तो जितना भी टैक्स आता है उसके अकॉर्डिंगली फिर वो TDS डिडक्ट करते हैं। ठीक है, ये बात भी समझ में आती है। लेट्स से क्या एम्प्लॉय अपनी सैलरी इनकम के अलावा दूसरी इनकम भी अपने एम्प्लॉयर को बता सकता है? सेक्शन 192 में लिखा है यस। अगर एम्प्लॉय की सैलरी इनकम के अलावा से house property, PGBP, capital gain वगैरह की भी इनकम आती है तो वो भी चाहे तो अपने एम्प्लॉयर को बता सकता है। वो कंपनी अब ये एम्प्लॉयर ऐसी इनकम को भी कंसिडर करता है और TDS टोटल अमाउंट के ऊपर। लेट्स से ये एम्प्लॉय बोलता है कि सर मेरी, अ, इनकम आती है सैलरी की भी तो आती ही आती है, मेरी हाउस प्रॉपर्टी की भी इनकम आती है लेट्स से, या मेरी आईएफओएस की भी इनकम आती है, तो एम्प्लॉय चाहे तो ये सारी इनकम एम्प्लॉयर को बता दे, ठीक है, एम्प्लॉयर को बता दे और एम्प्लॉयर फिर पूरे अमाउंट को कंसिडर करेगा, टैक्स कंप्यूट करेगा और अकॉर्डिंगली पूरे अमाउंट के ऊपर TDS डिडक्ट करेगा। ठीक है, ये बात भी समझ गए, यानी कि आपकी दूसरी इनकम भी आप फर्निश कर सकते हैं अपने एम्प्लॉयर को। सर क्या दूसरे हेड के लॉसेस भी कर सकते हैं? द आंसर इज नो। दूसरे हेड के लॉसेस आप अगर बताएंगे कंपनी को तो कंपनी वो कंसिडर नहीं करेगी, वो सिर्फ वाइल डिडक्टिंग TDS, ठीक है, जब TDS वो डिडक्ट करती है तो वो आपके दूसरे हेड के लॉसेस नहीं लेती है except house property. House property के लॉसेस वो कंसिडर कर सकते हैं। ठीक है, क्लियर है। लेट्स से अगर एम्प्लॉय दो जगह पर काम कर रहा है या मोर देन, uh, वन एम्प्लॉयर है उसका, ठीक है, दो जगह तीन जगह पर काम कर रहा है, तो अगर वो चाहे तो उन तीनों या दोनों जितने भी एम्प्लॉयर हैं उन सभी का, um, अमाउंट कितने सैलरी मुझे मिलती है वो किसी एक एम्प्लॉयर को बता सकता है। लेट्स से जैसे कि मैं आपको एग्जांपल देता हूं कि there is a person mister A.
Let's say he is working with X limited और एक्स लिमिटेड इसको पूरे साल सैलरी देती है थ्री लाख रुपीस की। तो एक्स लिमिटेड जब इसको थ्री लाख रुपीस देती है, पूरे साल की थ्री लाख रुपीस सैलरी है, तो TDS के, इसके ऊपर TDS कितना डिडक्ट करेगी X limited? The answer is zero, क्योंकि एक्स लिमिटेड क्या करेगी, तीन लाख रुपए देती है, तीन लाख के ऊपर टैक्स निकालेगी, तीन लाख के ऊपर टू पॉइंट फाइव लाख तो स्लैब रेट से निकल गया, फिफ्टी थाउजेंड के ऊपर टैक्स आएगा, रिबेट एटी सेवन ए की जीरो, तो एक्स लिमिटेड बोलेगा अरे आपका तो टैक्स ही नहीं बनता, तो TDS कितना डिडक्ट होगा? The answer is zero, TDS zero deduct होगा। But simultaneously, simultaneously Mister A is working with another company also, let's say Y limited, और वाई लिमिटेड से भी तीन लाख रुपए की सैलरी मिलती है। अब वाई लिमिटेड को भी क्या लगेगा, अरे हम इसको सिर्फ थ्री लाख रुपीस पे करते हैं, तीन लाख के ऊपर तो टैक्स बनता नहीं है, रिबेट वगैरह में निकल जाता है, तो वाई लिमिटेड कितना डिडक्ट करेगी? The answer is zero. यहां से भी कोई TDS डिडक्ट नहीं हुआ, यहां से भी कोई TDS डिडक्ट नहीं हुआ। तो if you are working with more than one employer, तो आइडियली क्या करना चाहिए, लोग करते नहीं वो दूसरी बात है, बट आइडियली सेक्शन क्या कहता है, क्या करना चाहिए मिस्टर ए, अगर आप वाई लिमिटेड और एक्स लिमिटेड दोनों जगह से इनकम अर्न कर रहे हैं तो किसी एक कंपनी को चूज कीजिए। लेट्स से उसने चूज करा एक्स लिमिटेड, और एक्स लिमिटेड को अपनी सारी इंफॉर्मेशन बता दीजिए कि मुझे आपके यहाँ से तीन लाख रुपए मिलते हैं, बट मुझे वाई लिमिटेड के यहाँ से भी तीन लाख रुपए मिलते हैं। अब एक्स लिमिटेड की जिम्मेदारी हो जाएगी वो छह लाख की आपकी इनकम के ऊपर टैक्स कंप्यूट करे और जितना भी टैक्स बनता है उसका TDS डिडक्ट करे। ठीक है, आई अंडरस्टैंड इसको वाई लिमिटेड से तीन लाख रुपए मिल रहे हैं, बट मिस्टर ए ने इस केस में एक्स लिमिटेड को चूज करा है और एक्स लिमिटेड को अगर उसने अपना पूरा अमाउंट बता दिया है तो एक्स लिमिटेड इसके अमाउंट के ऊपर TDS डिडक्ट करना शुरू कर देती है। ठीक है, तो if in case you are working with more than one employer also, तो भी TDS डिडक्ट होता है। क्लियर हो गया? ये बातें सेक्शन 192 में होती हैं। TDS का रेट क्या है? तो TDS का कोई फिक्स रेट नहीं है सैलरी में, एवरेज रेट है, जितनी एम्प्लॉयर एम्प्लॉय की इनकम हो रही है उसी अकॉर्डिंग उसका TDS डिडक्ट हो जाता है। At the time of payment of credit whichever is earlier, यहां पर सिर्फ at the time of payment ही है। ठीक है, मोर देन वन एम्प्लॉयर तो आप लोग जानते हैं क्या करना है, सेक्शन 197 एप्लीकेबल है। अगर आप TDS डिडक्ट कराना नहीं चाहते या कम चाहते हैं तो आप एओ की परमिशन ला सकते हैं। ठीक है, यहां पर एक छोटी सी अमेंडमेंट है, यहां पर अमेंडमेंट है, आपको पता है कि एम्प्लॉयर ये देखता है कि आपको कितनी सैलरी इनकम मिलती है, अलाउंसेस मिलते हैं, परक्यूजिट्स मिलते हैं, वो सारी चीजें कंसिडर करके आपका टैक्स निकाल देगा। बट एक परक्यूजिट होता है स्वेट इक्विटी शेयर्स। ठीक है, स्वेट इक्विटी शेयर्स भी आपकी इनकम होती है, आपको पता है सैलरी के चैप्टर में आपने पढ़ा, तो वो सारी चीजें कंसिडर करेगा कितना टैक्स बना, उसके अकॉर्डिंग TDS डिडक्ट करता है। But in case of in case of amendment आई है, in case of eligible startups, जो एलिजिबल स्टार्टअप्स हैं अगर वो स्वेट इक्विटी शेयर्स या ईसॉप्स इशू करती हैं तो इसके ऊपर TDS अभी डिडक्ट नहीं किया जाएगा, इसको डेफर किया जाएगा। ठीक, इसको डेफर किया जाएगा। क्यों, सब डिटेल अभी मैं अब डिस्कस नहीं कर पाऊंगा, ठीक है, वरना बहुत ज्यादा डिटेलिंग हो जाएगी। बस अभी फिलहाल के लिए आप सिर्फ एलिजिबल स्टार्टअप याद कीजिएगा और ईसॉप्स और स्वेट इक्विटी शेयर्स याद कीजिएगा।
कि इसके ऊपर सिर्फ for only for eligible startup, किसी और कंपनी के लिए नहीं, ओनली फॉर एलिजिबल स्टार्टअप्स, ये जो स्वेट इक्विटी शेयर्स वाला परक्विजिट बना है इसका टैक्स अभी नहीं लिया जाता, गवर्नमेंट इसका टैक्स डिफर करती है। कितने साल तक डिफर करती है? चार साल तक, ठीक है। इसमें की लिमिट है एक, after the expiry of 48 months या फिर at the time of sale of such shares या from the date of retirement या रेजिग्नेशन। मतलब आ, जो लोग एलिजिबल स्टार्टअप में काम करते हैं, एक्चुअली एलिजिबल स्टार्टअप के पास शुरू में इतने पैसे नहीं होते हैं, बट उनको अच्छे एम्प्लॉयज की जरूरत होती है, तो वो लोग क्या करते हैं, अच्छे एम्प्लॉयज को ये बोलते हैं कि हम आपको सैलरी बहुत ज्यादा नहीं दे पाएंगे, बट हम आपको हमारे, हमारी कंपनी के शेयर्स दे रहे हैं, हमारी शेयर्स कंपनी के शेयर्स की वैल्यू बहुत अच्छी खासी है, हम वो आपको दे रहे हैं। एम्प्लॉय कहता है यार अभी तो मैंने ज्वाइन करा, मेरी सैलरी इतनी खासी अच्छी खासी है नहीं, और ऊपर से मुझे आप अपने शेयर्स दे रहे हैं, और शेयर्स भी फॉर एग्जाम्पल इसका लॉक इन पीरियड बहुत ज्यादा है, तो मुझे इसके ऊपर टैक्स अभी देना पड़ेगा। तो इनकम टैक्स ने यहाँ पर एलिजिबल स्टार्टअप को प्रमोट करने के लिए एक यहाँ पर अमेंडमेंट की है कि एलिजिबल स्टार्टअप्स के जो ईसॉप्स वगैरह होते हैं या स्वेट इक्विटी शेयर्स होते हैं, इसके ऊपर हम एम्प्लॉय के ऊपर जो टैक्स का बर्डन है उसको डेफर कर रहे हैं, उसको थोड़ा अभी डिले कर रहे हैं, एकदम नहीं लेंगे। कब लेंगे? चार साल के बाद लेंगे, ठीक है, अभी नहीं लेंगे, चार साल के बाद इसका टैक्स लिए रिकवर किया जाएगा। बट अगर उससे पहले ही अगर वो व्यक्ति ये शेयर्स बेच देता है तब हम टैक्स ले लेंगे, या फिर अगर वो कंपनी से रिजाइन कर देता है तब हम टैक्स ले लेंगे। तो ये बातें लिखी हुई हैं इस केस में कि TDS can be deferred, ठीक है। TDS कब तक डेफर्ड हो सकता है? 48 months from the end of relevant assessment year, जब आपको ये सिक्योरिटीज मिली है वहां से चार साल के बाद, या फिर from the date of sale of such shares या from the date of retirement या रेजिग्नेशन, which ever is earlier. और जैसे ही दो, जो भी अर्लियर डेट आएगी विद इन 14 डेज हमें TDS डिडक्ट कर लेना चाहिए उसका, ठीक है। तो ये मुझे बातें करनी थी। 192A पीएफ के पैसे, पीएफ के पैसे अगर मैच्योर होते हैं तो वो एग्जेम्प्ट होते हैं। पीएफ के पैसे, आरपीएफ स्पेसिफिकली, ठीक है, यूआरपीएफ नहीं, मैं आरपीएफ की बातें कर रहा हूँ, रिकॉग्नाइज्ड प्रोविडेंट फंड के पैसे जब मिलते हैं तब एग्जेम्प्ट होते हैं। बट अगर ये पैसे अगर आप पांच साल से पहले विड्रॉ कर लेते हैं तब in case that case taxable होते हैं। ये बात हम सैलरी में पढ़ते हैं। अगर देखिए पांच साल के बाद आपको पैसे मिले, या फिर अगर पांच साल से पहले मिले बट because of, uh, employ को टर्मिनेट किया गया था, uh, क्योंकि कंपनी बंद हो रही थी, या फिर वो एम्प्लॉय डिसेबल हो गया था, फिजिकली हैंडीकैप्ड हो गया था, उस केस में भी एग्जेम्प्ट हो जाता है, ठीक है। जनरली हम क्या जानते हैं कि पीएफ वगैरह के पैसे पांच साल के बाद मिलते हैं तो एग्जेम्प्ट हो जाते हैं, या फिर अगर पांच साल से पहले मिल जाए बट अगर एम्प्लॉय डिसेबल वगैरह हो गया था तो उस केस में भी एग्जेम्प्ट होते हैं। तो जब हमें पीएफ आरपीएफ के पैसे मिले, अगर वो एग्जेम्प्ट थे तो TDS भी डिडक्ट नहीं होगा। बट इन केस वो टैक्सेबल हो रहे हैं, रीजन बीइंग कोई डिसेबिलिटी वगैरह को, कोई सिनेरियो नहीं था और पांच साल से पहले विड्रॉ कर रहे हैं आप, तो उस केस में टैक्सेबल हो जाते हैं। और जब ये पीएफ से आरपीएफ से पैसे मिलेंगे तो उसके ऊपर TDS भी डिडक्ट होगा। TDS का रेट रहेगा टेन परसेंट, और अगर ये अमाउंट पचास हजार या उससे ज्यादा है तो TDS डिडक्ट होने वाला है at the time of pay, ठीक है। वन नाइनटी सेवन या वन नाइनटी सेवन ए दोनों ही अलाउड।
So this was about TDS. TCS के भी ना I will discuss two main sections जो अभी इंसर्ट हुए हैं फर्स्ट अक्टूबर 2020 ऑनवर्ड्स, ठीक है। बाकी TCS के बारे में आपको मैं बता दूं, अल्कोहलिक लिकर्स वगैरह के ऊपर आपको पता है TCS क्या होता है। फॉर एग्जाम्पल अगर, uh, let's say there is an alcoholic manufacturing company, ठीक है, मैं सिर्फ TDS का कंसेप्ट एक बार समझा देता हूँ, फिर मुझे दो सेक्शंस डिस्कस करने हैं। लेट्स से एक अल्कोहल मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है और ये मिस्टर ए की लिकर शॉप है, लिकर शॉप है, और मिस्टर ए इस अल्कोहलिक मैन्युफैक्चरिंग कंपनी से अल्कोहल खरीदता है। फॉर एग्जाम्पल ये हर महीने, अ, 20 लाख रुपीस की अल्कोहल खरीदता है, ठीक है, इनका बिजनेस है मिस्टर ए का। तो मिस्टर ए अगर इनसे परचेज करता है तो यहाँ पर अल्कोहलिक मैन्युफैक्चरिंग कंपनी ये कहती है कि मिस्टर ए आप 20 लाख रुपीस की लिकर खरीद रहे हैं और इसको आप बेचेंगे, आपके प्रॉफिट्स भी होंगे। तो इनकम टैक्स के प्रोविजन से ये कहते हैं कि ये जो सेलर है, ये जो सेलर है ये TCS भी कलेक्ट करेगा, ये TCS भी कलेक्ट करेगा और अल्कोहलिक, अल्कोहल के ऊपर 1% का TCS का रेट है। तो यानी कि ट्वेंटी, मिस्टर ए को 20 लाख रुपीस तो पे करने पड़ेंगे for purchasing alcohol, plus 1%, 20 लाख के ऊपर प्लस 1% का TCS भी इनको देना पड़ेगा। अल्कोहलिक मैन्युफैक्चरिंग कंपनी पैसा कलेक्ट करेगी, इसको कहते हैं TCS, tax collected at source. यहाँ पर सोर्स क्या कर रहा है, पैसे एक्स्ट्रा कलेक्ट कर रहा है। और लेट्स से 20 लाख का 1% हो जाता है 20,000 रुपीस, 20,000 यानी कि मिस्टर ए टोटल पे करेगा 20 लाख प्लस 20,000 रुपीस, और अल्कोहलिक मैन्युफैक्चरिंग कंपनी 20,000 रुपीस ये इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में डिपॉजिट करा देगी और ये बोलेगी ये मिस्टर ए का TCS है जो हम आपको डिपॉजिट करा रहे हैं। तो इसी तरीके से जैसे alcoholic liquor for human consumption, scrap, mineral being coal, lignite और आयरन और टिम्बर, एनी फॉरेस्ट प्रोड्यूस, तेंदू लीव्स के ऊपर TCS कलेक्ट होता है। TCS के रेट्स करेंगे, अल्कोहल पर याद कर लीजिएगा 1% है, बाकी के ऊपर एक दो बार आप देख लीजिएगा, याद हो जाए तो अच्छी बात है, बट एटलीस्ट ये देख लीजिएगा। और बाकी के ऊपर ना, अ, 3/4 लगेगा कोविड का इम्पैक्ट की वजह से, बट अल्कोहलिक लिकर के ऊपर 1% ही है, ठीक है। पार्किंग लॉट या फिर TCS ऑन मोटर कार, अगर आप 10 लाख से ऊपर की कार खरीदते हैं उस केस में भी जो सेलर है वो आपसे TCS कलेक्ट करता है। रिटेल सेल, जब भी रिटेल सेल होती है कार की, जो सेलर है, फॉर एग्जांपल आप अगर आपको कोई कार खरीदनी है, आप 12 लाख की कार खरीदने चाहिए तो आपके ऊपर TCS के रेट लग जाते हैं 1%, कोविड इंपैक्ट की वजह से 0.75%। ठीक है, ये TCS की बातें थी, ये बात आप जानते भी होंगे, बट मेन मुझे ये दोनों सेक्शंस डिस्कस करने हैं आपके साथ। TCS ये फर्स्ट अक्टूबर 2020 से अमेंडमेंट आई है। एक्चुअली क्या होता है, फॉर एग्जाम्पल There is a person mister Suresh, mister Suresh plus इनके फैमिली, ये अपनी फैमिली के साथ लेट्स से घूमने जा रहे हैं, ठीक है, आउटसाइड इंडिया जा रहे हैं। फॉर एग्जांपल ये यूएस ट्रिप के लिए जाते हैं, इंटरनेशनल ट्रैवल करना चाहते हैं, तो ये किसी टूर ऑपरेटर से, टूर ऑपरेटर से, ठीक है, टूर ऑपरेटर्स होते हैं ना जो इनका पूरा पूरा का पूरा ट्रिप अरेंज करके देते हैं, तो ये टूर ऑपरेटर से ट्रिप अरेंज कराते हैं, तो टूर ऑपरेटर से ट्रिप अरेंज करा रहे हैं, तो ये सेक्शन ये आया, टूर ऑपरेटर कहता है कि ठीक है सर मैं आपका पूरा ट्रिप अरेंज करूंगा विद योर फैमिली और मैं आपसे सिक्स लाख रुपीज लेता हूँ, ठीक है, पूरा का पूरा पैकेज, पूरा का पूरा टूर पैकेज ये इनको दे रहे हैं सिक्स लाख रुपीज, प्लस आज ये टूर ऑपरेटर इसके साथ साथ फाइव परसेंट TCS भी कलेक्ट करेगा, फाइव परसेंट भी TCS कलेक्ट करेगा। तो लिखा हुआ है TCS on over TCS on overseas remittance और ओवरसीज टूर पैकेज। अभी मैं बातें कर रहा हूं ओवरसीज टूर पैकेज की। तो जित-, जो भी टूर ऑपरेटर है, ठीक है, the seller of overseas tour package मतलब टूर ऑपरेटर है, वो आपसे फाइव परसेंट का TCS भी कलेक्ट करेगा अगर आप आउटसाइड इंडिया जा रहे हैं तो। दूसरा आता है ओवरसीज रेमिटेंस। ओवरसीज रेमिटेंस क्या होता है? For example there is a person mister A, ठीक है, ये मिस्टर ए हैं, मिस्टर ए का बेटा है son, he is studying in New Zealand, ये न्यूजीलैंड में पढ़ाई कर रहा है, ठीक है, तो मिस्टर ए को इनको पैसे भेजने पड़ते हैं, ठीक है, इसको कहते हैं ओवरसीज रेमिटेंस। ओवरसीज रेमिटेंस कितने पैसे भेज सकते हैं? आरबीआई की स्कीम होती है लिबरलाइज्ड रेमिटेंस स्कीम, ठीक है, एलआर मेनली इसको जनरली हम लोग कहते हैं लिबरलाइज्ड रेमिटेंस। तो ये लिबरलाइज्ड रेमिटेंस स्कीम ये कहती है, ठीक है, सिर्फ आपकी नॉलेज के लिए इसमें ये लिखा हुआ है कि आप 2.5 लाख यूएस डॉलर तक भेज सकते हैं इंडिया के बाहर, ठीक है, 2.5 लाख यूएस डॉलर तक इंडिया के बाहर भेज सकते हैं। अब प्लीज बताइए, मिस्टर ए को अगर फॉरेन करेंसी इंडिया के बाहर भेजनी है तो इसको किसी ना किसी ऑथराइज एजेंट के पास जाना पड़ेगा, किसी ना किसी ऑथराइज एजेंट के पास, ठीक है, जो ऑथराइज डीलर्स हैं फॉरेन करेंसी में उसके पास जाना पड़ेगा। तो यहाँ से ये बोलते हैं कि आप मेरे लिए पैसे यहाँ पर रेमिटेंस करना चाहता हूँ, मैं न्यूजीलैंड, यूएस, यूके कहीं पर भी पैसे भेजना चाहता हूँ। तो यहाँ पर ये बोला गया, जब ये मिस्टर ए ऑथराइज एजेंट के पास जाएंगे ओवरसीज रेमिटेंस कराने के लिए, और अगर ये रेमिटेंस और अगर ये रेमिटेंस रुपीज सेवन लाख से ज्यादा की है, देखो टूर ऑपरेटर में ऐसी कोई लिमिट नहीं थी, पर यहां पर एक लिमिट है, और अगर ये रेमिटेंस रुपीज सेवन लाख रुपीज से ज्यादा की है तो ये जो ऑथराइज एजेंट है ये TCS कलेक्ट करेगा, ये भी TCS कलेक्ट करेगा, ठीक है, at rate of five percent, five percent in excess of seven lakh, in excess of seven lakh, यानी कि अगर एट लाख रुपीज फॉर एग्जाम्पल ये रेमिट कर रहे हैं तो सिर्फ सेवन लाख के एक्सेस पर वन लाख के ऊपर ये आप TCS कलेक्ट करेंगे, फाइव परसेंट का TCS कलेक्ट होगा। ये बात समझ में आती है। दूसरी बात, दूसरी बात तो यहां पर टूर ऑपरेटर के लिए कोई लिमिट नहीं थी, बट ओवरसीज रेमिटेंस के लिए सेवन लाख रुपीस की लिमिट है। दूसरी बात, फॉर एग्जाम्पल अगर मिस्टर ए ने इंडिया में कहीं से लोन लिया है, किसी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से, बैंक वगैरह से लोन लिया है और फिर लोन लेकर पैसा भेज रहे हैं, मतलब लोन का पैसा बाहर भेजा जा रहा है, अगर वो सेवन लाख रुपीस से ज्यादा है तो TCS कलेक्ट होगा, बट उस केस में, सिर्फ उस केस में TCS का रेट रहेगा point five percent, point five percent TCS का रेट रहेगा। देख लीजिएगा, authorised dealer will collect TCS at the rate of 5% if the amount remitted is in excess of 7 lakh in the financial year. 7 lakh से ऊपर है तो TCS कलेक्ट किया जाएगा 5%. But if the amount is remitted out of the loan obtained from financial institution, व्यक-, उस व्यक्ति ने क्या करा है, पहले लोन लिया है और फिर वो लोन का पैसा रेमिट कर रहा है, उस केस में 0.5% ही of the amount in excess of 7 lakh का TCS कलेक्ट किया जाएगा। ठीक है, तो दिस इज इंपॉर्टेंट, ये, ये वाला सेक्शन इंपॉर्टेंट। दूसरा है sale of goods of value exceeding 50 lakh rupees. ये क्या होता है, for example there is a, ये कोई सेलर है, ठीक है, सेलर ऑफ गुड्स, ये कुछ गुड्स ये बेचते हैं और इनका for example this is previous year 2021, और इस सेलर का अगर लास्ट ईयर का टर्नओवर, लास्ट ईयर का टर्नओवर प्रीवियस ईयर 1920 का टर्नओवर रुपीस 10 करोड़ को एक्सीड करता था, 10 करोड़ से ज्यादा था, कोई भी सेलर ऑफ गुड्स है, ठीक है, इनका टर्नओवर लास्ट ईयर का 10 करोड़ से रुपीस से ज्यादा का था, और ऐसा सेलर, ऐसा सेलर अगर किसी को भी गुड्स बेचता है, मतलब ये जो बायर है और ये बायर इनसे चीजें खरीदते हैं पूरे साल में 50 लाख रुपीस से ज्यादा की, 50 लाख रुपीस से ज्यादा की, ये दोनों वैल्यू समझ गए हैं। एक सेलर जिसका लास्ट ईयर का टर्नओवर प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर, ठीक है, फाइनेंशियल ईयर से जो पहले वाला ईयर है वहां का टर्नओवर 10 करोड़ से ज्यादा का था, तब ये कंडीशन लगेगी। दूसरी कंडीशन है जो बायर है अगर इनसे ये 50 लाख रुपए से ज्यादा की चीजें खरीद रहा है तब ये सेलर ऑफ गुड्स भी TCS कलेक्ट करेगा। तो this says a seller whose turnover during the preceding financial year exceeds 10 crore is required to collect TCS at the rate of 0.1%, 0.1%, और देखो बहुत कम रेट है 0.1%। और जनरली क्यों कलेक्ट किया जा रहा है ये TCS, जिससे कि ये हाई वैल्यू ट्रांजैक्शंस हैं इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की नजर में आ सके। कोविड इंपैक्ट की वजह से 0.075, ठीक है, 0.1% का आप 3/4 करेंगे तो 0.075% from the buyer who purchase goods exceeding rupees 50 lakh, अगर वो 50 लाख से ऊपर की चीजें खरीदता है तो। तो ये दोनों सेक्शन मुझे TCS के आपके साथ डिस्कस करने थे। तो this was chart revision for TDS and TCS। कुछ जगह पर मैंने डिटेल में बताया, पर कुछ जगह पर मैंने थोड़ा जल्दी जल्दी बताया, वरना बहुत ज्यादा डिटेल हो रही थी। ठीक है, तो चलिए फिर मिलते हैं। अगर मैं चाहूंगा ना, मैं इसकी लास्ट, uh, राउंड रिवीजन में भी एक, uh, लेक्चर लेना चाहूंगा, प्रोबेबली आज या कल तक आपको वो वीडियो भी आ जाएगा जहां पर मैं कुछ प्रैक्टिकल क्वेश्चन डिस्कस करूंगा एग्जाम ओरिएंटेड। ठीक है, I will make, uh, I will keep it very quick, जैसे लास्ट रिवीजन हम लोग रख रहे हैं, तो मैं चाहूंगा कि आप वो भी देख लीजिएगा। ठीक है, thank you so much, bye and take care, all the best.